नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है JK ITI MANTRA के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। आज की इस वीडियो के माध्यम से DRDO and UPPCL TG2 दोनों एग्जाम्स के लिए नॉन टेक के क्वेश्चंस लेकर उपस्थित हुए हैं।
आप पहली बार आए हैं तो आपके लिए एक दो इम्पोर्टेंट जानकारी है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, DRDO and UPPCL TG2 playlist को पूरा देख लीजिए। यदि उतना भी टाइम नहीं है तो DRDO के लिए ब्रह्मास्त्र सीरीज को देख लीजिए, जिसमें हमने पूरे सिलेबस को एक साथ कवर करके आपकी प्रिपरेशन करवाई है। टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे, चलिए शुरू करते हैं। बस आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो पसंद आ जाए ना तो लाइक कर दिया करो। यदि आप लाइक करते हैं तो हमें और मोटिवेट मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए वीडियोज और बनाते हैं। ये देखिए आपके सामने ही vk knowledge electrical mobile application, link आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसे डाउनलोड कर लीजिए, जिसमें आपको मिलेगी DRDO के लिए टेस्ट सीरीज, जिसमें 63 मॉडल पेपर है। तो आप आज से ही तैयारी शुरू कर दीजिए। नाम मात्र के शुल्क में आपको 63 मॉडल पेपर मिलने वाले हैं। तो जाइए ऐप डाउनलोड कीजिए और मोर डिटेल वहां चेक कर लीजिए। एग्जाम से 10 दिन पहले आप इसे ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए और अपनी प्रिपरेशन की शुरुआत कर दीजिए। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर पहला है, यदि ह्यूमन कूट भाषा में N D M X H है तो बैंड की कूट भाषा क्या होगी? कूट भाषा का मतलब होता है कोडिंग डिकोडिंग, और ऐसा क्वेश्चन तो रीजनिंग में आता ही है। एमपीटीओ में यही पूछा कोडिंग डिकोडिंग का, STA के हर शिफ्ट में यही क्वेश्चन पूछा, तो आपके भी आएगा। ऐसे दो क्वेश्चन तो मान कर चले कि आपसे जरूर पूछे जाएंगे, कोडिंग और डिकोडिंग का। तो देखते हैं ह्यूमन को किस प्रकार से लिखा है, जैसे इसने लिखा है उसी प्रकार से हम बैंड को लिख देंगे। ये रहा आपका ह्यूमन और ये रहा आपके N D M X H। यदि आपको ये आंसर समझ आ गया तो आप स्किप भी कर सकते हैं, मना ही नहीं है। एच को देखिए इसने लिखा है लास्ट में, है ना। यू के बाद क्या लिखा है इसने, वी और डब्ल्यू छोड़कर एक्स लिखा है ना। यू के बाद क्या आता है, आप कहेंगे वी और डब्ल्यू, इन दोनों को छोड़ दिया और उसके बाद एक्स लिखा है। एम का एम सेम लिखा है और एक के बाद बी और सी छोड़कर डी लिखा है, उल्टा लिख रहा है और एन सेम लिखा है। तो समझ गए ना, एक सेम लिखा है और एक के बाद दो छोड़कर लिखे हैं। चलिए यही पैटर्न हम करते हैं।
हमारी बैंड शब्द पर। ये रहा आपका बैंड शब्द, इसमें देखिए पीछे से लिखना शुरू करना है, तो डी तो सेम लिखेंगे, ये लो डी सेम लिख दिया। एन के बाद क्या आता है, ओ और पी, इनको छोड़ देंगे, डायरेक्ट हम लिखेंगे क्यू, है ना, सही कह रहा हूँ क्या भाई। और उसके बाद देखिए ए है, ए के हम क्या करेंगे, ए सेम लिखेंगे और बी के बाद सी और डी छोड़कर ई लिखेंगे। एक तो ये तरीका है, यानी कि मैंने शुरुआत ही पीछे से कर दी। और एक तरीका है, यदि आप ह्यूमन की तरह आगे से शुरुआत करते हैं तब भी बी है, बी को आप सेम लिखिए, है ना, बी को हमने क्या किया, सेम लिखा। उसके बाद देखिए ए आया है, ये तरीका क्यों नहीं फॉलो किया, क्योंकि ऐसा ऑप्शन नहीं दे रखा है। आपका D Q A E right answer रहेगा, D Q A E option number C सही आंसर है। ऑप्शन नंबर सी आपने देख लिया होगा, एकदम सही है। और यदि गलती हो तो आप कमेंट में कर देना, मैं आपका कमेंट भी देख लूँगा। ए बी सी डी और ई पांच नदियां हैं, पांच नदियां हैं। ऐसा क्वेश्चन भी जरूर पूछा जाता है। अभी पावर ग्रिड का मैंने पापर, पेपर सॉल्यूशन करवाया, पावर ग्रिड कॉरपोरेशन का, पीजीसीआईएल का, और आपने देखा होगा ऐसे क्वेश्चन पूछे गए। पीजीसीआईएल के पेपर में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सबसे बड़ा है, तो इसमें यानी बोलना छोटा का क्वेश्चन था और इसमें भी बोलनी छोटी का क्वेश्चन है, लेकिन उसमें मनुष्य के बारे में दे रखा था, यहाँ आपकी नदियों के बारे में। पांच नदियां हैं, ए बी की अपेक्षा छोटी है परंतु ई से बड़ी है, सी सबसे बड़ी है। यदि डी बी से कुछ छोटी है तो ए से कुछ बड़ी हो, तो बताइए सबसे छोटी नदी कौन सी है। क्वेश्चन पढ़ लिया, दिमाग चकरा गया, है ना, यही होता है रीजनिंग के क्वेश्चन में आपके दिमाग चकरा जाते हैं। लेकिन अब मैं आपको ऐसी ट्रिक बताऊंगा, आपको ये नहीं करना है ए बड़ा है सी बड़ा, ये नहीं करना। मैं आपको वो तरीका बताता हूँ जो शुरू से बताता आया हूँ। देखिए आपको क्या दे रखा है, ए बी सी, ए बी की अपेक्षा छोटी है, तो छोटी कौन है, आप कहेंगे ए, बड़ी है उसे पहले लिखिए, ऊपर लिखिए। अब देखिए परंतु ई से बड़ी है, यानी कि ई से बड़ी है तो ई क्या हुआ, छोटा हुआ। ये इसकी ए की बात कर रहा है कि ये बी से तो छोटी है, ये देखो बी के नीचे आई है यानी कि बी से छोटी है, लेकिन ई से बड़ी है क्योंकि ई के ऊपर है। सी सबसे बड़ी है, सबसे बड़ी है तो सी को सबसे ऊपर लिख देंगे। डी बी से कुछ बड़ी है, डी बी से कुछ छोटी और ए से बड़ी है, यानी कि इन दोनों के बीच में कौन आएगी, तो आप कहेंगे डी। ये लो हमने डी दोनों के बीच में लगा दी।
बताइए सबसे छोटी कौन है, तो आप कहेंगे ई नदी सबसे छोटी है क्योंकि सबसे नीचे आई है। यदि पूछते सबसे बड़ी कौन है तो बी सी सबसे बड़ी हो जाती। यदि आपसे पूछते सबसे बीच में कौन है तो डी सबसे बीच में है क्योंकि दो ऊपर दो नीचे, डी सबसे बीच में। तो इस प्रकार से आप इन तरीकों को फॉलो करके ऐसे बनाकर इजीली आंसर कर सकते हैं। मात्र आपके लगभग 20 से 30 सेकंड लगेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, यदि किसी माह की 23वीं तारीख को रविवार है तो 2 सप्ताह और 4 दिन पहले कौन सा वार होगा? तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप इजीली कर सकते हैं। आपको बस संख्या ध्यान में रखनी है 7। क्यों? क्योंकि 7 दिन में एक सप्ताह होता है। और मान लीजिए 23वीं तारीख को रविवार दे रखा है ना, ये रविवार है, तो इससे 7 दिन पहले भी रविवार होगा, इससे 7 दिन पहले भी रविवार होगा, यानी कि 2 सप्ताह पहले पूछा है तो ये हमने 2 सप्ताह निकाल दिए, यानी कि सात सात चौदह दिन पहले रविवार हुआ। अब उसी 4 दिन पहले, यानी कि अब रविवार में से आपको 4 दिन माइनस करने हैं। और मैं आपको डायरेक्ट ट्रिक बता दूं एक, जब भी आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे कि इतनी तारीख को रविवार है या सोमवार है, मंगलवार है, जो भी वार है, उससे 3-4 सप्ताह पहले, यानी कि सप्ताह जितने भी दे रखे हैं उन्हें छोड़ दीजिए, उन सप्ताहों को छोड़ दीजिए क्योंकि वही वार आना होता है। मान लीजिए आपकी 23 तारीख को रविवार है तो इससे पिछले सप्ते भी रविवार था और इस पिछले सप्ते भी रविवार था, यानी कि आपको रविवार में से डायरेक्ट वो 4 दिन माइनस करने होते हैं, 4 डे करने हैं माइनस। तो रवि में से एक दिन माइनस किया आपके शनिवार, 2 दिन आपने माइनस किए शुक्रवार, तीसरा दिन माइनस किया तो क्या आएगा गुरुवार, और एक और दिन माइनस किया तो आपके क्या आएगा बुधवार। तो आप डायरेक्ट कह सकते हैं 4 दिन रविवार में से माइनस करके हमने आंसर निकाल दिया है। या यहाँ आप ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए रविवार में से 4 दिन माइनस किए तो एक किया तो शनिवार, फिर शुक्रवार, गुरुवार और ये बुधवार, इनके 4 दिन पहले कौन सा वार था, तो 4 दिन पहले बुधवार था। इजीली कर सकते हैं ना। यहाँ आप कुछ मंगलवार की तरफ जाएंगे, लेकिन 4 दिन पहले पूछा है तो आप ये वाला आंसर राइट रहेगा। अब देखिए आगे क्या क्वेश्चन है, यदि दो छः चार यानी कि दो सौ चौंसठ स्टार दो बराबर छः है, आठ सौ सत्तर गुणे तीन या स्टार तीन बराबर ग्यारह है, सात सौ पैंतीस स्टार पाँच कितना होगा। तो हम डायरेक्ट करेंगे, क्वेश्चन पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। संख्या देखिए, संख्या क्या कह रही है, दो छः और चार स्टार की जगह आप जोड़ बाकी गुणा बाकी कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आपको लाना है छः। मान लीजिए मैं इसे दो से गुणा करता हूँ तो संख्या बहुत बड़ी चली जाएगी और हमें लाना है छः, यानी कि गुणा नहीं करेंगे। मान लीजिए मैं स्टार की जगह भाग देता हूँ तो भाग से क्या होगा, एक तीन और दो होगा। अब एक तीन दो को आपस में जोड़िए, एक प्लस तीन प्लस दो, तो आप कहेंगे ये तो हमारी छः हो रही है, यानी कि ये तरीका ठीक रहेगा।
लेकिन ठीक नहीं रहेगा जब तक आगे वाले पर यही कॉन्सेप्ट लागू नहीं हो जाता। यदि यही आगे वाले पर कॉन्सेप्ट लागू है तब ठीक रहेगा। अब देखिए क्या है, 870 भाग करते हैं तीन से तो आप क्या आएगा, दो नौ, अरे जीरो का जीरो छोड़ देते हैं जीरो को, दो और नौ क्या होगा, दो और नौ आपके जीरो को तीनों को जोड़ते हैं तो ग्यारह होगा, यानी कि सही वाला कॉन्सेप्ट हमारा यही है। ये तरीका चलिए आगे उसी पर करके हम अपना आंसर भी ले आते हैं। मैं आपको बारीकी से डिटेल से समझाता हूँ ताकि आप सारी समझ जाए। सात सौ पैंतीस है, भाग करना है पाँच से, क्यों? क्योंकि हमने इन सब में भाग किया है, इसमें भी करेंगे। अब देखिए आपकी एक बार जाएगा, ऊपर लिख दूंगा, यहाँ लिख देता हूँ, एक बार जाएगा, उसके बाद आपकी चार बार जाएगा बीस, उसके बाद आपकी सात बार जाएगा, है ना। आप भाग कर लीजिए, हो सकता है मेरी यहाँ कुछ गलती हो, लेकिन आंसर इसी प्रकार से आएगा, पैटर्न आपको पता चल गया होगा। सात चार ग्यारह और एक बारह, दोनों को ऐड करते हैं बारह, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वेन डायरेक्ट डायग्राम का क्वेश्चन है और एग्जाम में हर बार आता है, आपके भी आएगा, एक नहीं तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन आएंगे, तो संभल के जाए इस टॉपिक को कवर कर लीजिए। नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए क्या होगा। तो पहला है प्रबंधक, मजदूर संघ और कामगार। यदि वेन डायरेक्ट का क्वेश्चन आता है तो आपको इन तीनों वर्डों को, चारों वर्डों को ध्यान से देखना होता है। प्रबंधक कौन होता है? जो काम को मैनेज करता है। मजदूर संघ और कामगार, एक मजदूरों का संघ होता है और वही कामगार होते हैं, यानी कि कोई आदमी है, किसानों का संघ है, यानी कि वो किसान है तभी तो उन्होंने संघ बनाया। इसी प्रकार से काम करने वाले जो कारीगर है उनका संघ है, उन्हें उन्होंने मजदूर संघ कहा है। तो हम कह सकते हैं मजदूरों का संघ है और इसके अंतर्गत आएंगे काम करने वाले। यानी कि एक किसानों ने मान लीजिए एक संघ बनाया है तो उसके अंदर कौन आएगा? किसान ही आएंगे, मुकेश अंबानी तो आना नहीं है। तो वही बात मैं कह रहा हूँ कि यहाँ आपके मजदूरों का एक संघ है और उसके अंदर मजदूर है, कामगार को आप मजदूर समझ सकते हैं जो काम करते हैं, तो उनके अंदर आएंगे। लेकिन प्रबंधक होता है ये न तो मजदूर संघ में होता है और न ही कामगार में होता है, ये अलग होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसमें सही आंसर रहेगा। इस प्रकार से आपको बनाना है। मान लेते हैं तीनों इंटरकनेक्टेड होते तो वो वाला होता, लेकिन यहाँ इंटरकनेक्टेड नहीं है। मजदूर और कामगार तो एक है, लेकिन ये प्रबंधक आपका कचरा अलग है, इनकी अलग है, इनका इससे कोई लेना देना नहीं है या फिर इससे कोई वास्ता नहीं है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, यदि पी क्यू के दक्षिण में, ये क्वेश्चन आपके जरूर आएगा और जब भी उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम छपा हुआ मिले आपको ये बना लेना है। ऊपर लिखना है उत्तर, नीचे लिखना है आपके दक्षिण, पूर्व और पश्चिम, ये आपको लिख लेना है। अब देखिए क्या है, पी क्यू के 35 मीटर दक्षिण पश्चिम में, तो यहाँ नया दक्षिण दे रखा है ना पश्चिम, दोनों के बीच वाली दक्षिण और पश्चिम। ये मान लीजिए आपका बिंदु है पी, ये मान लिया हमने क्या है बिंदु पी। अब बिंदु पी का क्या कह रहा है ये, बिंदु पी क्यू के पैंतीस, यानी कि यहाँ आपका पी नहीं क्यू है, पी की दिशा इसने यहाँ दर्शा रखी है पैंतीस मीटर, ये आपकी पैंतीस मीटर है। आर क्यू के, ये क्यों रहा, इससे आर क्या है, दक्षिण पूर्व में, ये रही दक्षिण, ये रही पूर्व, दोनों के बीच वाली में है, यहाँ है, और पचपन मीटर इसने दे रखी है। अब ये पूछ रहा है कि आर पी से किस दिशा में है, ये रहा आपका आर पी से इस दिशा में है, तो आपको बताना है किस दिशा में। तो मान लीजिए आप यहाँ एक और बना लीजिए इस प्रकार से, ये आपका उत्तर यहाँ बनेगा या दक्षिण बनेगा, तो ये इसके दक्षिण दिशा में है, इजीली आप कर सकते हैं, है ना। आर पी की किस दिशा में है, तो आप कहेंगे दक्षिण दिशा में है, क्योंकि हर बिंदु पर ये दिशा बनती है। अब मैं यहाँ आपसे पूछूं तो यहाँ भी आपको दिशा बना लेनी है, ऊपर उत्तर दक्षिण, यहाँ भी दक्षिण, ये आपको समझना है। यदि यहाँ कुछ उत्तर होता है ना तो फिर ये आपके चेंज हो जाएंगे, दक्षिण यहाँ आ जाएगा। समझ गई ना, आप कर सकते हैं इजीली। उत्तर दक्षिण, यहाँ पी से पूछा है तो पी का मुंह मान लीजिए इधर है तो आपके इधर दक्षिण दिशा में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ओड नंबर का क्वेश्चन जरूर आएगा। क्वेश्चन आप पढ़ लीजिए, मैं एक्सप्लेन नहीं करने वाला हूँ, डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। दिए गई संख्या में से ओड नंबर विषम संख्या चुनिए। कुछ कहेंगे सम विषम का, तो ये आपके सम है, ये सम है, ये विषम है, ये विषम है, यानी कि वो तरीका आपका फेल हो गया। यदि एक सम होती एक विषम होती तो आप कर सकते थे। दूसरा तरीका हम देखते हैं, तीन के पाड़े में कौन सी आती है, तो ये तीन के पाड़े में आती है, चौपन आती है क्या, तो हाँ आप कहेंगे एक आठ हाँ आती है, और ये आपकी तीन से कट जाएगी पंद्रह बार में, लेकिन ये पचपन तीन से नहीं कटेगी, तो ये वाला आपका आंसर हो सकता है। और तरीके बताता हूँ आपको इसे करने के। नौ के पाड़े से चेक कर लीजिए, नौ के बारे में आती है, नौ में आती है, नौ में आती है, ये नौ में नहीं आती, ये आंसर हो जाएगा। और तरीके बताता हूँ आपको किस प्रकार से कर सकते हैं। ऐड कर लीजिए, आठ और एक नौ होते हैं, पाँच और चार कितने होते हैं, नौ होते हैं, पाँच और चार नौ होते हैं, लेकिन पाँच और पाँच कितने होते हैं, दस होते हैं। तो ये आपके ओड नंबर है। तीनों तरीकों से किया, आंसर एक ही आया है।
नीचे दी गई प्रश्न आकृति में विषम है, ये विषय नहीं है, विषम चुनिए। विषम यानी कि ओड नंबर। तो ओड का आपके हमेशा एक क्वेश्चन आता है कि विषम चुनिए। विषम का मतलब ये सम विषम वाला नहीं है, इसमें विषम का मतलब होता है जो तीन ऑप्शन से अलग हो, तीन ऑप्शन से अलग हो। और अभी अभी मैंने आपको PGCIL power grid का पेपर सॉल्यूशन करवाया था, रीजनिंग और मैथ का, जिसमें इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया था, है ना, याद होगा सबको, मेरे वीडियोज लगातार देखते हैं तो। तो PGCIL में ऐसा पूछा गया था, ITI बेस्ड सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछते हैं ओड नंबर का क्वेश्चन। तो देखिए इसमें कैसे करेंगे। पहले तो आप इसे साइज के अकॉर्डिंग देख लीजिए, या फिर पहले तो मैं आपको तरीका नंबर वन बताऊंगा कि आप संख्या के अकॉर्डिंग देखिए। इसमें तीन है, इसमें तीन है, इसमें दो है, इसमें दो है, तो आप किसी एक ऑप्शन को सेलेक्ट नहीं कर सकते।
यदि ऐसा होता कि तीन ऑप्शन में तीन तीन होते लेकिन एक में दो होता तो वो आपका आंसर हो जाता, या फिर ऐसा होता कि तीन ऑप्शन में दो दो होते लेकिन एक ऑप्शन में तीन होता तो वो आंसर हो जाता, लेकिन यहाँ दोनों ही कंडीशन नहीं है। तो अब आप कौन सी कंडीशन की तरफ जाएंगे? अब आप देखिए कि छोटे बड़े में, तो पहला आपका ये बड़ा है, फिर ये इससे छोटा है और सबसे छोटा ये वाला है। इसमें भी ये देखिए, ये सबसे बड़ा, ये इससे छोटा और बीच वाला सबसे छोटा। इसी प्रकार से आप दूसरे को देखिए, ये वाला बड़ा है और ये छोटा है, लेकिन इस ऑप्शन में आपकी दोनों बराबर है, यानी कि साइज में छोटा बड़ा नहीं दे रखा है, दोनों साइज में एक जैसे या फिर एक बराबर है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही आंसर होगा, या फिर विषम आपकी आकृति ऑप्शन नंबर डी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आई होप आपने अच्छे से समझा है। मैं क्वेश्चन को पूरा टाइम देता हूँ ताकि आप इस प्रकार के यदि और भी क्वेश्चन आए तो अपने आप इसे सॉल्यूशन कर सके। चलिए शुरू करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सेकंड आपका क्वेश्चन है, यदि 72 प्लस 37 यानी कि बहत्तर प्लस सैंतीस बराबर है आपके तिरसठ सौ अट्ठाईस, चौपन और तेरह आपके है पैंतालीस सौ चार, तो इकसठ और तिरपन को जोड़िए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन में क्या होता है, आप दो तीन तरीके कर सकते हैं। जब भी जोड़ बाकी का आई तो मैं आपको चार तरीके रिकमेंड करूंगा। जोड़ कीजिए, घटाव कीजिए, गुणा कीजिए या फिर भाग कीजिए, और आप अपने माइंड में भी करने की कोशिश करें। अब देखिए, मान लेता हूँ मैं इस बहत्तर और सैंतीस को जोड़ता हूँ तो क्या इतनी बड़ी संख्या आ जाएगी? बिल्कुल नहीं आएगी। कैसे? बहत्तर और आपके सैंतीस जोड़ेंगे तो आपके होगा सेवन नाइन और एक सौ नौ होगा। तो एक सौ नौ है जोड़ने से और हमें चाहिए तिरसठ सौ, तो ऐसे तो हो नहीं सकता। तो आप क्या कीजिए, गुणा करने की कोशिश करें, इन दोनों संख्याओं को गुणा कीजिए। तो एक बार मैं गुणा करता हूँ सत्तर और चालीस की, है ना, एक बार सत्तर और चालीस की कर देते हैं, सात चौक अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस सौ आएगा। लगभग अट्ठाईस सौ के करीब आपकी संख्याएं आएगी, लेकिन तिरसठ सौ अट्ठाईस नहीं आएगा। ये मैंने आपको जल्दी मल्टीप्लाई करने का तरीका बताया है कि इसमें 72 था तो नज़दीक की संख्या 70 ले लेते हैं और इधर आपके 40 ले लेते हैं तो भी 2800 आएगा। 2800 के करीब ऊपर नीचे हो सकता है। मैंने मल्टीप्लाई की नहीं है, आपको तरीका बताया है। हमें चाहिए तिरसठ सौ अट्ठाईस, तो क्या करें? तो आप देखिए क्या करना है। आप ऐसा काम कीजिए कि 72 में से आपको माइनस करना है। क्या माइनस करेंगे? 72 में से आप माइनस कीजिए 72 में से आप माइनस कीजिए 9 और वहीं 37 में भी 9 माइनस कीजिए। तो देखिए 72 में से जब आप माइनस करेंगे 9 तो आपकी आएगा तिरसठ, जैसा कि आपको पहला नंबर दे रखा है। उसके बाद देखिए, उसके बाद आप देखिए सैंतीस में से यदि आप 9 माइनस करते हैं तो क्या आएगा, तो 28 आएगा। यानी कि दोनों संख्याओं में से आपके 9 9 माइनस करके ये लिखा है, तो आपकी ये लिखा है। इसी प्रकार से देखिए चौपन में से मैंने 9 माइनस किए तो आएगा 45, और 13 में से मैंने 9 माइनस किया तो आपके 4 आएगा ना। तो 4 को देखिए यहाँ कैसे लिखा है, 4 को 0 4 लिखा है, यानी कि एक संख्या नहीं लिखनी है, दो संख्याएं जोड़ा बनाकर लिखनी है। तो 4 आया तो इसने 0 4 लिखा है। उसी प्रकार से देखिए पूरा टाइम ले रहा हूँ ताकि आप समझ जाइए, यदि आपको आता है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। आगे देखिए इकसठ प्लस तिरसठ है तो इकसठ में से भी 9 घटा देंगे, इकसठ में से जब 9 जाएगा तो आपकी 52 बचेगा, और तिरपन में से जब आपके 9 जाएगा तो आपके कितना बचेगा, चौवालीस, है ना। तो ये आपको लिखना है बावन चौवालीस, ऑप्शन नंबर ए ही इसका सही आंसर हो जाएगा। इजीली आप कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए, डॉक्टर, आदमी और अभिनेता। वेन आरेख का क्वेश्चन यूट्यूब पर, यानी कि जो डीआरडीओ प्रिपरेशन करवा रहे हैं उनमें सबसे पहले मैंने ही करवाया है, मैं पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ। एस टी ए बी के एग्जाम में जब क्वेश्चन आए थे ना, तो उससे पहले वेन आरेख मैंने करवाया था और मैंने पूरा कहा था आपको ऐसा क्वेश्चन आएगा, और किसी ने नहीं करवाया था। जब एस टी ए बी का पेपर आया तो वेन आरेख के हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे गए। उसके बाद अब जो भी आपको प्रिपरेशन करवा रहे हैं वो वेन डायरेक्ट डायग्राम का शायद क्वेश्चन शामिल कर रहे होंगे, क्योंकि अब उन्होंने, उन्होंने एस टी ए बी का पेपर देख लिया है। आप मेरे पुराने वीडियोज भी देखिए, आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। डॉक्टर, अभिनेता और आदमी आपको दे रखा है, तो वेन आरेख में आपको शब्द को पकड़ना होता है, शब्द का मीनिंग पकड़ना होता है। देखिए आदमी है, डॉक्टर होगा वो भी आदमी होगा। यहाँ आदमी का मतलब मेल नहीं है, यहाँ आदमी का मतलब है आपकी मनुष्य जाति से रिलेटेड संबंधित किया गया है। तो जो आदमी होगा वो अभिनेता भी हो सकता है, डॉक्टर भी हो सकता है। तो ये आपके बनेगा आदमी का सर्कल। अब आदमी में कुछ अभिनेता होंगे, यानी कि कुछ आपके एक्टर होंगे और कुछ आपके डॉक्टर होंगे। तो आदमी के दो हिस्से हो जाएंगे। तो ऐसा आपको किस में दिखाई दे रहा है तो आप चूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं, सॉरी, देखिए इसमें क्या है, ये आपका आदमी है तो कुछ आदमी आपके अभिनेता होंगे और कुछ आपके डॉक्टर होंगे। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या होता है इसी क्वेश्चन में कि आपको शब्द देखना होता है। आदमी एक कैटेगरी है, आदमी आपकी कैटेगरी है और उस आदमी को आपका एक सर्किल बनाना है। अब उसी में से कुछ तो आपके एक्टर होंगे और उसी में से कुछ आपके डॉक्टर होंगे। इसी प्रकार से यदि आपको संबंधित सब एक दे कि सब्जी तीन वर्ड देता हूँ, एक बार मैं फिर से आपको एक्सप्लेन करता हूँ ताकि आप और समझ जाए। आपको एक वर्ड देता है कि सब्जी, आलू और टमाटर, इसका वेन आरेख बनाइए। तो आप क्या करेंगे, टमाटर और आलू क्या है तो आप कहेंगे सब्जी है, और सब्जी मेन कैटेगरी दे रखी है तो आपको एक सब्जी का सर्किल बनाना है, और आलू और टमाटर सब्जियां हैं, सब्जियों के नाम हैं, तो ये इसी सर्किल के अंदर आएगी, लेकिन दो अलग-अलग सब्जियां इसलिए दो अलग-अलग सर्किल बनेंगे। समझ गए ना? इसी प्रकार से आपको करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। यदि 16 भाग चार या सोलह बटे चार बराबर सेवेंटी फोर है, इक्कीस, इक्कीस भाग सात तैंतीस है, इक्यासी भाग नौ, इक्यासी भाग नौ आपकी निन्यानवे है, पिचपन भाग पाँच बराबर क्या होगा? तो ये क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं। कैसे करना है देखिए, पहले तो यदि कोई मेरी तरह सोच रहा है ना तो वो पहली संख्या को देखकर क्या कहेगा कि आपकी सोलह भाग चार है, सोलह और एक चार को लिखा है सात कर दिया जोड़ के और चार ये लिख दिया। मेरी तरह सोचेगा तो वो यही करे, है ना। कैसे किया है देखिए, छः और एक को जोड़ते हैं तो क्या बनेगा सात, और ये चार सेम लिख दिया तो आपके चौहत्तर। पहली संख्या में तो आप ऐसा कर सकते हैं। आगे देखिए, आगे ये रूल आपका फॉलो नहीं हो रहा है तो आपको ये रूल मानना नहीं है। मान लेते हैं हम दो और एक को जोड़ते हैं तीन, लेकिन सात को यदि सेम लिखते हैं तो सैंतीस बनना चाहिए, लेकिन यहाँ तो तैंतीस बना है, यानी कि ये रूल हमारा गलत है। तो आप कैसे करेंगे? रीजनिंग के क्वेश्चन को सॉल्यूशन करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, एक दो तरीका नहीं होता, जो आपके माइंड में आए उससे आप कर सकते हैं। आप देखिए इसने क्या किया है, सोलह और पहले तो आपने इसने यही किया है, ये छः और एक को जोड़ा है, छः और एक को जोड़ने से क्या आता है तो उसने किया है सात जोड़ के लिख दिया। लेकिन अब इसने सोलह में चार का भाग दिया है और सोलह में चार का भाग देते तो चौहत्तर बनता है जैसा इसने लिखा है। आगे आपकी संख्या है इक्कीस, इक्कीस भाग सात है ना, तो इक्कीस में पहले तो इसने दो अंकों को जोड़ा है, दो और एक को जोड़ के लिखा है तीन, उसके बाद इक्कीस में इसने सात का भाग देकर तीन लिखा है, ये लो तैंतीस लिखा हुआ। इक्यासी में इसने दिया है नौ का भाग, तो पहले तो आठ और एक को जोड़ के लिखा है इसने नौ, लास्ट में इसने क्या किया है नौ से इसमें भाग दिया है और इक्यासी आपके नौ के पाड़े में नौ बार आता है तो इसने निन्यानवे लिखा है। इसी प्रकार से आपको पिचपन में करना है, पिचपन में करना है तो चलिए मैं ये पहले तो मिटाकर आपको बताऊंगा कैसे करना है। पूरा एक बार इरेज कर दूं, ये लो क्लियर हो गया। अब देखिए मैं पूरा एक्सप्लेन करता हूँ। पहले तो आपको पाँच पाँच है ना, जो इन्हें दोनों को जोड़ देना है, पाँच और पाँच कितने होते हैं आप कहेंगे दस, फिर इसमें ये पाँच है ना, इसका इसने भाग देना है तो आपके आएगा ग्यारह, दस ग्यारह।
यदि मैं रीजनिंग पढ़ा रहा हूँ तो एक और बात बताऊँ, दस आपके इंग्लिश में आता है जे नंबर पर और ग्यारह आपके आता है के नंबर पर। ये आपके हमारे चैनल का नाम बन गया JK ITI MANTRA। यदि आपको कोई कहे तो आप इसे डिकोडिंग में भी लिख सकते हैं। जे को, जे और के को आपके दस ग्यारह टेन इलेवन लिखा जाता है, जैसा कि ऑप्शन नंबर डी में सही आंसर दे रखा है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन रीजनिंग में बार बार पूछे जाते हैं, तो आप इनको प्रैक्टिस इन पर जरूर कीजिए। और प्रैक्टिस के लिए आप vk knowledge electrical mobile application download कर सकते हैं। वहां आपको डीआरडीओ के लिए मोस्ट सुटेबल टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, केवल नाम मात्र के शुल्क में आप ले सकते हैं, जिसमें sixty three, sixty three test series model paper add हो चुके हैं। तो आप प्रैक्टिस आज से ही कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। यदि आप किसी भी टॉपिक में कहीं भी कमज़ोर हैं तो आप टेस्ट सीरीज से तैयारी को इम्प्रूव कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त अंक ज्ञात कीजिए। लुप्त अंक ज्ञात करना है, कौन सा है, ये रहा लुप्त अंक, है ना, ये वाला हमें ज्ञात करना है। तो जब आपको लुप्त अंक जिसमें पूछे ना उसी अकॉर्डिंग चलना है। यहाँ लुप्त अंक पूछा है तो हमें देखना है ये कैसे आया, ये कैसे आया। यदि आपको ये लुप्त अंक पूछता ना तो आपको देखना होता कि ये कैसे आया, ये कैसे आया, लेकिन यहाँ पूछा है तो अब हम ये दोनों देखेंगे कैसे आए। तो एक बार मैं इरेज करूँगा सारा और आपको शुरू से समझाऊंगा। देखिए पहले आपको देखना है इन दोनों से क्या करे कि ये वाला आ जाए, है ना, इन दोनों को क्या करे कि ये वाला आ जाए। तो आपके दे रखा है चौदह और चौबीस, यदि आप ऐड करेंगे तो बयालीस नहीं आएगा क्योंकि ये देखिए अड़तीस है, है ना। उसके बाद देखिए क्या किया इसने, माइनस करते हैं तो आएगा ही नहीं क्योंकि चौबीस और चौदह में से माइनस करने पर दस आ जाता है, तो आपको नहीं करना है। अब देखिए कोई और तरीका, तो आप कहेंगे, एक बार मैं इसे हटा लूँ, आप कहीं मा-, मान लेते हैं इसे करते हैं पाँच, दोनों को ऐड करते हैं और ये आपके आ गया छः, पाँच और छः को गुणा करेंगे तो भी तीस आएगा, लेकिन ऐसा नहीं करना है। अब देखिए हम डिवाइड करते हैं, इसे मान लेते हैं मैं दो से डिवाइड करता हूँ और इसे चार से डिवाइड करता हूँ, है ना। तो दो और चार से डिवाइड करने पर यह बन जाएगा आपके सात, और ये आपके चार से डिवाइड करने पर चौबीस बन जाएगा छः। और यदि इन छः और सात को मल्टीप्लाई करते हैं तो बयालीस आता है, यानी कि तरीका ये वाला हो सकता है, हुआ नहीं है, हो सकता है। अब आपको आगे भी ये फॉलो करके चेक करना है कि क्या यही तरीका सही है। तो पहली संख्या को दो से डिवाइड कीजिए और दूसरी को चार से। यदि इसे दो से डिवाइड करते हैं तो आपके बनेगा तीन एक इकतीस, और इसे चार से डिवाइड करते हैं तो बनता है तीन, है ना, बत्तीस बनता है सर, सॉरी यहाँ ये लो थर्टी टू बनता है। आप इसे दो से डिवाइड करके देख लीजिए, चौंसठ अपॉन टू ये आपके हो गया तीन और दो बत्तीस, है ना। अब इसे मल्टीप्लाई कीजिए, तैंतीस की आप बत्तीस की तीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपके नाइन्टी सिक्स आएगा। और उसके बाद यही आपको तरीका फॉलो करना है आगे आंसर पर। आगे आंसर पर कैसे फॉलो करना है देखिए, आगे जो आपको क्वेश्चन दे रखा है उस पर फॉलो करना है। बत्तीस को दो से डिवाइड करना है, ये वाले बत्तीस को, और इसको चार से डिवाइड करना है। बत्तीस को जब दो से डिवाइड करते हैं तो आपके आता है सोलह, और इसे चार से डिवाइड करेंगे तो पूरा पूरा डिवाइड मत कीजिए, मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। जब दो संख्याओं को आपको मल्टीप्लाई करना होता है ना, तो देखिए क्या करना है, ये सोलह है, सोलह को आपको मल्टीप्लाई करना है चार में से आठ का भाग देने पर, है ना। तो ये आप ऐसे भी लिख सकते हैं, चाहे तो आप आठ को चार से डिवाइड कर लीजिए। देखिए मैं आपको पूरा तरीका एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगा ताकि यहाँ किसी को कन्फ्यूजन न हो। क्वेश्चन बहुत ही शानदार है, यदि आप इसे पॉइंटों में कन्वर्ट कर लेंगे तो आपको मल्टीप्लाई करने में दिक्कत होगी। बत्तीस है, इसमें आपको दो से डिवाइड करना है, मल्टीप्लाई करना है, यानी कि लास्ट में जो आंसर आएगा उसकी गुणा करनी है ना इसके साथ, और इसे आपको चार से करना है। तो देखिए अब मैं आपको इजीली बता दूं, ये तो आपके हो गया सोलह, ये चार से कट जाएगा आपके चार बार, तो अट्ठारह के आप चार से मल्टीप्लाई कर लीजिए, वही आपका आंसर होगा। तो आपके सेवेंटी टू राइट है ना। तो छोटे छोटे तरीकों को फॉलो कीजिए, आपके आंसर आ जाएंगे रीजनिंग में। बहुत बड़ी Class है और मैंने आपकी नॉन टेक की एक घंटे की महामैराथन Class आपको प्रोवाइड करवाई है, आप जाकर जरूर देखिए, हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगी, जिसमें नॉन टेक के हर टॉपिक को, हर क्वेश्चन को मैंने आपके लिए शामिल कर दिया है। उसके बाद आपको कहीं भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और मैं DRDO exam तक आपको इसी प्रकार की क्लासेज यानी कि लंबी क्लासेज बीच-बीच में प्रोवाइड करवाता रहूँगा। अब देखिए क्या है आपके लिए, ये हमारी ई बुक है नॉन टेक की, 250 plus objective type question, 750 plus objective type question दो की आपको लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाकर आप ले सकते हैं। नॉन टेक के हर टॉपिक को टॉपिक वाइज क्वेश्चन आपके लिए प्रोवाइड किए हैं, क्वेश्चन प्लस आंसर जो आपकी IT आधारित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। और ये है आपके vk knowledge electrical mobile application, जिसमें आपको लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, जाकर test series आज ही ज्वाइन कर लीजिए, जहां आपको तिरसठ मॉडल पेपर मिलेंगे, आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आगे क्या कह रहा है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित शब्द को चुनिए। तो आपको यहाँ समानुपात, ये वाला जो चिन्ह होता है ना, ये समानुपात का होता है, तो इसको आपको रूल बनाना है कि ये कैसे आया। जिस प्रकार से वृत्त परिधि से संबंधित है उसी प्रकार से वर्ग किससे संबंधित होगा, ये आपको बताना है। तो वृत्त होती है ना, तो ये, ये आपका वृत्त है और ये आपका वर्ग है। वर्ग यानी कि स्क्वायर, वृत्त यानी कि सर्कल। सर्किल की ये परिधि यानी कि सरकमफेरेंस की बात कर रहा है, तो जो बाउंड्री होती है ना उसे हम परिधि कहते हैं। तो ये आपको बताना है कि वृत्त की जो आपकी ये वाली वर्ग है, स्क्वायर की परिधि को क्या कहते हैं। तो स्क्वायर की परिधि के दो तीन नाम होते हैं, एक तो होता है परिमाप।
परिमाप, दूसरा होता है परिमिति। परिमिति तो जैसा कि आपको ऑप्शन नंबर डी में परिमिति दे रखा है, आप परिमिति की तरफ जाकर अपना आंसर कर दीजिए। परिमिति आपका राइट आंसर होगा कि जैसे वृत्त की परिधि होती है वैसे ही वर्ग का परिमाप या परिमिति होती है। क्षेत्रफल दोनों में होता है, आयतन वर्ग में नहीं होता क्योंकि आयतन में तीनों चाहिए होती है, तीन साइड चाहिए होती है, होती है लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, और वर्ग में केवल लंबाई और चौड़ाई होती है, है ना। चलिए नेक्स्ट आप आगे बढ़ते हैं। ये रही हमारी साढ़े सात सौ plus objective type non tech के क्वेश्चनों की बुक। आप लिंक से डायरेक्ट ले सकते हैं, वरना टेलीग्राम पर ले लीजिए। यदि आपको किसी क्वेश्चन में डाउट हो तो टेलीग्राम पर लिंक दे रखा है, वहाँ आप मैसेज कर सकते हैं। पहले यदि आपकी तैयारी कंप्लीट हो चुकी है और आप भी चाहते हैं एग्जाम से पहले अपनी तैयारी की परख करना या जांच करना कि कैसी है आपकी तैयारी, तो download now V K knowledge electrical mobile application, link in description. ये रहा आपको दिखाई दे रहा होगा, मॉडल पेपर है और टेक्निकल, यानी कि लगभग आपको 63 मॉडल पेपर मिलने वाले हैं DRDO Technician A exam के लिए, इलेक्ट्रिशियन वालों के लिए। तो जाकर डाउनलोड कीजिए और टेस्ट सीरीज आज ही ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आपको तिरसठ मॉडल पेपर मिलने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन है, कप्तानों और सैनिकों को मिलाकर कुल 1200 व्यक्तियों का एक समूह है, एक रेल यात्रा कर रहा है। ये क्वेश्चन आप कर पाएंगे और कमेंट कर दीजिए, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। इस प्रकार से एक्सप्लेन, एक्सप्लेन करूंगा कि हर आदमी को, हर बच्चे को समझ आएगा, चाहे वो कितना ही इंटेलिजेंट या फिर कमज़ोर क्यों ना हो। आप अपना आंसर कर दीजिए, यदि आपको आंसर आता है तो स्किप भी कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, कप्तानों और सैनिकों को मिलाकर, यानी कि दोनों को मिलाकर टोटल कितने हैं, 1200 लोग हैं। व्यक्तियों का एक समूह है, रेल यात्रा कर रहा है, चलो छोड़ो उसे। यदि प्रत्येक 15 सैनिकों के लिए एक कप्तान है, 15 सैनिकों के लिए कितने कप्तान है, एक कप्तान है, तो उस समूह के कप्तानों की संख्या ज्ञात कीजिए। कर लेंगे। टोटल कितने हैं आपके, 1200 है, और 1200 ये एक्स प्लस वाई है, यानी कि कप्तान और इसको मिलाकर है। यदि हम कहते हैं कि 15 सैनिक पर आपकी एक कप्तान है, तो ये आपको इस प्रकार से कहना चाहता है। मैं थोड़ा छोटा लिख देता हूँ ताकि मैं पूरी स्क्रीन घेर सकूँ या यूज कर सकूँ। देखिए आपका क्या कह रहा है क्वेश्चन कि 15 यदि सैनिक है तो एक आपका है कप्तान, 15 सैनिक पर एक कप्तान है। ये आपके सैनिकों का अनुपात है पहले वाला और दूसरे वाला जो आपका है वो है आपके कप्तान का, यानी कि टोटल आपके 16 रेशियो हैं, तो आपको करना है 1200 कुल बटे टोटल रेशियो। अब यदि आपको कप्तान का पूछे तो कप्तान के रेशियो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, सैनिक का पूछे तो 15 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो यहाँ हमें कप्तान का पूछा है, हम एक से मल्टीप्लाई करेंगे। ये 16 कहाँ आया तो 15 और एक जोड़कर मैंने टोटल रेशियो को लिखा है। कप्तान की निकालनी है, एक वाले रेशियो से मल्टीप्लाई करनी है, कर दीजिए। तो कर दीजिए आप अपनी कैलकुलेशन, जो भी आपका तरीका है। येलो 75 आपके हो गया है ना। इजीली 2 से 4 से आपको जहाँ से इजी लगे उससे काटा पीटी कर लीजिए, आपके आंसर आएगा पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव। कैलकुलेशन का सबका अलग अलग तरीका होता है, तो इस पर मैं आपको ध्यान नहीं दूंगा, आप अपने तरीके से कर लीजिए। यदि यहाँ आपको सैनिकों की संख्या पूछे तो अब आपको 1200 में से पिचहत्तर माइनस कर देना है, तो 1125 आएगा क्या, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए। ये आपकी सैनिक है और ये आपकी कप्तान है, है ना, और ये कट जाएगा आपके पंद्रह रेशियो वन के रूप में, तो आप इजीली कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, अपना अपना आंसर कर दीजिए और पहले वाले में जिसने भी सही आंसर किया है वो भी अपना कमेंट करे कि हाँ मेरा सही था। यदि एक का क्यूब प्लस दो का क्यूब प्लस तीन का क्यूब डॉट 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 दस का क्यूब बराबर आपके हैं तीन हज़ार पच्चीस। सबका क्यूब किया है एक से लेके दस तक और उनको ऐड करके तीन हज़ार पच्चीस लिखा है। उसी प्रकार से आपको क्या करना है, दो का, चार का, छः का, इससे लेकर बीस तक, यानी कि दो के टेबल का आपको क्यूब करना है अलग-अलग और फिर उनको ऐड करके बताना है कैसे करना है। तो देखिए आपको पहली कंडीशन दे रखी है ना, इस कंडीशन को किसी भी किसी हालत में आपको यूज कर लेना चाहिए जिससे आपका काम इजी हो जाए। तो यदि हम ऐसे करते हैं, दो का क्यूब मैं कॉमन ले लेता हूँ तो अंदर क्या होगा, एक का क्यूब, क्योंकि दो हमने कॉमन ले लिया तो आपका बचेगा एक का क्यूब। उसके बाद चार कॉमन ले लिया, यानी कि चार है, दो कॉमन ले लिया तो आपके रहेगा दो का क्यूब। इस प्रकार से दो का क्यूब यदि कॉमन लेते हैं तो अंदर आपके पहले वाली कंडीशन सेट हो जाएगी। कैसे, छः में से दो हमने कॉमन ले लिया तो अंदर बचेगा आपके तीन का क्यूब। इसी प्रकार से डॉट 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 आपको करना है और दस का क्यूब लास्ट में लिख देना है। समझ गए ना, दो का क्यूब होता है आपकी आठ, सबको याद है स्क्वायर एंड क्यूब। उसके बाद आपको मल्टीप्लाई करना है, ब्रैकेट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, और इन सभी की वैल्यू आपको पहली वाली कंडीशन में तीन हज़ार पच्चीस दे रखी है। अपनी अपनी कैलकुलेशन करके आंसर कमेंट कर दीजिए।
तो हो गई होगी आपकी कैलकुलेशन, ऑप्शन नंबर डी की तरफ जाएंगे। 24,200 आपकी मल्टीप्लाई या फिर सही आंसर रहने वाला है। यहाँ तक का तरीका एकदम सही है, उसके बाद यदि कैलकुलेशन में मिस्टेक हो तो आप अपनी तरफ से सुधार लीजिए। ऑप्शन नंबर डी यहाँ सही आंसर रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यदि ये क्वेश्चन भी आपका सही हुआ है तो कमेंट कर दीजिए और गलत हुआ है तो बताइए कहाँ आपको गलती हुई। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है तीन point zero multiply zero point three multiply zero point zero three multiply zero point zero zero three. तो आपको कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट इसके दो तरीके हैं। ऑप्शन के अकॉर्डिंग सॉल्व करेंगे तो आपको एक ही तरीका यूज करना है, नहीं तो आप दूसरा तरीका भी यूज कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीके बताने वाला हूं, देख लीजिए। पहले तो आपको देखना है ये वाला जो संख्या है ना, यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जब किसी संख्या के बाद पॉइंट और पॉइंट के बाद जीरो हो तो उस जीरो को हम छोड़ देते हैं, यानी कि आपको डायरेक्ट तीन दे रखा है और उसके बाद जीरो पॉइंट तीन, जीरो पॉइंट जीरो तीन और मल्टीप्लाई आपको यहाँ बता देता हूँ मैं ये वाली संख्या जीरो पॉइंट जीरो जीरो तीन है ना। अब देखिए जब पॉइंट उड़ेगा तो पॉइंट के बाद जितनी संख्या होती है उतने नीचे जीरो लग जाते हैं, यानी कि तीन जीरो। यहाँ आपकी जीरो लगेगा नहीं। यहाँ देखिए पॉइंट उड़ा नीचे दस, यहाँ पॉइंट उड़ा नीचे आपके सौ, है ना। तो नीचे देखिए कितने जीरो है, आप कहेंगे टोटल नीचे छः जीरो है, तो आपकी हो गई दस की पावर सिक्स। नीचे जब सिक्स हो गई तो ऊपर जाएगी तो माइनस की सिक्स, जैसा कि ऑप्शन नंबर डी में दे रखा है इक्यासी इंटू दस की पावर माइनस सिक्स। इक्यासी कैसे आया, तो तीन को आपको मल्टीप्लाई करना है तीन से नौ, फिर आपको मल्टीप्लाई करना है सत्ताईस और फिर आपको करना है इक्यासी, है ना। हो गया आपका। तो इक्यासी इंटू दस की पावर माइनस सिक्स आपका राइट आंसर है। दूसरा तरीका चलिए मैं आपको बताता हूँ, हो सकता है एग्जाम में ऑप्शन चेंज कर दे तो आपको कैसे करना है वो वाला सुन लीजिए। आपको मल्टीप्लाई करनी है, इक्यासी तो आएगा आपके ऊपर, वहाँ तक कॉमन है तो आपको लिख देना है इक्यासी। उसके बाद जब आपकी नीचे टेन की पावर माइनस सिक्स था तो इसका मतलब है आपके पॉइंट लगेगा ऊपर छः संख्याओं पहले, दो तो आपको दे रखी है, चार संख्याएं आपको आगे ऐड कर देनी है। पॉइंट ये लो दो, दो चार और छः, यानी कि छः संख्याएं पहले आपके पॉइंट हो गया। तो ऐसा ऑप्शन भी आपको मिल सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आई होप ये क्वेश्चन सबका सही हुआ था।
नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है, देखिए क्या कह रहा है, यदि m का 10% n के 20% के बराबर है तो m और n का अनुपात ज्ञात कीजिए। सबसे इजी क्वेश्चन है।
कर लेंगे ना। देखिए कैसे करना है, बराबर दे रखा है तो आपको बराबर करना है। क्या दे रखा है इसमें, एन के दस परसेंट, एम का दस परसेंट, दस बट्टे सौ परसेंट होता है बट्टे सौ बराबर एन का बीस परसेंट, एन का ये लो बीस परसेंट, दोनों में आपके नीचे सौ है, कट कर दीजिए, हो गया। जीरो से जीरो आप कट कर दीजिए, तो आपके क्या होगा, M into one is equal to, जैसा किसने दे रखा है बराबर है एन इंटू दो के बराबर। अब आपको अनुपात क्या ज्ञात करना है, एम और एन का, तो अनुपात का मतलब होता है बट्टे, एम अनुपात एन, यानी कि ये एम है, ये आ गया नीचे, ये चला जाएगा इसके नीचे, है ना, दो बट्टे एक। अब इसे अनुपात में लिख लीजिए, एम पहले लिखा है तो हम भी पहले एम लिखेंगे, उसके बाद एन लिखेंगे, और एम वाला ऊपर दो है तो एम के लिए दो लिखेंगे और एन के लिए एक लिखेंगे। ये वाला रेशियो सही होगा। अब कुछ कमेंट करेंगे ये वाला क्यों नहीं हुआ, ये जब सही होता जब एन पहले लिखा होता, इसमें एन आपके बाद में लिखा हुआ है, इसलिए आपके ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हुआ है। क्वेश्चन इजी था, लेकिन दो ऑप्शन एक जैसे थे तो आप कंफ्यूज हो गए होंगे, ऐसा मुझे लगता है। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, ये आपको क्वेश्चन मार्क की जगह सही निकालना है, कौन सी संख्या आएगी, रीजनिंग का क्वेश्चन है। ये देखिए क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए मैंने लिया है, और इजी क्वेश्चन है, एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इजी लेवल का क्वेश्चन सभी कर देंगे। दो का दुगना होकर एक ऐड किया है, पाँच का दुगना होकर दो ऐड किया है, बारह का दुगना होकर तीन ऐड किया है, है ना, यानी कि ऐड हो रहा है, वो तो रहा है दुगना और उसमें आपके एक दो तीन ऐड हो रहा है। अगले में सत्ताईस का दुगना होगा तो आप कहेंगे चौपन हो जाएगा, सत्ताईस का दुगना चौपन, और अब ऐड होना चाहिए चार, यानी कि राइट आंसर क्या होगा, अट्ठावन। इसमें ऑप्शन दिए नहीं है तो आप कर सकते हैं। एक बार फिर से एक्सप्लेन करूंगा जिससे किसी को समझ नहीं आया है तो वो भी समझ सके। देखिए क्या कह रहा है इसमें, दो से पाँच बना है तो क्या हुआ है, दो का दुगना किया है और उसमें एक ऐड किया है तो पाँच बना है। अब पाँच में भी यही किया है, पाँच का दुगना करके इसने दो ऐड किया है तब आपके बारह बना है। बारह में तीन ऐड हुआ है तो अब आपको आगे चार ऐड करना है, यानी कि सत्ताईस का दुगना तो करना है और उसके बाद आपको चार ऐड करना है, यानी कि अट्ठावन आएगा। यहाँ तक आप मिला सकते हैं चौपन और चार अट्ठावन, ये आपका राइट आंसर है। ऑप्शन नहीं दिए हैं लेकिन आप कर सकते हैं।
ये देखिए एक और रिपीटेड क्वेश्चन, यानी कि एक ही एग्जाम में ये इतने सारे क्वेश्चन आए थे। अब जो मैं करवा रहा हूँ रीजनिंग वाले, पहला क्वेश्चन करवा दिया, अब दूसरा क्वेश्चन है, ये एक ही एग्जाम में पूछे गए हैं और ऑप्शन पता नहीं है, इसलिए मैं आपको केवल क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है एक, नौ, पच्चीस, पचास और इक्यासी। इसमें ये सब पूछा गया था कि इसमें से गलत कौन सी है, वो आपको सीरीज का अक्षर चूज करना है जो गलत दे रखा है। तो देखिए एक से हुआ है नौ, तो ध्यान से यदि देखते हैं तो ये एक स्क्वायर दिखाई दे रहे होंगे। एक का मान लेते हैं स्क्वायर है, ये आपके तीन का स्क्वायर है, ये आपके पाँच का स्क्वायर है, और ये हम मानते हैं सात का स्क्वायर है, और ये आपके नौ का स्क्वायर है, है ना। तो ये विषम संख्याएं हैं, उनका स्क्वायर दे रखा है, विषम संख्याओं का स्क्वायर दे रखा है। ये सही है, ये सही है, ये सही है, लेकिन ये पचास नहीं है, क्योंकि सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, लेकिन यहाँ पचास दे रखा है, यानी कि ये पचास है ना, ये सीरीज का गलत अक्षर है, यहाँ फोर्टी नाइन आना चाहिए था। इजीली कर लिया होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन कह रहा है सविनय अवज्ञा आंदोलन कब हुआ? तो आंदोलन से क्वेश्चन एस टी ए बी के एग्जाम में पूछा गया था, और इतिहास से जब भी क्वेश्चन आता है हिस्ट्री से तो ये क्वेश्चन जरूर आता है, तो आप पक्के कर लीजिए। अब जब आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो हो सकता है सविनय अवज्ञा आई, भारत छोड़ो आए, तो मैं आपको सारी डिटेल से करवा देता हूँ। पहला ऑप्शन, ऑप्शन है 1920, तो इसमें आपको पता है कौन सा आंदोलन हुआ, तो आप कहेंगे असहयोग आंदोलन, है ना, असहयोग आंदोलन इसमें हुआ, असहयोग। तो ये आपको नोट कर लेना है। यदि आपसे पूछे असहयोग आंदोलन उस टाइम कौन था अंग्रेज अधिकारी, तो चेम्सफोर्ड याद कर लीजिए, चेम्सफोर्ड। 1922 की बात करें तो सबको याद है 1922 तो अच्छे से, है ना, अगस्त क्रांति, अगस्त क्रांति है क्या 1922? तो आप कहेंगे चोरा चोरी घटना गोरखपुर में हुई थी, वो 1922 की घटना है। 1942 सबको याद है भारत छोड़ो आंदोलन, और अगस्त क्रांति से कहा जाता है भारत छोड़ो आंदोलन को। और, और 1930 का आपके है सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 का है। तो चारों ऑप्शन को एक्सप्लेन कर दिए हैं, आप चारों को नोट कर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और चोरा चोरी घटना एस टी ए बी के एग्जाम में पूछी गई है, तो आप एक बार इसे डिटेल से पढ़ लीजिए। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य किस देश से लिए गए हैं? तो मौलिक कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज किस देश से लिए गए? पहले आपको पता होना चाहिए क्या चीज़ किस देश से ली गई है हमारे संविधान में, है ना। तो अमेरिका से लिया गया है आपके मौलिक अधिकार।
मौलिक अधिकार और स्वतंत्र न्यायपालिका है, ये अमेरिका से लिया गया है। रूस से यदि पूछे आपसे तो रूस से लिए गए मौलिक कर्तव्य, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। यहाँ मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं रूस से। उसके बाद आपको नोट करना है आयरलैंड, तो आयरलैंड से ज़्यादा पूछा जाता है नीति निर्देशक तत्व। नीति निर्देशक तत्व आयरलैंड से लिए गए हैं, डीपीएसपी है ना। तो नीति निर्देशक तत्व यदि आपसे पूछे तो आयरलैंड से। और जो आपके एनी बेसेंट थी, कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट, वो भी आयरलैंड की थी, तो आप नोट कर लीजिए। और दक्षिण अफ्रीका से क्या लिया गया है? संविधान संशोधन आपके दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। तो चार मैंने आपको और क्वेश्चन बता दिए हैं, आप इनको भी नोट कर लीजिए। अमेरिका से पूछे तो एक बार फिर से बता देता हूँ, स्वतंत्र न्यायपालिका और मौलिक अधिकार है। रूस से आपके मौलिक कर्तव्य है, जैसा कि क्वेश्चन में पूछा है। संविधान संशोधन लिया गया है आपके दक्षिण अफ्रीका से। और रूस रह गया क्या? रूस से बता दिया आपको, आयरलैंड से लिए गए हैं डीपीएसपी नीति निर्देशक तत्व। उसके बाद आपको क्या पूछा जा सकता है? मौलिक कर्तव्य समवर्ती सूची का आप नोट कर लीजिए, ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है समवर्ती सूची को। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अच्छे से एक्सप्लेन किया है चारों ऑप्शन को, और आपको क्या चाहिए। यूनेस्को में भारत की एकमात्र मिश्रित धरोहर कौन सी है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिश्रित धरोहर का मतलब होता है एक तो वो सांस्कृतिक रूप से और अमूर्त दोनों तरफ से यूनेस्को में शामिल की गई है। तो मैं आपको डिटेल से ऑप्शन एक्सप्लेन करूंगा। पहला है आपकी अजंता गुफा, जो कहाँ है? तो आप कहेंगे महाराष्ट्र में अजंता की गुफा है, और इसे यूनेस्को में शामिल किया गया था आपकी उन्नीस सौ तिरासी यानी कि 1983 में। उसके बाद है ताजमहल, इसे भी सेम ईयर उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को में शामिल किया गया था। कंचनजंगा बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एकमात्र मिश्रित धरोहर है कंचनजंगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर रहेगा। आप मेरी पूरी बातों को नोट कीजिए, मैं केवल आंसर नहीं बताता, पूरे आंसर को क्वेश्चन को एक्सप्लेन करता हूँ। एकमात्र मिश्रित धरोहर है कंचनजंगा, जिसे 2016 में यूनेस्को में आपके शामिल किया गया। और काजीरंगा, तो काजीरंगा में भी आप नोट कर लीजिए। काजीरंगा पहले तो आप बताइए कहाँ है?
असम में, और इसे उन्नीस सौ पिचासी में शामिल किया गया। उन्नीस सौ पिचासी में यानी कि 1985 में यूनेस्को धरोहर में शामिल किया गया। उसके बाद ज़्यादा पूछा जाता है तो वो आपके अमूर्त धरोहर से पूछा जा सकता है। करंट का है कि नवीनतम अमूर्त धरोहर यूनेस्को में कौन सी शामिल हुई है, तो वो है दुर्गा पूजा। ये अलग हटके क्वेश्चन है, आप इन्हें नोट कर लीजिए। दुर्गा पूजा जिसे अभी अभी रिसेंटली यूनेस्को में शामिल किया गया है और अमूर्त धरोहर है। वहीं और क्वेश्चन पूछे तो कोणार्क सूर्य मंदिर उन्नीस सौ चौरासी में शामिल किया गया और रानी की वाव गुजरात में ही 2014 में शामिल हुई। आप इन सबको नोट कर लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे देखिए क्या कह रहा है, संगीत का जनक किस वेद को कहा गया है? तो मैं आपको डिटेल से एक्सप्लेन करूंगा। संगीत का जनक ये आपके सामवेद को कहा गया है, पहले तो आप इतना नोट कर दीजिए। उसके बाद एक वेद से क्वेश्चन आता है कि कौन सा वेद वेद त्रय में शामिल नहीं है, तो आपके अथर्ववेद वेद त्रय में शामिल नहीं है, सामवेद, ऋग्वेद और यजुर्वेद तीनों शामिल है। जादू टोनों का ग्रंथ किसे कहा जाता है? तो अथर्ववेद को जादू टोनों का वेद कहा जाता है। सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो आपको करना है ऋग्वेद। यानी कि ये चार पांच क्वेश्चन है जो वेदों से बार बार पूछे जाते हैं, तो आप इन चारों पांचों को नोट कर लीजिए। सामवेद को संगीत का जनक, अथर्ववेद को जादू टोना का वेद, और ये तो यूपीपीसीएल टीजी टू में लास्ट बार 2021 में पूछा गया प्रश्न है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। और वेद त्रयी में अथर्ववेद शामिल नहीं है और ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। आगे चलिए मैं आपको और एक्सप्लेन कर देता हूँ क्वेश्चन को। देखिए इक्ता प्रणाली की शुरुआत किसने की? तो इक्ता प्रणाली का जब भी क्वेश्चन आए तो आपको इल्तुतमिश की तरफ जाना है। इल्तुतमिश के बारे में बता दूं, गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक इल्तुतमिश है। वैसे तो गुलाम वंश, गुलाम वंश है ना, ये लीजिए, गुलाम वंश, इल्बरी वंश, यामिनी वंश, तीनों एक ही वंश के नाम है। इनका संस्थापन है कुतुबुद्दीन ऐबक। जब आपसे क्वेश्चन पूछे तो ये करना है, लेकिन वास्तविक संस्थापक पूछे तो वो इल्तुतमिश है। और इल्तुतमिश ने इक्ता प्रणाली शुरू की, यानी कि जो कुलीन वर्ग के लोग थे, यानी कि जो बड़े संप्रदाय के अपने लेवल के वर्ग लोग थे, उनको इसने लोगों पर राज करना सिखाया या फिर अपने राज्य में शासन करवा करना सिखाया। और क्या पूछा जा सकता है, हरिसेन से रिलेटेड आप नोट कर लीजिए। हरिसेन प्रयाग प्रशस्ति के लेखक है और प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त की, समुद्रगुप्त के जीवन काल से रिलेटेड बातें बताई गई है या समुद्रगुप्त की बातें इला प्रयाग प्रशस्ति में मिलती है और इसके लेखक है हरिसेन। समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा जाता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। औरंगजेब से रिलेटेड एक क्वेश्चन और नोट कर लीजिए। बीबी का जो मकबरा है, बीबी का मकबरा जिसे हम ताजमहल की भद्दी नकल कहते हैं, बीबी का मकबरा ताजमहल की भद्दी नकल उसे औरंगजेब ने बनाया। तो ये चार पांच क्वेश्चन आप नोट जरूर कर लीजिए। भारत का पहला शहर, भारत का पहला शहर कौन सा है जो यूनेस्को में शामिल है? तो ये क्वेश्चन आपको बार बार पूछा जा सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला शहर यदि आपसे पूछे तो अहमदाबाद करना है, लेकिन जयपुर भी यूनेस्को में शामिल है और 2019 में इसे शामिल किया गया। जयपुर शहर राजस्थान का है, सब जानते हैं ना, वो आपके यूनेस्को में शामिल है। ये दूसरा शहर है, जयपुर दूसरा शहर है, अहमदाबाद फर्स्ट शहर है जो यूनेस्को में शामिल है और ये 2017 में शामिल किया गया। तो अहमदाबाद 2017 में, जयपुर 2019 में। कोणार्क सूर्य मंदिर की बात आई तो मैंने इससे रिलेटेड आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन प्रोवाइड करवा रखे हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन अभी अभी मैं आपको बता दूं, कोणार्क सूर्य मंदिर उन्नीस सौ चौरासी में विश्व यूनेस्को धरोहर में शामिल किया गया है और खजुराहो जो एमपी में है उन्नीस सौ छियासी में यूनेस्को में शामिल किया गया है। खजुराहो के मंदिर किस शैली में बने हुए हैं, ऐसा यूपीपीसीएल क्वेश्चन पूछता है और शायद प्रीवियस पेपर में पूछा गया है। तो खजुराहो के मंदिर पंचायतन शैली में बने हुए हैं, पंचायतन शैली आप नोट कर लीजिए, पंचायतन शैली में खजुराहो के मंदिर बने हुए हैं। चलिए आगे बढ़ाते हैं क्वेश्चन को। भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा था, यानी कि ऐसा कौन सा राज्य है जो भाषा के आधार पर बना? तो यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। पहले तो मैं आपको बता दूं, सातवां संविधान संशोधन, सातवां संविधान संशोधन 1956 में हुआ और इसमें राज्य पुनर्गठन आयोग यानी कि फजल अली कमीशन की स्थापना हुई, राज्य पुनर्गठन आयोग। और उसी के अकॉर्डिंग आंध्र प्रदेश को उन्नीस सौ तिरपन में भाषाई आधार पर पहला राज्य बनाया गया, तो ये नोट कर लीजिए आप। उसके बाद गोवा का पूछा जाता है तो गोवा राज्य कब बना ये भी आप नोट कर लीजिए। गोवा को कब राज्य का दर्जा दिया गया, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। तो 1961 है, 1961 में गोवा को भारत में विलय करवाया गया। 1961 में भारत में विलय हुआ और राज्य कब बना ये भी नोट कर लीजिए, तो उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा राज्य बना। गोवा से पुर्तगालियों को सबसे आखिर में भारत से हटाया था और गोवा सबसे लास्ट में मुक्त हुआ और भारत में विलय हुआ। और क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तेलंगाना कब बना? तो 2 जून 2014, अभी रिसेंटली की बात है, जब हम स्कूलों में थे तो 2 जून 2014 को तेलंगाना राज्य बना। उसके बाद क्या पूछा जाता है, आपकी लद्दाख हो गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख यूटी कब बने, है ना, अभी रिसेंटली 2020 की न्यूज होगी शायद, तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपके कमेंट को देख लूँगा।
जम्मू कश्मीर और लद्दाख आपके 31 अक्टूबर 2019 को, 31 अक्टूबर 2019 को यूटी बने, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बने। तो ये क्वेश्चन बहुत है, इतने नोट कर लीजिए आप। एक और करवा देता हूँ क्योंकि ज़्यादा क्वेश्चन करवा नहीं पाते हैं, टाइम भी कम होता है। सिंधी भाषा को कब किस को किस संविधान संशोधन से संवैधानिक भाषा का दर्जा मिला? तो संवैधानिक भाषाएं कितनी हैं, पहले तो मैं आपसे यही पूछना चाहूँगा। तो आप कहेंगे 22 संवैधानिक भाषाएं हैं। हमारी राजस्थानी यानी कि जिसे हम मारवाड़ी बोलते हैं, ये आपकी संवैधानिक भाषा के रूप में शामिल नहीं है। 21वां संविधान संशोधन है जिसमें आपके 8 अनुसूचियां हैं और उसमें मूल संविधान में 14 भाषाएं थी, लेकिन 15वीं भाषा आपकी सिंधी को जोड़ा गया। यानी कि सिंधी कौन सी भाषा है, तो आप कहेंगे 15वीं भाषा। 21वें संविधान संशोधन के अकॉर्डिंग जोड़ा गया और 15वीं भाषा है। तो इतने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप नोट कर लीजिए। 8वीं अनुसूची में जोड़ी गई है, 15वीं भाषा है सिंधी, जिसे 21वें संविधान संशोधन से जोड़ा गया। और
यदि हो सके तो शेयर भी जरूर करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए रेगुलरली इसी प्रकार की वीडियोज प्रोवाइड करवाते हैं। क्वेश्चन कह रहा है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो जरूर कमेंट कीजिए यदि आपको आंसर पता है तो। और केवल आंसर नहीं बताई जाएंगी, आपको वो भी लिखवाया जाएगा जो इम्पोर्टेंट है, यानी कि चारों ऑप्शन को हम एक्सप्लेन भी करेंगे। आप अपना कमेंट कीजिए आपको क्या लग रहा है इसका आंसर। वैसे तो आंसर आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, आप सभी ने सही किया होगा। दुधवा राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ है? तो आप कहेंगे उत्तर प्रदेश में। अब चलिए मैं आपको ऑप्शन बता दूं, क्या पता आपकी ऑप्शन से आंसर आ जाए। तो असम में जो आपको है वो नोट कर लेना है, मानस अभ्यारण्य, और दूसरा है आपको काजीरंगा। दो अभ्यारण्य इंपॉर्टेंट है जो क्वेश्चन में आपको देखने को मिलते हैं। उड़ीसा में है क्या, असम में? तो असम में आपको नोट कर लेने कौन कौन से हैं। एक तो है मानस अभ्यारण्य असम में और दूसरा है काजीरंगा। दोनों ही क्वेश्चन में पूछे गए हैं। तो क्या नोट करेंगे आप? मानस राष्ट्रीय उद्यान असम में और एक है आपके काजीरंगा। तो नोट कर लिया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन यानी कि ऑप्शन की तरफ एक्सप्लेन कर देते हैं। उत्तराखंड में सबसे इम्पोर्टेंट है और ये क्वेश्चन आपको दो नामों से पूछा जा सकता है, जिसे आप कहते हैं जिम कार्बेट। जिम कार्बेट कहते हैं ना, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान अभियान या उद्यान, उसका अभी नाम कर दिया गया है रामगंगा। तो आप नोट कर लीजिए, रामगंगा नाम से यदि पूछे तो भी जिम कार्बेट का पूछ रहा है और आपको उत्तराखंड ऑप्शन करना है। गुजरात का सबको याद है, गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में ही, और उत्तर प्रदेश में सबने नोट कर लिया दुधवा राष्ट्रीय अभ्यारण्य। चलिए आगे करते हैं क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन वही पूछा है जो हमने अभी एक्सप्लेन किया था। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो अभी अभी हम पढ़कर आए हैं, ऑप्शन की तरफ जाएंगे सी गुजरात में। असम में मैंने आपको नोट करवा दिया, याद कर सकते हैं आप मानस और काजीरंगा, मानस और काजीरंगा। और दूसरा है उत्तराखंड में, जो अभी हमने कहा रामगंगा या फिर रामगंगा लिख लीजिए क्योंकि नया नाम इसका ये है, पहले जिम कार्बेट था। उत्तर प्रदेश में अभी आप पढ़कर आए दुधवा राष्ट्रीय उद्यान। और वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान आपके कहाँ हैं? तो आप कहेंगे बिहार में। इससे पहले हम आपको सफलता मंत्र की वॉल्यूम टू से अवगत करवा देते हैं। नॉन टेक की 500 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप की क्वेश्चनों की एक पुस्तक निकाली है, सफलता मंत्र वॉल्यूम टू। पहले पार्ट में हमने 250 क्वेश्चन शामिल किए थे और इसमें 500 जो UPPCL TG two, UPRVNL TG two, DMRC, DRDO, ISRO सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 500 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है नॉन टेक की, तो आप टेलीग्राम पर मैसेज करके इसे ले सकते हैं। पीडीएफ फाइल है, आपको मिल जाएगी, आप टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तीन पुस्तक बनाई है, जिस पहली में 250 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, दूसरी में 500 प्लस है और तीसरी पुस्तक दोनों को मिलाकर बनाई है, 700 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों की पुस्तक है। आप लेना चाहिए तो ई बुक डाउनलोड कर लीजिए, आप कहीं भी प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। आगे जो आपके सामने क्वेश्चन है वो कह रहा है जिम कार्बेट, तो अभी अभी किया है, ऑप्शन पड़े हैं ना, उसी से आया है। जिम कार्बेट की जगह यदि आपको रामगंगा दे तो भी आप कर सकते हैं, तो वो आपका उत्तराखंड में है। असम में कौन सा है? बार बार ऑप्शन ये है ताकि आपको याद हो जाए, एक बार से याद न हो तो मानस और काजीरंगा आपकी असम में है। उत्तराखंड में अभी आपने पढ़ा रामगंगा या फिर जिम कार्बेट। और आगे कौन सा है? गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात में। और उत्तर प्रदेश में कौन सा है? तो आप कहेंगे दुधवा राष्ट्रीय अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान। काजीरंगा पूछ लिया है, काजीरंगा बताइए, असम की तरफ जाएंगे ना, असम वाला ऑप्शन कौन सा है? तो आप कहेंगे असम में है काजीरंगा। और ऑप्शन एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। आधुनिक भारत का जो क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है, इतिहास का क्वेश्चन है, कह रहा है कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की स्थापना या अध्यक्षता किसने की। यह मिसप्रिंट हो रखा है, आपको करना है अध्यक्षता किसने की, यानी कि प्रथम जो अधिवेशन हुआ उसकी अध्यक्षता किसने की। तो मैं आपको बता देता हूँ, चारों ऑप्शन को एक्सप्लेन कर देते हैं, लेकिन चारों एक्सप्लेन करने लायक नहीं है, आप देख सकते हैं। जो इंपॉर्टेंट है उन्हें एक्सप्लेन कर देते हैं जिनके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं। ए ओ ह्यूम ने कांग्रेस की स्थापना की अठारह में, ए ओ व्योम। और जो आगे है व्योमेश चंद्र बनर्जी, इनका पूरा नाम था, इन्होंने 25 दिसंबर अठारह को कलकत्ता के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय में कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की। तो ऑप्शन नंबर ए की तरफ जाएंगे, व्योमेश चंद्र बनर्जी ने प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की 25 दिसंबर दो हजार अठारह सौ पिचासी और कलकत्ता के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विद्यालय, ये पूरा नाम है इसका, जहां अध्यक्षता हुई। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है आठवां जो कह रहा है प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन से? तो आप इजीली याद कर सकते हैं कौन थे, सबको पता है प्रार्थना समाज। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और डीआरडीओ यूपीपीसीएल में आ सकता है, याद कर लीजिए। आत्माराम पांडुरंग ने प्रार्थना समाज की संस्थापना की, उनके संस्थापक है। ज्योतिबा फुले के बारे में आप बताइए, राजा राम मोहन राय के बारे में बताइए, तो इन्होंने क्या किया था? सती प्रथा 1828 में सती प्रथा पर रोक लगाई या फिर सती प्रथा के अंत के लिए इन्होंने प्रयास किए। बाल गंगाधर तिलक की पुस्तक का नाम बताइए, गीता रहस्य। गीता रहस्य। कमेंट कीजिए, फिर हम आपके एक्सप्लेन करते हैं। आप कमेंट कर दीजिए ज्योतिबा फुले के बारे में बताइए क्या है ज्योतिबा फुले। सत्य शोधक समाज की संस्थापना किसने की? यदि ये आपसे पूछे तो आपको करना है ज्योतिबा फुले, फुले सत्य शोधक समाज। सत्य शोधक समाज सबको याद है। और यदि हम एक और क्वेश्चन आपको बताएं तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है कि भारतीय उपद्रव का नेता किसे कहा जाता है या भारतीय उपद्रव का जनक किसे कहा जाता है, भारतीय उपद्रव का पिता किसे कहा जाता है। तीन लैंग्वेज में क्वेश्चन आता है, आंसर एक ही है और क्वेश्चन की लैंग्वेज अलग है। तो भारतीय उपद्रव का पिता जब भी पूछे आपको ऑप्शन नंबर डी की तरफ जाना है, बाल गंगाधर तिलक। यहाँ आपकी आत्मा रंग, आत्माराम पांडुरंग सही आंसर है। चलिए आगे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? तो सबको याद है आर्य समाज, दयानंद सरस्वती। इन्होंने ना-, नारा क्या दिया? वेदों की ओर लौटो। वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो आपको याद होना चाहिए दयानंद सरस्वती, या आर्य समाज के संस्थापक दयानंद सरस्वती। ज्योतिबा फुले मैंने अभी अभी आपको बताया, सत्य शोधक समाज और गुलामगिरी पुस्तक भी ज्योतिबा फुले की है। राजा राम मोहन राय सती प्रथा के अंत के लिए ब्रह्म समाज और बाल गंगाधर तिलक पुस्तक है गीता रहस्य गंगाधर तिलक की। और इन्होंने जो किया वो भी मैंने आपको बताया, भारतीय उपद्रव के पिता इन्हें कहा जाता है। केसरी व म-, मराठा पत्रिका भी बाल गंगाधर तिलक की है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ सही आंसर है। आपको चार या पांच नए क्वेश्चन सीखने को यहाँ जरूर मिले होंगे।
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, कह रहा है ओजोन परत को मापने की इकाई कौन सी है? तो ओजोन परत सबको याद होनी चाहिए। चलिए हम एक्सप्लेन से इसका आंसर लाते हैं, यानी कि ऑप्शन से। एम्पियर किसकी है? आप कहेंगे विद्युत धारा की, विद्युत धारा की एम्पियर है और एम्पियर को ए से दर्शाते हैं, है ना। हर्ट्ज किसकी है? तो आप कहेंगे ये है आपके फ्रिक्वेंसी की, यानी कि आवृत्ति की, आवृत्ति की फ्रिक्वेंसी है। आवृत्ति की एक और बताइए तो आप कहेंगे साइकिल पर सेकंड, यानी कि चक्र प्रति सेकंड। डोप्शन किसकी है? तो आप कहेंगे ओजोन परत की, और ओजोन को ओ थ्री से दर्शाया जाता है। ये भी आपको पूछा जा सकता है कि ओजोन में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं, तो आपको बताना है तीन, है ना। तो क्वेश्चन ऐसे आ सकता है। और वोल्ट किसकी है? तो वोल्ट ईएमएफ की है, विद्युत वाहक बल जिसे कहते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस की है, यानी कि विभवांतर की है, तो ये इसकी वोल्ट होती है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। डोप्शन है ओजोन की, ओ थ्री इसका परमाणु होता है। तो ओजोन परत को मापने की इकाई है डोप्शन। अगला जो क्वेश्चन है वो कह रहा है वुल्लर झील और डल झील कहाँ स्थित है? तो चलिए मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। वुल्लर झील और डल झील है आपकी जम्मू कश्मीर में, याद कर लीजिए, वुल्लर झील और डल झील जम्मू कश्मीर में। एक और क्वेश्चन पूछा जाता है वो मणिपुर से है, लोकटक झील कहाँ स्थित है? तो लोकटक झील है आपकी मणिपुर में। अब लोकटक झील में एक और है, यहाँ संगाई पाया जाता है, संगाई हिरन है वो पाया जाता है लोकटक झील पर। और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान वो भी यही है, उसका नाम बताइए, मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन किया है। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो आप क्या कहेंगे, आंसर कीजिए, मैं आपका कमेंट पढ़ रहा हूँ। मैंने आपको पहले भी एक्सप्लेन करवाया है, वैसे तो इसका आंसर बताया है कि कौन सा है। काबुल लामजाऊ राष्ट्रीय उद्यान या नेशनल पार्क है, वो लोकटक मणिपुर में स्थित है, लोकटक झील पर, और विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय अभ्यारण्य है।
हमने डीआरडीओ और यूपीपीसीएल टीजी2 के लिए नॉन टेक की ई बुक पब्लिश की है। यदि आप लेना चाहते हैं तो आपको लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से ले सकते हैं, जिसमें ढाई सौ प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन और सात साढ़े सात सौ प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो डीआरडीओ वाली प्लेलिस्ट में भी ज़रूर विजिट करें, वहाँ हम आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड करवाते रहते हैं। नेक्स्ट जो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है वो कह रहा है।
किरण के पास पचास रुपये हैं तथा सौ रुपये की कुल पिचासी नोट है, यानी कि पचास और सौ रुपये की पिचासी नोट है। यदि उसके पास कुल पाँच हज़ार रुपये हैं तो पचास रुपये के नोटों की संख्या ज्ञात कीजिए। जब भी इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आई तो आपको ऑप्शन के थ्रू इसका आंसर करना है चाहिए। ये मैं आपको एक सजेशन देना चाहूँगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किरण है, उसके पास पचास रुपये के भी नोट हैं और सौ रुपये के भी नोट है। आप पता नहीं कितने नोट है, एन इंटू एन कर दीजिए और टोटल उसके पास जो रुपए हैं वो पाँच हज़ार है, है ना। तो इसे हम कैसे करेंगे, मैं इसे आपको एक्सप्लेन करना चाहूँगा ऑप्शन के थ्रू। ऑप्शन से करेंगे तो जल्दी होगा और टाइम की भी बचत होगी। किस प्रकार से बताता हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि पचास रुपये की, तो देखिए पचास रुपये के मान लेते हैं, आपको आंसर में क्या ज्ञात करना है, पचास रुपये के नोटों की संख्या। तो मान लीजिए पचास रुपये के तीस नोट है, तो क्या होगा, पचास रुपये की तीस नोट है, यानी कि उसके रुपये कितने हो जाएंगे, तो आप कहेंगे पंद्रह सौ रुपये हो जाएंगे। टोटल उसके पास पिचासी नोट है, यानी कि तीस तो हो गई पचास की, अब जो आपके बचे हैं पिचपन, वो नोट होने चाहिए उसके सौ के, तो सौ के पिचपन होंगे, यानी कि पिचपन सौ रुपये कितने हो गए, दोनों को ऐड करेंगे तो हम कहेंगे रुपये हो गए सात हज़ार, लेकिन उसके पास तो टोटल कितने हैं, पाँच हज़ार रुपये हैं, यानी कि तीस वाला आंसर नहीं होगा, है ना। इजीली इस प्रकार से कर सकते हैं ना, समझ रहे हो ना किस प्रकार से मैं आपको कह रहा हूँ। आगे मान लेते हैं उसके पास पचास रुपये के पचास नोट है, तो पचास रुपये के पचास नोट होंगे, यानी कि उसके पास कितने रुपए हो जाएंगे, पच्चीस सौ रुपये। यदि पचास नोट ये वाले हैं तो टोटल पिचासी में से पैंतीस नोट वो वाले होंगे, यानी कि सौ के पैंतीस होंगे, तो पैंतीस सौ रुपये। पैंतीस सौ और पच्चीस सौ कितने होते हैं, आप कहेंगे छः हज़ार, तो लेकिन उसके पास तो टोटल पाँच हज़ार रुपये ही है, यानी कि ये भी आंसर नहीं होगा। तो चलिए नेक्स्ट क्या कह रहा है ऑप्शन वाला, उसे देख लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है सत्तर नोट, यानी कि पचास के सत्तर नोट है, तो आप कहेंगे कितने हो गए, पैंतीस सौ रुपये। सत्तर ये हो गई तो वो कितने बचे, पंद्रह नोट, और पंद्रह इंटू सौ सौ के हैं, यानी कि पंद्रह सौ रुपये। यानी कि अब आपका कह रहा है दोनों को ऐड करेंगे तो पाँच हज़ार बन रहा है, यानी कि राइट आंसर कौन सा होगा, तो आप कहेंगे option number C. Option number D को देखने की आवश्यकता ही नहीं है, लेकिन आप चाहें तो देख सकते हैं। अभी आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रहेगा। यदि एक्सप्लेन करने का तरीका पसंद आया है ना तो लाइक वाला बटन दबा दीजिए, हमें मोटिवेशन मिलता है, हम आपके लिए रेगुलर वीडियोज प्रोवाइड करवाते हैं। यदि हम चालीस से करेंगे तो भी नहीं होगा, क्योंकि पचास से जब नहीं हुआ तो चालीस से कैसे हो जाएगा नोटों की संख्या, यानी कि पचास के नोट की संख्या ज़्यादा होगी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। स्क्रीन पर एक रीजनिंग का क्वेश्चन, क्वेश्चन कह रहा है नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताइए। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे पढ़ लीजिए। कह रहा है रोगी, डॉक्टर और मनुष्य। तो आपको पता है मनुष्य क्या होता है, वही रोगी होता है और वही डॉक्टर होता है, यानी कि मनुष्य दो भागों में बंटा है, आधे डॉक्टर है आधे क्या है रोगी है। तो मान लीजिए ये मनुष्य का सर्किल है, जब भी आए तो उनके शब्दों को देखना है और देखता है किससे संबंधित है, कैटेगरी देखनी है। मनुष्य ही डॉक्टर होते हैं और मनुष्य ही रोगी होते हैं, तो इस प्रकार से बनेगा, आप इजीली कर पाएंगे। आपको शब्द देखना है और देखना है कि एक दूसरे से कैसे संबंधित है। तो कह रहा है मनुष्य, ये मनुष्य का सर्किल बन गया। अब डॉक्टर, डॉक्टर कोई जानवर थोड़ी ना होगा, होगा तो मनुष्य ही ना, यानी कि मनुष्य के अंदर आएगा। और आधे डॉक्टर होंगे आधे रोगी होंगे। तो इस प्रकार से आप इजीली कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। और वेन आर या फिर वेन डायग्राम का क्वेश्चन आपके DRDO एग्जाम में देखने को मिल सकता है, क्योंकि एस टी ए बी के हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन या तीन क्वेश्चन पूछे गए थे। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, भारत का नेपोलियन किसे कहते हैं आप, तो ये सबको पता है। और ऐसे क्वेश्चन डीआरडीओ भी देता है जो सबको इजीली पता होते हैं। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो अशोक, चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त और विक्रमादित्य ऑप्शन दे रखे हैं। अशोक के बारे में आप जितना जानते हैं उतना लिखिए, पढ़ने की कोशिश करेंगे। ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि असम के जो अशोक के जो लिखित अभिलेख है ना, उनको पहली बार पढ़ने में किसने सफलता हासिल की, तो जेम्स, उनका नाम है जेम्स, जेम्स प्रिंसेप, ये नाम आता है प्रिंसेप। इन्होंने अशोक की पहली बार अभिलेखों को पढ़ने में सफलता हासिल की। अशोक की एक पुत्र महेंद्र और दूसरी पुत्री थी संघमित्रा, और महेंद्र बोधि वृक्ष लेकर श्रीलंका गए थे और वहां बौद्ध धर्म का प्रचार किया था। यदि ऐसा क्वेश्चन पूछे कि बौद्ध धर्म का श्रीलंका में प्रसार या प्रचार प्रसार किसने किया, तो अशोक के पुत्र महेंद्र ने, और वह बोधि वृक्ष लेकर गए थे। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सा वृक्ष तो बोधि वृक्ष लेकर गए थे। जितना पढ़ सकते हैं अशोक के बारे में तो खैर जितना पढ़ा जाए उतना कम है, तो आप ये जरूर याद रख लीजिए। चंद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, तो समुद्रगुप्त इसका राइट आंसर है, जिन्हें भारत का नेपोलियन कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट है कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो समुद्रगुप्त। अब समुद्रगुप्त के बारे में यह कहा जाता है कि ये इन्होंने ये कभी युद्ध नहीं हारे थे। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि ऐसा कौन सा शासक है जो कभी युद्ध नहीं हारा था, अपने इतिहास का एक भी युद्ध समुद्रगुप्त नहीं हारा था, यानी कि महान योद्धा था। संगीत यानी कि अच्छा गायक भी था, संगीत प्रेमी था। ये क्वेश्चन आते हैं कि संगीत प्रेमी निम्न में से कौन था, विष्णु का भक्त था, ये क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ। और समुद्रगुप्त के बारे में एक खास बात है कि ये कभी युद्ध नहीं आ रहा था, इस प्रकार का क्वेश्चन जरूर छप सकता है। समुद्रगुप्त के दो ही क्वेश्चन है कि समुद्रगुप्त कभी युद्ध नहीं हारा था और भारत का नेपोलियन इसे कहा जाता है। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है, ओजोन परत को मापने की इकाई। तो my dear ऐसा क्वेश्चन जरूर आएगा, और यदि ये क्वेश्चन नहीं आया ना तो एक और मैं बता रहा हूं इसी से रिलेटेड वो भी छप सकता है। क्वेश्चन है ओजोन परत, है ना। तो ओजोन परत क्या है? ये है ओ थ्री, ओ थ्री। ये पूछा जाता है क्वेश्चन एग्जाम में कि ओजोन में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं, तो तीन परमाणु होते हैं। ये क्वेश्चन आपको याद कर लेना है। ओजोन परत को मापने की इकाई डॉप्सन है, ऑप्शन नंबर सी जैसा कि आपको दे रखा है। तो ये दो क्वेश्चन याद कर लीजिए। यदि इनमें से कोई और क्वेश्चन आए तो वो भी एक्सप्लेन करे क्या, चलिए कर देते हैं। जब एम्पियर आए ना तो ये होती है विद्युत धारा की, और इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को तो बताने की आवश्यकता ही नहीं है, उनके तो इजी है। हर्ट्ज है फ्रिक्वेंसी की, जिन्हें आप कहते हैं आवृत्ति, है ना, आवृत्ति। और वोल्ट किसकी है, तो वोल्ट है ईएमएफ की, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की, पोटेंशियल डिफरेंस की, पीडी की, और वोल्ट की, यानी कि वोल्ट है विद्युत वाहक बल, पोटेंशियल डिफरेंस, इस प्रकार से आप वोल्ट करते हैं, है ना। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और कह रहा है कि बंगाल विभाजन कब हुआ। तो ये क्वेश्चन my dear छप सकता है, क्योंकि अभी अभी जो क्वेश्चन आया था एस टी ए बी के, वह स्वदेशी आंदोलन से रिलेटेड था कि महात्मा गांधी किस आंदोलन में शामिल नहीं थे, ऐसा क्वेश्चन शायद था। मैंने एस टी ए बी के जो तीन दिन एग्जाम हुए थे उनके तीन वीडियोज अपलोड कर रखे हैं। आप D R D O previous year paper की प्लेलिस्ट में जाइए या डी आर डी ओ पेपर्स की प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आपको मिल जाएगा। सारे क्वेश्चन देख लीजिए, उनमें से तो कोई रिपीट होए तो हमें क्या सही करना है, तो आप उनको भी ज़रूर देखें। बंगाल विभाजन कब हुआ तो मैं आपको बता देता हूँ, बंग भंग हम कहते हैं 1905 में हुआ। इजी याद कर लीजिए, बंग भंग 1905 में। 1907 में हुआ था स्वदेशी आंदोलन। और स्वदेशी आंदोलन की क्या खासियत थी बताऊं, इसमें विदेशी कपड़ों की होली जलाई गई थी। और दूसरा, महात्मा गांधी इस आंदोलन में शामिल नहीं थे। क्यों नहीं थे? क्योंकि महात्मा गांधी 9 जनवरी 1915 को 1915 को दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसलिए वो इसमें शामिल नहीं थे। कारण पता चला, 1915 में तो दक्षिण अफ्रीका से आए थे, तो 1907 में कैसे शामिल हो सकते थे, आप भी जानते हैं। और 9 जनवरी को आए थे, इसलिए 9 जनवरी को कौन सा दिवस मनाते हैं?
प्रवासी भारतीय दिवस। याद कर लीजिए my dear, ये क्वेश्चन पूछा गया था। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाते हैं? तो 9 जनवरी को, क्योंकि 9 जनवरी दो उन्नीस सौ पंद्रह को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? क्वेश्चन बताने की आवश्यकता ही नहीं है, सबको याद है। 22 मई जैव विविधता दिवस। आप कमेंट के बता, कमेंट करके बताइए 22 मार्च को क्या मनाते हैं, और 21 जून को पता है योग दिवस। योग दिवस, और इस बार योग दिवस की थीम क्या थी? तो योगा फॉर ह्यूमैनिटी या इम्यूनिटी, इस प्रकार की थीम थी 2022 के योग दिवस की। 22 अप्रैल, 22 मार्च क्या मनाते हैं वो आप कमेंट करके बताएंगे। राष्ट्रीय उद्यान से एक क्वेश्चन जरूर छपेगा, तो याद कर लीजिए my dear, important चार आपके सामने लिखे हुए हैं। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो जब भी गिर आए, ग से गिर, तो गुजरात की तरफ आपको जाना है। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर है। असम में पूछा जाता है तो असम का है काजीरंगा और मानस। काजीरंगा और मानस दो आपको इंपॉर्टेंट छप सकते हैं, आपको यही याद करने हैं। काजीरंगा और मानस कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में पूछा जाता है दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, और उत्तराखंड में है जिम कार्बेट, है ना। तो ये याद कर लीजिए। जिम कार्बेट का अभी नाम, नया नाम क्या रखा है, कमेंट कीजिए। रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान जिम कार्बेट का नया नाम है। तो ये आपके my dear छप सकता है, यानी कि याद कर लीजिए। यदि आपको जिम कार्बेट के नाम से न पूछकर रामगंगा नाम से पूछे तो भी आपको कौन सा करना है, तो आप करेंगे अपने उत्तराखंड में जिम कार्बेट या फिर Ramganga national park. Next question आपकी स्क्रीन पर दे रखा है, वर्तमान में राष्ट्रपति के मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो सबको पता है राष्ट्रपति कौन है, सब कमेंट करेंगे द्रौपदी मुर्मू। क्या हुआ, थोड़ा बड़ा हो गया क्या? कोई नहीं, छोटा कर लेते हैं कलर का साइज। राष्ट्रपति है द्रौपदी मुर्मू, है ना, और उनके मुख्य सचिव किन्हें नियुक्त किया गया है तो वो बताइए आप। राजेश वर्मा, इसका राइट आंसर है राजेश वर्मा, जिन्हें द्रौपदी मुर्मू का यानी कि राष्ट्रपति जी का सचिव नियुक्त किया गया है। एन वी रमन्ना क्या है? तो एन वी रमन्ना अड़चासवें नंबर के, 48 नंबर की मुख्य चीफ जस्टिस है, यानी कि चीफ जस्टिस है। और यू यू ललित उनपचासवें नंबर के हैं, जो डीआरडीओ ने अभी क्वेश्चन पूछा था, 49 नंबर की कौन है आपकी चीफ जस्टिस, तो यू यू ललित है। और समीत कामत आपके डीआरडीओ के हेड है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है क्योंकि डीआरडीओ के पहले थे सतीश रेड्डी और अभी चेंज होके 2022 में हो गए हैं समीर कामत।
तो my dear, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस प्रकार के क्वेश्चन आपको DRDO exam में देखने को मिल सकते हैं।
पांच लड़कियां दक्षिण की ओर मुंह करके बैठी है। तो यदि इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए दक्षिण उत्तर, तो पहले तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा ये वाला आप बना लीजिए। तो, तो चलिए देखिए इस प्रकार से आपको बनाना है। ये देखो, ये आपको बना लेना है। ऊपर लिखना है उत्तर दिशा, नीचे लिखना है आपको दक्षिण दिशा, पश्चिम दिशा और ये है आपकी पूर्व दिशा। चार दिशाएं आपको ज्ञान होना चाहिए। अब कह रही पांच लड़कियां दक्षिण की ओर मुंह करके बैठी है, ये रही लाइन। अब दक्षिण की ओर है तो ऐसे मुंह करके इसने बैठा दिया। पांच लड़कियां बैठा दीजिए, तीन चार, तीर यानी कि मुंह है ना, पांच लड़कियां मैंने यहाँ बिठा दी। अब देखिए क्या कह रहा है कि P Q R, P Q है ना, पी क्यू तथा आर के बीच में है, तो क्यू और आर के बीच में पी बना दीजिए। यहाँ हम बनाते हैं कि या तो यहाँ क्यू होगा और आर होगा, दोनों के बीच में कौन है, पी। या फिर ऐसा हो सकता है इधर आर है इधर पी है, बीच में तो पी है क्योंकि ये कह रहा है पी क्यू और आर के बीच है, और यहाँ मान लेते हैं क्यू है। दोनों कंडीशन में पी बीच में है, ऐसा इसने कहा है। जबकि क्यू है ना एस के बाएं है, तो बाएं का मतलब होता है आपके लेफ्ट। तो जब आप देखेंगे दक्षिण की ओर इधर मुंह करके जो बैठा है उसका बायां किधर होगा, आपके जस्ट ऑपोजिट। आपका लेफ्ट इधर है तो इसका लेफ्ट क्या हो जाएगा, इधर हो जाएगा, यानी कि यहाँ बैठा है। कौन बैठा है, क्यू एस के। क्यू है ना ये, ये एस के लेफ्ट साइड है। तो यहाँ तो देखिए आप क्यू पी के लेफ्ट साइड है, यानी कि ये कंडीशन नहीं होगी, ये वाली कंडीशन है कि क्यू है ना एस के लेफ्ट है, तो एस का लेफ्ट इधर क्यू बैठा है और पी है ना क्यू और आर के बीच में बैठा है। पहली वाली कंडीशन सही है। आगे देखते हैं क्या कहते हैं। एस और टी छोरों पर है, यहाँ आपको क्लियरली दिखाई दे रहा होगा, फिर मैं एक बार हटा दूंगा तो भी आप देख लीजिए। एस है ना, एस और टी दोनों छोरों पर है, यानी कि लास्ट वाली एक एस इधर बैठा है तो टी इधर बैठा है। तो बताइए ठीक बीच में कौन है, तो मान लेते हैं यहाँ एस है और यहाँ आपकी टी है, हो गया ना, एस और टी, एस इधर है और टी आपके इधर हो जाएगा। क्यू कहा है एस के लेफ्ट में बैठा है तो क्यू बिठा देते हैं। फिर कहा है पी बैठा है क्यू और आर के बीच में, तो ये वाली कंडीशन आपकी है। देखिए क्या है, एस और टी आपके छोरों पर बैठे हैं, बिल्कुल राइट बात है। क्यू है ना एस के लेफ्ट में बैठा है, हाँ बिल्कुल बैठा है। क्यू और आर के बीच में पी बैठा है, हाँ बिल्कुल बैठा है। तो अब कह रहा है ठीक बीच में कौन है, तो देखिए दो इधर छोड़ देते हैं, एक बार कलर चेंज करूंगा आपको क्लियरली दिखाई दे जाए। ये देखिए कह रहा है, ये देखिए दो इधर छोड़ देते हैं, दो इधर छोड़ देते हैं, तो बीच में कौन है, आप कहेंगे पी है। I hope आप समझ गए होंगे जैसा मैंने एक्सप्लेन किया है, है ना।
और नहीं तो इस क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए और खुद ही एक्सप्लेन कर लीजिए, अपने आप समझ लीजिए, और मैंने आपको अच्छे से बताया है, है ना। तो ये लीजिए पी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अब क्वेश्चन अच्छे से देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेना चाहिए तो ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ाता हूँ, वीडियो को पॉज कर लीजिए स्क्रीनशॉट के लिए। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, उपयुक्त चित्र में कितने वर्ग हैं? तो वर्ग my dear होते हैं स्क्वायर, है ना, आप सभी को पता है स्क्वायर होते हैं, जिसकी चारों भुजाएं बराबर होती है, स्क्वायर कहते हैं उसे। तो स्क्वायर में क्या कह रहा है कि इस डायग्राम में कितने स्क्वायर है, तो एक बार जूम कर दूं क्या ताकि आपको क्लियरली दिखाई दे जाए। ये लीजिए, हम्म, ये लो, यहाँ तक काफ़ी है ना, इतना तो बहुत है यार। अब, अब आपको देखिए क्या कितने स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं। स्क्वायर देखिए कितने हैं, तो आप कहेंगे स्क्वायर आपको दिखाई दे रहा है एक तो ये वाला है ना, फिर दूसरा, तीसरा, और क्या है चौथा, पांच और छह स्क्वायर, छह स्क्वायर है ना। फिर और देखिए ये रहा सातवां स्क्वायर, ये रहा आठवां स्क्वायर, और कहीं स्क्वायर है क्या बताइए, आठ स्क्वायर है ना, तो इसका देख लेते हैं ऑप्शन में आठ है क्या, तो देखिए ऑप्शन में, ऑप्शन में आठ तो है नहीं है ना। देखिए स्क्वायर एक बार फिर से देख लेते हैं, चलिए एक बार फिर से काउंट कर लेते हैं। देखिए क्या मैं नंबर लिख लेता हूँ ना, सही रहेगा। एक ये रहा, दो ये रहा, तीन ये रहा, चौथा, पांचवा, ऐसे ही कर सकते हैं। इसमें कोई फॉर्मूला तो नहीं है क्योंकि ये देखिए आकृति भी कैसी दे रखी है, छह नंबर वाला। अब देखिए दो दो को मिलाकर एक बन रहा है सातवां, एक बन रहा है आठवां, ना। अब उसके बाद क्या बन रहा है, ये एक और नौवां ना, टोटल नौ है। मेरे अकॉर्डिंग नौ इसमें दे रखे हैं और आप भी देख लीजिए नौ आपको वर्ग इसमें, यानी कि वर्ग यानी कि स्क्वायर, स्क्वायर कितने दिखाई दे रहे हैं, तो हम कहेंगे नौ हमें स्क्वायर दिखाई दे रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर डी की तरफ जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। स्क्रीन देखिए, स्क्रीन पर क्वेश्चन आपके सामने है। दिए गए कुल वृत्तों की संख्या ज्ञात करें। तो कुल वृत्तों की संख्या मैं आपको बता दूं किस प्रकार से आप ज्ञात कर सकते हैं। इसमें कोई अलग फॉर्मूला नहीं है, आपको काउंट ही करना है क्योंकि एक एक स्क्वायर ही दे रखे हैं ना। यहाँ कोई स्क्वायर तो थोड़ी ना बन रहा है, ये स्क्वायर थोड़ा ना है, स्क्वायर यानी कि गोल होता है। तो देखिए कितने स्क्वायर बन रहे हैं, तो आप कहेंगे चार और तीन बारह, है ना, ऐसे कर सकते हैं। तीन इधर है, चार इधर है, तीन चौक बारह, मल्टीप्लाई करके आप कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है। आगे देखिए क्या कह रहा है, यदि आपको कह रहा है भाग का मतलब है जोड़ और माइनस का मतलब है गुणा, प्लस का मतलब है घटाव तथा गुणा का मतलब है घटाव, यानी कि आप देख लीजिए क्या है, यानी कि माइनस है और वो भाग है। चलो देख लेते हैं क्वेश्चन को कैसे करना है ना। पहले तो इस प्रकार के जब भी क्वेश्चन आए तो आपको क्वेश्चन पढ़ लीजिए कि एग्जाम में पढ़ना जरूरी होता है, लेकिन मैं कहूँगा ना पढ़िए क्योंकि हम तो बहुत सारे ऐसे प्रैक्टिस कर चुके हैं। अब देखिए क्या होगा, बीस भाग है ना बारह इंटू जो क्वेश्चन आपको दे रहा है वही मैं लिख रहा हूँ ना, चार चार प्लस क्या, ये लो प्लस आठ माइनस छः, ये है ना। तो अब देखिए क्या करना है, बीस का बीस लिखिए, भाग की जगह इसने कहा भाग का मतलब है जोड़, भाग की जगह जोड़ लिख देंगे। अब देखिए बारह लिख दीजिए, उसके बाद गुणा का मतलब इसने कहा है जोड़ है, गुणा का भी मतलब जोड़ और भाग का मतलब भी जोड़ कैसे है, गुणा का मतलब क्या है, गुणा का अर्थ यहाँ दे रखा है, गुणा का अर्थ है माइनस, ये लो गुणा का मतलब माइनस कर दिया, चार प्लस का मतलब क्या है, प्लस का अर्थ है भाग, प्लस का मतलब क्या है भाग, तो आठ, और माइनस का मतलब इसने क्या दे रखा है, माइनस का अर्थ है गुणा, तो माइनस का अर्थ है गुणा इंटू छः। अब देखिए आपकी ये इक्वेशन आपको सोल्व करनी है। बोर्ड मास नियम के अनुसार पहले होता है आपकी बोर्ड मास नियम लिख दूं क्या, और आई होप आप सभी को बोर्ड मास का नियम भी पता है, लिखने की आवश्यकता तो है ही नहीं है ना। ये लिखिए बोर्ड मास, बोर्ड मास नियम क्या कहता है, पहले ब्रैकेट फिर आपकी डिवाइड करना है ना, तो डिवाइड कहाँ होगा, ये एक जोड़ा है फिर ये है, तो ये देखिए यहाँ आपके डिवाइड होगा, तो चार बट्टे आठ यानी कि एक बट्टे दो हो जाएगा। मैं एक बार इसे नेक्स्ट पेज पर लिखकर आपको एक्सप्लेन करता हूँ ना, ये देखिए यहाँ कर देता हूँ एक्सप्लेन, पूरा इक्वेशन लिख लूँ उसके बाद आपको एक्सप्लेन कर दूँ। अब देखिए ये आपकी इक्वेशन है, मैंने यहाँ लिख ली है। पहले हम इसे सोल्व करेंगे क्योंकि बोर्ड मास नियम कहता है भाग लिखो, तो एक बटा दो हो जाएगा, चार बटे आठ करेंगे तो क्या हो जाएगा एक बटा दो है ना, तो ये एक बटा दो है आपका। यहाँ तक आपको किसी को कन्फ्यूजन नहीं, मैं मिटा के एक बटा दो लिख देता हूँ ना, ये लो। टाइम का भी अभाव है और आपको भी थोड़ा समझना चाहिए, वो तो क्या है ना एक बटा दो। अब एक बटा दो है। अब देखिए उसके बाद क्या होता है, बोर्ड मास नियम फिर से लिख लीजिए आप, बोर्ड मास, तो ब्रेक अब डिवाइड हो गया, अब मल्टीप्लाई होगा, तो मल्टीप्लाई यहाँ करनी है हमें क्योंकि मल्टीप्लाई का निशान यहाँ है, दो से कटेगा ये हो जाएगा तीन, अब तीन है। उसके बाद देखिए क्या कहता है, ऐड करो यानी कि जोड़ो, जोड़ कहाँ है, यहाँ है, तो आप यहाँ जोड़ेंगे बत्तीस आएगा, बत्तीस। अब बचा आपके माइनस का निशान इंटू तीन, तो बत्तीस में से तीन घटा दीजिए माय डियर, आपका आंसर आ जाएगा ना। ये लीजिए ऑप्शन की तरफ जाते हैं, उनतीस नंबर ऑप्शन कहाँ दे रखा है, बत्तीस माइनस तीन यानी कि उनतीस आप कर सकते हैं, किसी को कोई प्रॉब्लम होगी नहीं। ये लीजिए यहाँ तक मिटा देता हूँ और आपका आंसर भी मैं आपको उनतीस टिक करवा देता हूँ। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए थोड़ा मिटा दूँ क्या यार, टाइम भी कम है, चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। निम्नलिखित अंक श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, तो प्रश्नवाचक की जगह आपको संख्या पहचान करनी है कौन सी आएगी। तो देखिए क्या संख्याएं हैं, चार पाँच नौ अठारह चौंतीस। तो इसे दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो एक तो होती है जब भी संख्या इस प्रकार से बढ़े ना, एक एक दो दो कम कम अंक बढ़े ना, एक तो संख्या ऐसे बढ़ती है चार सौ का हो गया छत्तीस अट्ठाईस, तब तो आपको पता है मल्टीप्लाई के रूप में बढ़ रही है। जब चार से पाँच हुई यानी कि एड का मतलब हो रहा है, यहाँ एक एड हुआ है, यहाँ कितने एड हुए हैं तो यहाँ आप कहेंगे चार एड हुए, फिर यहाँ कितने एड हुए तो आप कहेंगे आपके हो गए हैं नौ ऐड हो गए ना, और उसके बाद कितने ऐड हुए तो आप कहेंगे कि संख्या कोई फिक्स नहीं है, एक चार नौ पता नहीं कैसे ऐड हो रही है, कोई सम है कोई विषम है। तो आपको एक और तरीका बता दूं, जब इस प्रकार से आपको पता नहीं चले कि किस प्रकार से बढ़ रही है तो दूसरा तरीका अपनाया करो। इसमें देखिए क्या है, चार में कितना ऐड हुआ है, आप कहेंगे एक का स्क्वायर ऐड करते हैं तो पाँच बन जाता है। अब पाँच में हम दो का स्क्वायर ऐड करें ना तो कितना हो जाएगा नौ। फिर नौ में हम तीन का स्क्वायर ऐड करते हैं तो अठारह हो जाएगा, तीन का स्क्वायर होता है नौ और नौ नौ अठारह, है ना। अब आप समझ गए होंगे, सब इंटेलिजेंट हो यार, समझ जाते हो एक बार में, है ना। अब अठारह, अठारह में हम एक का स्क्वायर हो गया, दो का हो गया, तीन का हो गया, चार का। अब अठारह में हम चार का स्क्वायर यानी कि सोलह ऐड करते हैं, तो सोलह ऐड करेंगे तो कितना आएगा, तो सोलह और अठारह आपके होते हैं चौंतीस, है ना, सोलह और अठारह चौंतीस। उसके बाद देखिए अब आपको चौंतीस में ऐड करना है, चौंतीस में कितने का ऐड करेंगे तो आप कहेंगे चार का स्क्वायर हो गया, अब हमें करना है पाँच का स्क्वायर, पाँच का स्क्वायर होता है पच्चीस, तो चौंतीस और आपको पच्चीस ऐड करने हैं, नौ और पाँच उनसठ आपका आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर डी इसमें सही आंसर है। I hope अच्छे से एक्सप्लेन किया है, सबको समझ आ गया होगा। ऑप्शन नंबर डी की तरफ हम यहाँ जाएंगे। स्क्रीन में आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्मामीटर तापमान को दर्शाता है, तो ए मीटर के लिए कौन सा आएगा, क्वेश्चन मार्क की जगह आपको बताना है कौन सा आएगा। देखिए थर्मामीटर किस लिए आता है, तो आप कहेंगे ताप को मापने के लिए। तो हमें बताना है ए मीटर किसको मापने के लिए आता है, तो सबको पता है विद्युत धारा ए मीटर से मापी जाती है। यदि वोल्ट मीटर होता तो हम कर देते विभवांतर को मापने के लिए, यदि एनर्जी मीटर होता तो हम कहते शक्ति को मापने के लिए, है ना। अब देखिए वही क्वेश्चन आ गया क्या पांच छोरों वाला, कोई नहीं एक बार एक्सप्लेन कर। यदि ए बी से लंबा है परंतु सी से नाटा है, यानी कि छोटा, जिसे आप हाइट में बोना कह सकते हैं, तथा बी उतना ही लंबा है जितना कि डी, परंतु ई से लंबा है, तब डी है। तो ये आपको इस प्रकार के जब भी क्वेश्चन आए कि वो उससे लंबा है, वो इससे शक्तिशाली है, बड़ा है, जब भी इस प्रकार की क्वेश्चन आई तो आपको एक अलग तरीका फॉलो करना है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसा जैसा आपको कह रहा है क्वेश्चन में आपको उसी तरह से फॉलो करना है। क्या कह रहा है, ए बी से लंबा है, यानी कि बी आपको यहाँ लगाना है कि बी से लंबा कौन है, ए, परंतु सी से नाटा यानी कि बोना है, यानी कि ए है वो बी से तो लंबा है लेकिन सी से बोना है, यानी कि सबसे लंबा जो हो गया वो आपके सी होगा। इजीली इतनी लाइन का आप मतलब समझ गई। बी उतना ही लंबा है, ये वाली लाइन देखी, बी उतना ही लंबा है जितना कि डी, यानी कि बी और डी दोनों आपकी बराबर हाइट के हैं, यानी कि दोनों की हाइट बराबर है, परंतु ई से लंबा है, यानी कि ये बी और डी है ना, ये दोनों बराबर हाइट के हैं और ई से लंबे हैं।
तो आपको अब क्या रहा है, क्या कह रहा है कि तब डी है, यानी कि डी क्या है, उतना ही लंबा जितना कि ए, ए से तो लंबा नहीं है, आप देख सकते हैं जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, सबसे लंबा सी है, उसके बाद ए है, बी और डी बराबर हाइट के हैं और ई से वो बड़े हैं, यानी कि ई सबसे छोटी हाइट वाला है। दूसरा ऑप्शन कह रहा है सी से लंबा है, तो आप देख सकते हैं सी से लंबा नहीं है, है ना, और बी से नाटा है, इसने कहा है बी उतना ही लंबा है जितना कि डी, और बी और डी दोनों बराबर हाइट के हैं। ए से नाटा है, ये राइट ऑप्शन है कि ए से देखिए छोटी हाइट का है या कम हाइट का है, तो ऑप्शन नंबर डी की तरफ हम जाएंगे। इजीली आप एक तरीके को, सीक्वेंस को फॉलो करके इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। इससे पहले भी मैंने आपको इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्यूशन करवाए हैं, आप रीजनिंग की प्लेलिस्ट में जाकर देखिए। आईटीआई आधारित किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की यदि आप तैयारी कर रहे हैं, नॉन टेक पार्ट हमारे इस चैनल से आप पढ़ सकते हैं। रीजनिंग की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, आप उसमें विजिट कीजिए, हमने अलग-अलग टाइप्स के आपको क्वेश्चन सॉल्व करवाए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि अरुण ने कहा ये लड़की मेरी माँ के पोते की पत्नी है, अरुण उस लड़की से कैसे संबंधित है। तो आई होप आपने इस प्रकार की लाइंस को समझ लिया है, इस प्रकार से इसका आंसर करेंगे। चलिए एक एक स्टेप से मैं आपको समझाता हूँ। अरुण ने कहा, तो मान लीजिए ये आपका अरुण है, है ना, और कहा कि ये लड़की, यानी कि एक लड़की की तरफ इशारा करते हुए कह रहे हैं, हम आपको जी से दर्शा देते हैं, अरुण प्लस मेल है और जी यानी कि गर्ल वो लड़की है जिसे हम माइनस सिंबल से डिनोट कर रहे हैं। ये लड़की मेरे पोत, मेरी माँ यानी कि अरुण की माँ है और उसका पोता, अरुण की माँ का पोता क्या होगा, आप मान लीजिए कि अरुण का बेटा होगा। तो मेरी माँ के पोते की पत्नी यानी कि अरुण के माँ है उसका पोता यानी कि अरुण का बेटा और उसकी पत्नी यानी कि अरुण के बेटे की पत्नी है। आप इजीली इस लाइन को एक एक पार्ट में डिवाइड करके पढ़िए तो आपको समझ आएगा कि अरुण के बेटे की बहू है। तो उसमें आपको दे रखा है अरुण उस लड़की से कैसे संबंधित है, तो अरुण उस लड़की का क्या है, तो आप कहेंगे ससुर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ सही दे रखा है। आई होप यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अरुण उस लड़की से कैसे संबंधित है, आप कहेंगे अरुण उसका ससुर है। और यदि पूछे कि वो लड़की अरुण से कैसे संबंधित है तो वो अरुण की बहू होगी। आप ऑप्शन उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पूछा है अरुण कैसे संबंधित है तो अरुण उसका ससुर होगा। एक बार फिर से एक्सप्लेन करूँ क्या, देखिए ऑप्शन क्या कह रहे हैं आपकी, कि अरुण है उसके माँ का पोता, यानी कि अरुण के माँ का पोता क्या होगा, अरुण का बेटा, और उसकी बहू यानी कि अरुण के बेटे की पत्नी है वो अरुण की बहू हो जाएगी, या फिर अरुण उसका ससुर हो जाएगा। रीजनिंग में ब्लड रिलेशन से रिलेटेड टॉपिक है, उससे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिसे आपको घुमा फिरा कर क्वेश्चन दिए जाते हैं। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखे हैं, देखिए विद्यार्थियों की एक लाइन में मेरा स्थान दोनों ओर से सातवां है, दोनों ओर से कितना स्थान है, तो आप कहेंगे सातवां स्थान है, पंक्ति में कुल कितने छात्र हैं। तो ऐसा क्वेश्चन my dear exam में जरूर पूछा जाता है, इसमें आपको कंफ्यूज करने की कोशिश की जाती है। क्वेश्चन हो सकता है दोनों छोरों से काउंट करने पर, या एक पंक्ति है उसके दोनों छोरों से कहीं से भी काउंट करो, मेरा नंबर सातवां है, मेरा नंबर ग्यारहवां है, मेरा नंबर पंद्रहवां है, बताइए लाइन में कितने नंबर है। तो मान लीजिए ये लाइन शुरू हो रही है यहाँ से लेके यहाँ तक, है ना, और ये है आपका ए पॉइंट और ये है बी पॉइंट। अब मान लीजिए मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं यानी कि आप, और आपका नंबर कौन सा है, सेवन्थ नंबर है, तो सेवन्थ नंबर है, इधर से काउंट करो तब भी आप सेवन्थ आते हैं, इधर से काउंट करो तब भी सेवन्थ आते हैं। तो इसका मतलब क्या है, इधर आपके छह लड़के बैठे हैं तो आपका सातवां स्थान, इधर भी इधर आपके छह लड़के बैठे हैं तब आपका सातवां स्थान आ रहा है ना। तो टोटल पूछा है ना, तो छः छः बारह और एक आप तेरह, यानी कि टोटल लोग कितने होंगे। तो आप ऑप्शन नंबर बी को सेलेक्ट कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर बी आपका क्या होगा, सही आंसर होगा, तो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जाएंगे। चलिए आपको कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। यदि आप भी चाहते हैं DRDO ceptam 10 में सफलता पाना, यदि आप भी चाहते हैं डीआरडीओ में टेक्नीशियन की जॉब, तो vk knowledge electrical लेकर आया है आपके लिए डीआरडीओ एग्जाम पैटर्न पर आधारित, हूबहू पेपर पर आधारित टेस्ट सीरीज, जिसमें आपको अनेक टेस्ट मिलेंगे, 120 क्वेश्चन उसमें शामिल है, पूरी तरह से एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। तो आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, अपनी तैयारी की जांच कर सकते हैं, क्या कमी रह गई है उसे भी सुधार सकते हैं। लिंक दे रखा है आपको डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर जरूर विजिट करें। Download now VK knowledge electrical application. चलिए आगे बात कर लेते हैं। एक आदमी पूर्व में 3 किलोमीटर की यात्रा करता है। जब भी ऐसे क्वेश्चन आ जाए ना, तो आपको क्या करना है, सिंपली दिशाएं बना लेनी है, उत्तर, दक्षिण और पूर्व और पश्चिम, चार दिशाएं होती है। I hope आप सभी को पता है। तो क्या कह रहा है, एक आदमी 3 किलोमीटर पूर्व की ओर चलता है, यानी कि इस साइड आपकी 3 किलोमीटर चलता है, ये दूरी है आपकी 3 किलोमीटर। एक बार यहाँ से बताऊं, 3 किलोमीटर ये दूरी है आपकी। उसके बाद क्या कहता है कि वह दक्षिण की ओर मुड़ जाता है, तो दक्षिण आपकी नीचे की ओर है, यानी कि आपको इस लाइन को नीचे की ओर ऐसे घुमा लेना है। ये होगी 3 किलोमीटर और फिर दक्षिण की ओर मुड़ जाता है और 4 किलोमीटर चलता है। वह शुरुआती बिंदु से कितना है, यदि उसे पूछे कि कुल कितनी दूरी चला है, तब तो आपको कर देना है 3 और 4 को ऐड करके 7 आंसर लिखना है, क्योंकि कुल उसने डिस्टेंस कितनी कवर की है या कितनी डिस्टेंस वो चला है, तो आप टोटल कर सकते हैं।
लेकिन यदि आपसे पूछे कि शुरुआती बिंदु से कितना चला है तो ये आपका शुरुआती बिंदु है और ये आपका एंडिंग पॉइंट है जिसे हम लास्ट पॉइंट कहते हैं। तो ये आप एक तरीके से देख सकते हैं, समकोण त्रिभुज आपको दे रखा है और इसमें लगा दीजिए पाइथागोरस प्रमेय। याद है ना पाइथागोरस प्रमेय, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर, है ना। तो कर्ण आपको ये ज्ञात करना है, यानी कि टोटल दूरी आपको ये ज्ञात करनी है। तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर यानी कि नौ प्लस सोलह बराबर पच्चीस, ये आ गया आपके कर्ण का स्क्वायर। जब कर्ण का स्क्वायर आपके पच्चीस है तो आप इजीली कर्ण भी निकाल सकते हैं पच्चीस का रूट करके, यानी कि पाँच किलोमीटर वह अपने शुरुआती बिंदु से चला है। और यदि आपको टोटल दूरी पूछे तो आपको ऐड करने, कर देनी है three plus four is equal to seven आपका आंसर होगा। I hope आप में से किसी को इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, इजीली आप कर सकते हैं। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर देखिए किस प्रकार से क्वेश्चन दे रखा है। रीजनिंग का प्रैक्टिस सेट आज कंप्लीट हो जाएगा और यदि आवश्यकता पड़ी तो हम आपको बार-बार प्रोवाइड करवाएंगे। देखिए क्या कह रहे हैं, अंग्रेजी वर्णमाला के अल्फ़ाबेट्स को संख्याओं से लिखा जाता है, तो निम्न में से किस वर्णमाला की पांच शब्दों का योग 51 होगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप ऑप्शन से करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि पूरी वर्णमाला छब्बीस अल्फाबेट होते हैं, एक दूसरे के साथ में जुड़ते जाते हैं, तो बहुत सारे इक्यावन नंबर आ जाएंगे। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग कीजिए। देखिए ए दे रखा है, ई दे रखा है, ओ दे रखा है, आई दे रखा है और टी दे रखा है। ऐड कर दीजिए my dear. ए का कितना होता है एक, ई का होता है पाँच, ओ का बताइए क्या नंबर होता है। तो अब देखिए क्या होगा, ओ का कितना होता है तो आप कहेंगे पंद्रह, आई का होता है दस, है ना, दस होता है या नौ होता है, जे का दस होता है ना, तो ये लीजिए आई का नौ और टी का कितना होता है बीस होता है, है ना। तो ये नंबर आपको ध्यान होने चाहिए, इजीली कर सकते हैं। ये हो गया आपके बीस और बीस चालीस और चालीस दस पचास, यानी कि पचास ही नंबर हुई, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। तो आप यहाँ तक काउंट कर सकते हैं। अब अगली की कर लेते हैं, यहाँ तक आपके इक्यावन नहीं हुआ और टोटल आपको करना था इक्यावन, है ना। छोटी मोटी गलतियाँ हो जाए तो आप भी सुधार लिया करो। अब देखिए आगे वाला ऑप्शन क्या कह रहा है, ए आई ओ ई जे। तो मैं जानता हूँ ए का मतलब होता है एक, आई का मतलब होता है नौ, ओ का मतलब होता है पंद्रह, ई का होता है पाँच और जे का मेरे होता है दस, है ना। हमारे JK ITI MANTRA का जे होता है दस। ओके, तो देखिए आगे क्या है, ये हो गया बीस, ये हो गया तीस और ये हो गया आपकी चालीस। तो अभी तक चालीस हुआ, यानी कि ये भी आपका आंसर नहीं होगा। इजीली यहाँ ऐसे ऐसे करते जाइए, आपका आंसर आ जाएगा my dear, बहुत ही कम समय में, वरना तो बहुत लंबी इसकी प्रॉब्लम होती है इस प्रकार के क्वेश्चन में। आगे देखिए क्या है, ए ओ यू ई एच। अब देखिए ए का एक होता है, ये आपके होता है पंद्रह, एक और पंद्रह जोड़ दीजिए। उसके बाद यू का आपके कितना होता है, जब टी का आपके बीस होता है तो यू का इक्कीस, है ना, और ई का पाँच और एच का बताइए कितना होता है, ई कर दीजिए आपकी आठ, है ना। तो क्या हो गया, पंद्रह पाँच बीस।
बीस और बीस चालीस और चालीस और दस आपके पचास हुए, यहाँ तक भी पचास हुए। तो अब आपको चेक करने की आवश्यकता नहीं है, ऑप्शन नंबर डी ही इसका राइट आंसर होगा। चलिए मैं आपको चेक करके भी बता दूं, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर है, यहाँ तक समझ लीजिए। उसके बाद देखिए लास्ट वाले को हम चेक करते हैं ना। आप देखिए ए का क्या बना, तो ए का एक, आई का आपकी क्या बनेगा, तो आप कहेंगे नौ, बार बार यार दस लिख देता हूँ, नौ। उसके बाद ओ का कितना बनेगा, आप कहेंगे पंद्रह, ई का पाँच और यू का आपकी बनेगा इक्कीस, है ना। अब देखिए क्या होगा, ये हो गया बीस, नौ और इक्कीस हो गए तीस, यानी कि पचास और इक्यावन। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है। इस प्रकार के क्वेश्चन को आप इसी तरीके से जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट किस क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यदि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए यार, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। आप देखिए एक निश्चित कूट भाषा में क्लोक को इस प्रकार से लिखा है, तो रमेश के पहले और आखिरी अंक को आपको बताना है। मैं आपको पहला और आखिरी नहीं, टोटल अंक बताने वाला हूँ। इजीली देखिए क्या हुआ कि आपके लिखा हुआ है क्लोक, और क्लोक को इसने कैसे लिखा है, के सी ओ एल सी, है ना। तो ये पहले कर दिया, उसके बाद ये ये ये, यानी कि उल्टा लिखा है। क्लोक की जो स्पेलिंग है उसे एकदम उल्टी करके लिखी है। तो हम भी रमेश को इसी प्रकार से लिखेंगे। रमेश आपकी क्या है, हम एच से शुरू करेंगे, H S E M R A. तो पहला अंक आपका होगा एच और दूसरा लास्ट वाला अंक होगा आर. तो ऑप्शन नंबर बी की तरफ जाएंगे, ये आपका राइट आंसर है। यदि आपको पूछे कि रमेश को उल्टा कैसे लिखना है, तो आपको पहले लिखना है H S E M A R, है ना। ऐसे आपको लिखकर राइट आंसर भी करना है। एग्जाम में ये वाला क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते। अब देखिए आगे कौन सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन कह रहा है मेटाफोर को इस प्रकार से लिखा है तो नॉर्मल को कैसे लिखेंगे, तो आपको वही तरीका फॉलो करना है। कैसे लिखा है मेटाफोर को, मेटा आपके इस प्रकार से और फोर, मेटाफोर। तो अब देखिए मेटाफोर में इसने लिखा है E M E M A T H P R O, P R O, है ना। तो यही आपको तरीका फॉलो करना है। ई को इस ऐसे कर दिया और एम को, यानी कि पहले दो दो अक्षरों को इसने चेंज कर दिया। यहाँ भी ऐसे ही देख रहे हैं आप, और ये भी आपके इसी प्रकार से, ये देखिए दो दो अक्षरों को चेंज कर दिया है। आर पहले है उसे बाद में कर दिया है, और बाद में तो पहले कर दिया है। ओ आर में देख लीजिए, एम ई में देख लीजिए, वही आपको नॉर्मल में करना है। तो आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं शुरू से। देखिए नॉर्मल में क्या किया इसने, नॉर्मल है आपका, ये लीजिए दो दो अक्षरों के आप बना लीजिए जोड़े। नॉर्मल का पहला लिखना है आपको ओ पहले, उसके बाद एन। इसी प्रकार से आर एम में पहले एम, उसके बाद आर, और ए एल में पहले एल, उसके बाद ए। तो ये आपका right answer option number C रहेगा। आप इजीली देखकर मिलान कर सकते हैं। इस प्रकार से आपका सही सेंटेंस बनेगा।
नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है, बारह का हो गया है आपकी इक्कीस, तेईस का बत्तीस, तो चौंतीस का क्या होगा? तो ये इजी क्वेश्चन है, इसमें किसी भी प्रकार की श्रृंखला नहीं लगी है, बस आपके बारह का कर दिया इक्कीस, यानी कि चेंज कर दिया उल्टे अक्षर। तेईस का इसने लिख दिया है बत्तीस, तो इसी प्रकार से आपको चौंतीस का लिखना है। कैसे लिखेंगे, देखिए बारह है यानी कि एक दो है तो उसे दो एक कर दिया है, तेईस है यानी कि दो तीन है तो उसे तीन दो कर दिया। उसी प्रकार से चार तीन तीन चार है तो हम चार तीन कर देंगे। ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है। हमारी ई बुक डाउनलोड करने के लिए लिंक दे रखा है आपको डिस्क्रिप्शन में, जिसमें 750 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, आप जरूर पढ़िए। एग्जाम पैटर्न पर आधारित है, आपकी एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। जो आपके सामने पहला क्वेश्चन है, इस प्रकार से एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर देखने को मिलेगा। ये है आपके डाइस वाले, यानी कि जो पासा होता है उस टॉपिक से किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। हमने एसएससी इस प्रकार से इंपॉर्टेंट जो रेलवे और एग्जाम होते हैं जिनमें रीजनिंग को शामिल किया जाता है, उसके अकॉर्डिंग हमने पिछले वर्ष जितने क्वेश्चन पूछे गए थे, जिस प्रकार से पूछे गए थे, उसके अकॉर्डिंग ये वीडियो तैयार किया है। आपको क्वेश्चन पूछा है, नीचे एक पासे के चार प्रारूपों को दर्शाया है, इस पासे में अंक दो के विपरीत फलक का कौन सा अंक होगा? तो आपको दो के ऑपोजिट साइड कौन सा होगा वो पहचान करना है। तो सबसे पहले आपको ये वाला देखना है, ये आपका एक तरीके से प्रश्न वाला पासा होता है जो पहली आकृति होती है उसमें। तो आपको इसमें दो दिखाई दे रहा है और दो इसमें है और दो इसमें, यानी कि हमें तीसरे की आवश्यकता नहीं है। आप देख सकते हैं दो किसमें है, पहले तो वो चेक कर लीजिए। दो आपके तीन में है, ऑप्शन इसमें आपके दो नहीं है। अब दो की जो संगत जो आपके अंक है, यानी कि दो के साथ कौन से अंक है, तीन और चार, तो आपको देखना है तीन और चार किसमें है। इसमें तीन है लेकिन चार नहीं है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा। इसमें चार है लेकिन तीन नहीं है, तो ये भी नहीं होगा। अब आप ऑप्शन नंबर सी को देखिए, यानी कि तीसरे डायग्राम को देखिए, इसमें तीन और चार दोनों दे रखे हैं, इसमें दो है और इसमें पाँच है, यानी कि दो का जो विपरीत फलक होगा वो पाँच होगा। ऑप्शन नंबर सी की तरफ आप जाएंगे। एक बार दोबारा देख लीजिए, मैं इसे रिकॉल कर देता हूँ किस प्रकार से आपको पूछा जाएगा। आपको क्वेश्चन पूछा है कि दो का विपरीत कौन सा है, तो जब हम दो के विपरीत की बात करते हैं तो हम पहले डायग्राम को देखते हैं। इसमें दो, तीन और चार, ये तीन अंक दे रखे हैं। आपको देखना है तीन और चार, यानी कि दो के जो संगत दोस्त हैं, दो के दो संगत अंक है, उन्हें देखिए। तीन और चार है, तीन और चार और किस डायग्राम में दिखाई दे रहे हैं, तो आपको तीसरे वाले में तीन और चार दिखाई दे रहे हैं। दो का ऑपोजिट आपका पाँच होगा। इस प्रकार से आप क्वेश्चन को इजीली कर पाएंगे। इसमें आपको बीस सेकंड से ऊपर का टाइम नहीं लगेगा। यदि आप क्वेश्चन को आराम से पढ़ते हैं तो आप इजीली तीस सेकंड में आंसर दे सकते हैं। दूसरे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं।
दूसरा जो आपका क्वेश्चन है उसमें है कौन सा उत्तर आकृति में प्रश्न आकृति के विशिष्ट तत्व को विद्यमान है। तो आपको यहाँ कोई सिंपल ट्रिक यूज नहीं करनी है, बस आपको दिमाग का खेल है। इसमें जो डायग्राम दे रखे हैं वही आपको इनमें से कौन सी में दिखाई दे रहे हैं, इस प्रकार से आंसर सेलेक्ट करना है। तो आप पहले दो को पकड़िए, यानी कि एरो और सर्किल को आप जब पकड़ेंगे तो एरो और सर्किल इसमें भी है, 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 यानी कि चारों में एरो और सर्किल दे रखा है। अब आप हार्ट को पकड़िए, हार्ट किसमें है, इसमें हार्ट दे रखा है, इसमें दे रखा है, इसमें दे रखा है, लेकिन इसमें आपके हार्ट नहीं है, तो आपका ये आंसर होगा नहीं। अब आपके सामने तीन ऑप्शन बचते हैं, तीन में से देखना है आपको मल्टीप्लाई वाला और एड वाला किसमें है। तो इसमें मल्टीप्लाई एड नहीं है, ये भी नहीं होगा, इन दोनों में आपके हैं, बी और सी में से आपका एक आंसर होगा। तीन लाइन देखिए, ये वाली तीन लाइन है किसमें है, तो इसमें तीन लाइन है, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर होगा। आपको देखना है कि प्रश्न आकृति और उत्तर आकृति में सेम किसमें आपको ये शेप्स दे रखे हैं। तो आप देखते हैं तो प्रश्न आकृति में जो शेप है वो सारे के सारे आपको ऑप्शन नंबर सी में मिल जाते हैं, तो आपका सी नंबर आंसर राइट होगा। नेक्स्ट आप क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा वेन डायग्राम। तो यहाँ आपको ध्यान रखना है वेन डायग्राम आपको एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इसके हमने तीन क्वेश्चन इस वीडियो में शामिल किए हैं। गाजर, भोजन और सब्जी, तो आप देख सकते हैं गाजर, भोजन और सब्जी एक ही होते हैं। भोजन के अंतर्गत सब्जी आती है और सब्जी के अंतर्गत आपको देखना है। ये आपको यहाँ वेन डायग्राम का जब भी आंसर देते हैं तो आपको कैटेगरी देखनी है। तो आप देखते हैं कि भोजन एक कैटेगरी है जिसके अंतर्गत सब्जी आती है और सब्जी के अंतर्गत गाजर आती है। तो इस प्रकार का आपका डायग्राम बनेगा। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। मान लीजिए यहाँ आपको ऑप्शन दे कि गाजर, मूली और तीसरा ऑप्शन दे दे आपको पेन, तो आपको पता है गाजर और मूली तो सब्जी की कैटेगरी में आते हैं, लेकिन पेन एक अलग कैटेगरी है, तब आपको इस प्रकार के ऑप्शन की तरफ जाना होता है। तो इसके हम तीन क्वेश्चन लेकर आए हैं, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तीनों क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ आपका चौथा क्वेश्चन है, वो वैसे तो मैथ का क्वेश्चन है, लेकिन जनरल रीजनिंग के क्वेश्चन में इस प्रकार की आपको देखने को मिल सकते हैं। क्वेश्चन आप देख सकते हैं, एक 18 सेंटीमीटर का आपको ठोस घन दे रखा है, यदि तीन सेमी के छोटे-छोटे घन बनाई जाए तो कुल कितने घन बनेंगे। तो आप देख सकते हैं एक घन है, घन इस प्रकार से होती है जिसकी तीनों भुजाएँ समान होती है। ये आपको मैं बना के दिखा देता हूँ। ये है घन, ये आपका घन है, ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से घन बनाया जाता है। यहाँ हमने आपके सामने घन बना दिया है। इस प्रकार से घन बना होता है जिसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों बराबर है। तो ये आपको दे रखा है 18 सेंटीमीटर है, लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आपको दे रखी है 18 सेंटीमीटर है।
ये आपको दे रखी है अठारह सेंटीमीटर। तो आपको पता होना चाहिए कि ठोस घन होता है, जब उसे बदलते हैं छोटे घनों में तो आपको एक सिंपल सा ट्रिक फॉर्मूला आप सभी को पता होगा, आपने टेंथ में पढ़ रखा है, मैं इसके लिए ट्रिक बता रहा हूँ। जब आपको बड़े की जब भुजा दे और छोटे की भी भुजा दे तो आपको ये करना है कि बड़े वाली भुजा का क्यूब कर दीजिए, यानी कि तीन बार गुणा कर दीजिए, नीचे आपको छोटे वाले की तीन बार गुणा करनी है। ये तो आयतन का फॉर्मूला होता है, ए क्यूब बड़े वाले का सेंटीमीटर में आपको करना है, भुजा क्यूब बटे छोटे वाले का। जब आप इसे कट करते हैं तो ये छः आ गया, ये भी छः आ गया और ये भी छः आ गया। जब आप छः का क्यूब करते हैं तो आपके सामने आता है दो सौ सोलह सेंटीमीटर क्यूब। तो ये आपका आंसर होगा। यदि आप में सिंपल ट्रिक की बात करें तो बड़े वाले की सेंटीमीटर में जो भुजा दे रखी है उसे तीन बार मल्टीप्लाई करके छोटे वाले की भुजा को तीन बार मल्टीप्लाई करके दोनों में भाग करना है। इस प्रकार से आप करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। ये सिंपल क्वेश्चन होते हैं, इसमें कोई लंबा फॉर्मूला यूज करने की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, नीचे दी गई श्रृंखला में अगली संख्या क्या होगी। तो इस क्वेश्चन को देखकर आप क्या करेंगे, बड़ा क्वेश्चन है छोड़कर चले जाएंगे और आपके एक नंबर कम हो जाएंगे। यदि कोई कॉम्पिटिटर आप में से ज़्यादा एक अंक ले आता है तो उसका सिलेक्शन होने की संभावना है। तो इस प्रकार की क्वेश्चन को देखकर आपको छोड़ना नहीं है, क्वेश्चन की कॉन्सेप्ट क्या है उसे समझना है। तो यहाँ आप देखते हैं तो इसमें क्या लिखा हुआ है, ये आपकी पूरी संख्या है और जब अगली संख्या लिखी है तो आप देख सकते हैं, मैं एक बार हटा देता हूँ ये अगली वाली संख्या में क्या किया है, पाँच को हटा दिया, सेम लिखा है लेकिन पाँच को नहीं लिखा। संख्या शुरू की है एट नाइन से, एट नाइन से लेकर सेवन तक लिखा है, लेकिन ये आगे वाली संख्या है वो नहीं लिखी। फिर जो आगे स्टेप फॉलो किया उसमें क्या किया है, एट तो लिखा है लेकिन लास्ट वाला सेवन नहीं लिखा, थ्री के बाद सेवन है वो सेवन नहीं लिखा। और उसमें क्या किया आगे फिर यहाँ फॉलो किया तब एट को आगे से हटा दिया, ये नाइन से शुरू की है। तो आपको यहाँ क्वेश्चन की जगह कौन सी संख्या आएगी वो बतानी है। तो क्वेश्चन की जगह कौन सी संख्या आएगी आप इजीली बता पाएंगे। अब आपको यहाँ एट को गायब किया, आपको पीछे वाली संख्या थ्री को गायब करनी है, यानी कि नाइन से आपको शुरू करनी है लेकिन लास्ट वाली नहीं लिखनी। तो नाइन की शुरू ऑप्शन नंबर डी में हो रही है और लास्ट वाला नहीं लिखा है हमने, तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा। आप इसे समझ गए होंगे। नेक्स्ट जो आपके पास क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वेन डायग्राम आम फल और सब्जी के बीच के संपर्क को सबसे अच्छी तरह दर्शाता है? तो यदि हम बात करें आम एक फल है, तो फल एक कैटेगरी है जिसके अंतर्गत आम आता है, लेकिन सब्जियां एक अलग कैटेगरी होती है। तो आप इस प्रकार से दिखा सकते हैं, ऑप्शन नंबर बी में इस प्रकार से दिखाया है कि ये फल है जिसके अंतर्गत आम आता है लेकिन सब्जी थोड़ी अलग होती है। तो आप वेन डायग्राम के कॉन्सेप्ट को समझ गए होंगे। आगे एक और क्वेश्चन आएगा जिसमें आप वेन डायग्राम को खुद करने वाले हैं।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें कहा है यदि किसी महीने का दसवां दिन सैटरडे यानी कि शनिवार है तो उस महीने का सत्ताईसवां दिन क्या होगा। तो मैं आपको बता दूं, जब दसवां दिन आपको दे रखा है कि सैटरडे है, सैटरडे आपको दे रखा है, दसवां दिन है, तो आप उसमें सात और ऐड कीजिए। जब सत्रहवां दिन होगा तो आपके कौन सा दिन होगा, फिर से सैटरडे होगा। फिर आप और सात ऐड करते हैं तो चौबीसवां दिन कौन सा होगा, चौबीसवां दिन भी आप कहेंगे सैटरडे होगा। एक महीने की बात की जा रही है, आप इस प्रकार से इजीली कर सकते हैं। आपको पूछा है सत्ताईसवां दिन, आपने चौबीस तक निकाल दिए हैं। जब आप चौबीस में तीन ऐड करते हैं यानी कि सैटरडे में तीन दिन और आगे बढ़ाते हैं तो पच्चीसवां दिन आपका संडे होगा, छब्बीसवां दिन मंडे होगा और सत्ताईसवां दिन आप ट्यूसडे यानी कि मंगलवार की तरफ जाएंगे। ऑप्शन नंबर बी है, इजी क्वेश्चन है, आपको कोई कॉन्सेप्ट कोई फॉर्मूला याद करने की आवश्यकता है नहीं। अब जब हम अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो आपका अगला क्वेश्चन है, यदि ओल बराबर पच्चीस है, नाव बराबर बावन है, तो आपको नन को बताना है क्या आएगा। तो हम इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए एक कॉन्सेप्ट यूज करेंगे। आपको ध्यान रखना है ओल, ओल में ए कितने नंबर पर आता है तो आप कहेंगे एक नंबर पर, एल आता है आपके बारह नंबर पर, एल आता है फिर बारह नंबर पर। आप इनको ऐड करते हैं, बारह और बारह चौबीस और एक पच्चीस, यानी कि ये आपको ऐड करने का कॉन्सेप्ट है। जब आप नाव का इसी प्रकार से करेंगे तो एन आता है आपके, एन आता है आपके चौदह नंबर पर, ओ आता है आपके पंद्रह नंबर पर और डब्लू आता है आपके तेईस नंबर पर। आप इन तीनों को ऐड कर लीजिए तो आपके बावन आएगा। यानी कि इन्होंने इंग्लिश के क्वेश्चन जो लेटर है उनके नंबर किए और नंबर को ऐड कर दिया है। तो हम यही कॉन्सेप्ट यूज करने वाले हैं इस नन में। एक बार मैं आपके सामने से ये हटा देता हूँ। नन का हम यही कॉन्सेप्ट करेंगे तो आप देख सकते हैं कौन सा आंसर आएगा, आप इजीली जल्दी से कर पाएंगे। तो हम यहाँ लिख देते हैं none, N O N E, none लिख दिया। इसमें एन आपके कितने नंबर पर आता है तो आप कहेंगे चौदह नंबर पर। ओ की बात करें तो ओ लिखेंगे आप पंद्रह नंबर पर, एन फिर से चौदह नंबर पर और ई आप सभी को पता है पाँच नंबर पर। अब आपको करना है ऐड, तो इजीली ऐड कर पाएंगे। पंद्रह और पाँच बीस और ये आएंगे अट्ठाईस, यानी कि बीस और अट्ठाईस होते हैं आपके फोर्टी एट, यानी कि आप ऑप्शन नंबर बी की तरफ जाएंगे। इसमें भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा। यदि इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे तो आप इजीली कर पाएंगे, मेरा विश्वास है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बनाइए। तो वेन आरेख आप बना सकते हैं, मैंने दो क्वेश्चन करवा दिए हैं, तीसरा आप देख सकते हैं। घोड़ा बंदर, घोड़ा बंदर और बाघ आपके सामने हैं, तीनों ही जानवर हैं लेकिन अलग-अलग है। बाघ अलग है, बंदर अलग है, घोड़ा अलग है। तो जानवर है, आप तीनों की एक इस प्रकार से कर देंगे, तीन अलग-अलग सर्किल बनाएंगे। ऑप्शन नंबर बी के अंतर्गत आपको ये करना है।
और आज का जो लास्ट क्वेश्चन है वो है, नीचे दी गई श्रृंखला में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आप इजीली कर पाएंगे, कोई लंबा कॉन्सेप्ट नहीं है। यहाँ आप देखते हैं तो तीन में कितने ऐड किए हैं, तो आप कहेंगे तीन में दो ऐड किए तो आपके पाँच आई, फिर एक ऐड किया, फिर आपके छः ऐड किए, फिर आपके फिर ऐड किया ही नहीं, तो आपको ये कॉन्सेप्ट ही समझ नहीं आ रहा है कि किस किया है। तो इसके लिए आपको एक नया कॉन्सेप्ट लगाना है। तीन को जब दो से मल्टीप्लाई की है तो छः आ गया, छः को फिर दो से मल्टीप्लाई की है तो बारह आ गया, बारह को फिर दो से मल्टीप्लाई की है चौबीस आ गया। इस प्रकार से यानी कि आप कह रहे हैं कि एक छोड़ के एक यदि हम करते हैं तो ये हमारी दो से मल्टीप्लाई हो रही है। फिर हम यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगाते हैं तो पाँच में सात ऐड करते हैं जब हम तो बारह आते हैं। बारह में कितने ऐड, बारह में सात ऐड करेंगे तो आपके उन्नीस आएंगे और उन्नीस में आप जब सात ऐड करेंगे तो छब्बीस आएंगे। तो आप कह सकते हैं यहाँ उन्नीस आएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका ए ही राइट आंसर है कि यहाँ उन्नीस आएगा। इस प्रकार से आप रीजनिंग के क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हैं। यदि एक दर्पण को एम एन रेखा पर रखा जाए तो दी गई उत्तर आकृतियों में से कौन सी आकृति प्रश्न आकृति का सही प्रतिबिंब बनेगी। तो इस क्वेश्चन को समझने के लिए आपको कोई ज़्यादा लॉजिक लगाने की आवश्यकता नहीं है। इसी प्रकार के नॉर्मल क्वेश्चन पूछेंगे जिससे आपके जो कितना सोच सकते हैं, आपकी एबिलिटी कितनी है सोचने की, वो जांच करते हैं। यदि हम डीआरडीओ की बात करें तो डीआरडीओ में आपके दस क्वेश्चन आएंगे रीजनिंग के, वहीं यूपीपीसीएल टीजीटी में भी रीजनिंग शामिल है। तो दोनों में इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिससे आपका जनरल तो जो सोचने की क्षमता है उसकी जांच की जाती है। मेन तो जो आपका है वह टेक्निकल ही है, यदि टेक्निकल मजबूत है तो आपका सिलेक्शन पक्का है। रीजनिंग और मैथ में तो बस टेंथ लेवल के क्वेश्चन आते हैं। तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन में कहा है ये एम एन रेखा है, इस पर एक उत्तर आकृति उत्तर आकृति बनानी है तो आपको देखना है किस प्रकार से। आपको कहा गया है दर्पण, तो आपको पता है जब भी दर्पण होता है तो उसमें जो आपका राइट पोर्शन होता है वो लेफ्ट दिखाई देता है और लेफ्ट राइट हो जाता है, यानी कि चेंज हो जाते हैं। तो वहीं आपको देखना है कि जो ये इस प्रकार से बना हुआ आकृति है इसे आपको इसी प्रकार से बनाना है, इसमें जो राइट दे रखा है वो लेफ्ट हो जाएगा। तो ये इस प्रकार की आकृति आपको इसमें दिखाई दे रही है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। यदि आप दर्पण के सामने जाकर देखते हैं तो इसी प्रकार का होगा। इसमें मान लीजिए ये आपका सर है, हेड है, तो हेड क्या नीचे होगा? नहीं, दर्पण के सामने नीचे नहीं होता। तो ये आपका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए होगा जो आप देख रहे हैं। जो दूसरा आपके क्वेश्चन है, नीचे दी गई प्रश्न आकृति में या प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं जिससे आपका जनरल मैथ या फिर जो आप कितना दिमाग लगा सकते हैं वो पूछा जाता है। ये वैसे तो मैथ के क्वेश्चन बन जाते हैं, लेकिन जनरल रीजनिंग में इसी प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको तीन या चार अक्षर दे देते हैं, संख्या दे देते हैं, जिनमें से आपको एक ज्ञात करनी है, तो पैटर्न फॉलो करना है।
जब भी आपको इस प्रकार की क्वेश्चन दे तो आपको देखना है कि पहले वाला जो है वो किस प्रकार से आया है। तो आप देखते हैं नौ का यदि हम स्क्वायर करते हैं तो आता है इक्यासी, और इक्यासी को जब हम दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो आपका एक सौ बासठ आता है। तो आपको यही पैटर्न यहाँ फॉलो करना है। आठ का आपको स्क्वायर करना है तो आपके आएगा आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, और उसको दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका ऑप्शन आता है एक सौ अट्ठाईस, यहाँ राइट आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं पहले वाले की संख्या का स्क्वायर करके जो आपके सामने आया है उसे दो से मल्टीप्लाई किया है। तो हमने यही कॉन्सेप्ट यहाँ लगा दिया है कि आठ का स्क्वायर करके हमने जब भी मल्टीप्लाई किया तो आपका ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर बना है। आपके सामने एक क्वेश्चन है अगला, जिसमें लिखा है यदि सितंबर का मान चौपन है, जनवरी का मान आपको दे रखा है बयालीस और दिसंबर का मान आपको 48 दे रखा है, तो आपको अगस्त का मान देखना है। तो इसमें आप करने लगते हैं काउंट करते हैं कितने अक्षर है, तो यही आपको कॉन्सेप्ट करना है। सितंबर में जब आप काउंट करेंगे कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, यानी कि सितंबर में आप कह सकते हैं नौ अक्षर है, और नौ को जब हमने छः से मल्टीप्लाई किया तो आपके सामने चौपन आया। इसी प्रकार से आप जनवरी में ये कॉन्सेप्ट फॉलो कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात है और सात को जब आपने छः से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी टू आया। इसी प्रकार से आपको दिसंबर में दे रखा है दो दो चार पाँच छः सात आठ, आठ को जब आपने छः से मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी एट आया। यही आपको अगस्त में करना है। अगस्त में आप काउंट कर लीजिए कितने लेटर दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो छः को आप छः से मल्टीप्लाई करते हैं तो आपका छत्तीस ऑप्शन बनता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। एक बार फिर से मैं इसे रिकॉल कर देता हूँ। जब आप सितंबर में अक्षर काउंट करेंगे तो सितंबर में आपके नौ अक्षर है और नौ को इन, इसने छः से मल्टीप्लाई करके चौपन लिखा है। वहीं इसने जनवरी में जो लेटर है उन्हें काउंट किया है और छः से मल्टीप्लाई की है, फोर्टी टू आया है। तो आपको इसी प्रकार से अगस्त में जितने भी लेटर हैं यानी कि छः लेटर हैं काउंट करना है, उन उन्हें छः से मल्टीप्लाई करना है। आपका ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर बनेगा। अगला आपके पास क्वेश्चन है, नीचे दी गई प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो आपको एक प्रश्न दिया है और इसमें एक क्वेश्चन मार्क चिन्ह दिया है, इसके स्थान पर कौन सी संख्या आएगी वो आपको बतानी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ इसमें आपको क्या करना है, देख सकते हैं आप, इसने लिखा है चार बट्टे नौ, चार बट्टे नौ, और आपको ऊपर वाले का अलग सॉल्व करना है, नीचे वाले को अलग सॉल्यूशन इसमें करना है। तो पहले हम ऊपर वाले का कर लेते हैं। चार को जब हम दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो आठ आता है और आठ में एक ऐड करते हैं तो नौ आया है। तो इसी प्रकार से हम नौ, नौ को दो से मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह और अठारह में एक जोड़ेंगे तो उन्नीस आएगा। तो आपको उन्नीस इस ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, आप इस प्रकार से कर सकते हैं। आगे भी चेक कर लेते हैं क्या हमारा कॉन्सेप्ट सही है। तो हम उन्नीस को जब दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी टू आता है और थर्टी टू में एक जोड़ने से हमारा थर्टी नाइन आ जाता है। यानी कि ऊपर हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर है कि यदि हम इस संख्या को दो से मल्टीप्लाई करके एक ऐड कर देते हैं तो हमारी वो संख्या आ जाती है जिसकी हमें आवश्यकता है। जब हम नीचे इस कॉन्सेप्ट को फॉलो करते हैं तो नीचे आपके सामने कॉन्सेप्ट आता है कि नौ को इसने दो से मल्टीप्लाई करके दो ऐड किया है। नौ को दो से मल्टीप्लाई करते हैं अठारह आता है और अठारह में इसने दो ऐड किया है। तो आपको यही कॉन्सेप्ट लगाना है। जब बीस को दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो चालीस और चालीस में दो जोड़ते हैं, बयालीस आता है। यही आप आगे करते हैं तो बयालीस को जब दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर्टी एटी फोर आता है और उसमें दो ऐड करके इसने लिखा है। तो यहाँ आपका ऑप्शन नंबर बी सही आंसर होगा कि ऊपर उन्नीस आएगा और नीचे आपके बयालीस आएगा, यानी कि ये आपके जो क्वेश्चन मार्क है इसकी जगह ऑप्शन नंबर बी को आप लगा सकते हैं। अगला जो आपका क्वेश्चन है उसमें कहा है यदि दो संख्याओं का अंतर तीन है, उनके वर्गों का अंतर थर्टी नाइन है, तो बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए। इसके दो आपके सामने तरीके हैं, दोनों में से मैं आपको शॉर्ट तरीका बताने वाला हूँ। एक्स और वाई मान के आप कर सकते हैं, लेकिन वो लंबा तरीका है, आपको एग्जाम में फोर्टी सेकेंड में आंसर करना होता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट ये है कि आपको बड़ी संख्या देखनी है, तो ऑप्शन की तरफ आप जाएंगे तो मान लीजिए आप आठ को बड़ी संख्या मानते हैं, ऑप्शन से एक एक करके चेक कर लीजिए, जो राइट आंसर होगा उसे ही हम कहेंगे। तो हम बड़ी संख्या को आठ मान लेते हैं और आठ में से यदि हम पाँच माइनस करते हैं तो अंतर हमारा तीन आता है। अब दूसरी लाइन आपको कहिए उनके वर्गों का योग, यानी कि इनके वर्गों का योग करना है, आपको अंतर करना है। आठ का हमें स्क्वायर करना है, माइनस पाँच का स्क्वायर करना है और अंतर आपके थर्टी नाइन आना चाहिए। तो ये आप देखते हैं तो इसका आंसर होता है sixty four minus twenty five. जब आप अंतर करते हैं तो थर्टी नाइन आंसर आता है, यानी कि ऑप्शन ए ही आपका राइट आंसर है। आप चारों ऑप्शन को एक एक करके चेक कर सकते हैं, जिसमें ये कहीं भी लाइन सही सेट हो वही इसका आंसर होता है। यदि आपको लंबा तरीका करने में कम टाइम लगे तो आप एक्स वाई मान के कर सकते हैं कि एक्स माइनस वाई का अंतर आपको तीन देर का है, एक्स स्क्वायर, ये भी मैं आपको एक बार चलिए कॉन्सेप्ट करवा ही देता हूँ। यदि आप चाहें तो इस प्रकार से भी कर सकते हैं, यानी कि बड़ी संख्या को आप एक्स मानते हैं और उस दूसरी संख्या को वाई मानते हैं, दोनों का अंतर यानी कि दोनों को आप यदि घटाएंगे तो तीन आएगा। इनके वर्गों का अंतर दे रखा है आपको x square minus y square बराबर थर्टी नाइन। जब आप लिखते हैं एक्स स्क्वायर माइनस इस समीकरण को हल करते हैं तो आपके सामने आता है एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई, दो आपके ब्रैकेट होते हैं, आपको सर्वसमिका याद होगी, मैंने समझा है। तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू आपको तीन दे रखी है, तीन को आप इससे डिवाइड कर सकते हैं, वन थ्री आएगा और इस प्रकार से आप लंबा कॉन्सेप्ट यूज करके इसका आंसर निकाल सकते हैं। मैंने आपको शॉर्ट तरीका बता दिया है जिससे आपका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट आपके पास क्वेश्चन है, यदि एक सांकेतिक भाषा में पेंट को इस प्रकार से लिखा है सेवन फोर वन टू एट और एक्सेल को लिखा है नाइन थ्री फाइव नाइन सिक्स, तो बताइए उसी प्रकार से एक्सेप्ट को कैसे लिखेंगे। तो आपको देखना है कि पेंट और जो एक्सेल है इनमें वही लेटर यूज हुए हैं जो इस एक्सेप्ट में दे रखे हैं। तो आप देखते हैं तो पी इसमें यूज हुआ है और डबल सी दे रखा है, ई दे रखा है, ए दे रखा है, तो आप इन सारों का यूज करके इसको बना सकते हैं। जब हम ए की बात करते हैं तो ए के लिए पेंट में यूज हुआ है फोर, तो आपकी जो आंसर होगा वो फोर से शुरू होगा। इस प्रकार से आप ऑप्शन नंबर ए की तरफ जाएंगे। यदि हम बात कर लेते हैं आगे सी सी की, तो एक्सेल में तीन नंबर पर सी आया है और उसके लिए पाँच यूज हुआ है। हमारे दो सी है, यानी कि हम फाइव फाइव करेंगे, तो ऑप्शन नंबर ए इस प्रकार से राइट आंसर होगा। आपको कंपटीशन में पहला डिजिट देखना है, यदि एक ही ऑप्शन में दे रखा हो तो इसी प्रकार से आप कर सकते हैं। अपने टाइम की बचत करना इंपॉर्टेंट होता है। अगला आपके पास क्वेश्चन है, किसी पार्टी में 25 व्यक्ति एक दूसरे से मात्र एक एक बार हाथ मिलाते हैं तो कुल कितने बार हाथ मिलेंगे? तो ये आपको आंसर इस प्रकार के करने के लिए एक फॉर्मूला याद करना है। वो फॉर्मूला है N N into N minus one आपको दो से भाग करना है, यानी कि एन आपको पच्चीस दे रखा है, पच्चीस इंटू पच्चीस माइनस एक यानी कि चौबीस बट्टे आपको बारह करना है। जब आप इस प्रकार से करते हैं तो आपके पास ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। तीन सौ बार कुल हाथ मिलेंगे, तो आपका ऑप्शन नंबर बी है। फॉर्मूला इसे याद कर लीजिए, यदि आपको इस प्रकार के क्वेश्चन दे तो इस फॉर्मूला का यूज करके आप कितनी भी बड़ी बड़ी संख्याओं का इजीली हल कर सकते हैं। लास्ट आपके पास क्वेश्चन है, एक चींटी तीन मीटर चलती है, फिर चार मीटर ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है, अपने मूल स्थान से कितनी दूरी उसने तय की है? तो इसके लिए आपको दो क्वेश्चन बनते हैं, दोनों ध्यान में रखना है। इसमें कहा है कि एक चींटी इस स्थान से मान लीजिए यहाँ से चली है तीन मीटर, तो ये आपकी दूरी है तीन मीटर, फिर फिर एक ऊंचे वृक्ष पर चढ़ती है, तो ऊंचे वृक्ष की ऊंचाई दे रखी है आपको चार मीटर। अब आपको देखना है ये धरती पे यानी कि क्षितिज पे एक वृक्ष है, जो यहाँ डिग्री कोण बनेगा वो 90 डिग्री का होगा, यानी कि समकोण होगा। और ये आपको मूल दूरी पूछी है, यानी कि मूल दूरी। दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, एक तो मूल स्थान से दूरी, यानी कि मूल स्थान ये पॉइंट वाला है ए मान लीजिए, और ये दूरी है टोटल ये वाली, कर्ण ज्ञात करना है। यदि आपको कहे कि कुल कितनी चली है तो आप तीन और चार को ऐड करके सात लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ मूल दूरी पूछी है। मूल दूरी को आपको पता है कर्ण कहते हैं, और कर्ण ज्ञात करने के लिए आपके लिए फॉर्मूला होता है कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर, आधार आपका ये है तीन का स्क्वायर नौ प्लस लंब का स्क्वायर चार का स्क्वायर होता है सोलह। जब इनको ऐड करते हैं तो आपको पच्चीस आता है। कर्ण का स्क्वायर पच्चीस आया, जब आप कर्ण निकालेंगे तो रूट लगेगा और इसका आंसर पाँच मीटर आप ऑप्शन आएगा। ये आपने टेंथ में बेसिक पाइथागोरस पर में पढ़ा होगा। और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति का मुंह उत्तर की ओर है, तो यदि आपको इस प्रकार से दिशाएं दे तो आपको ये डायग्राम बना लेना है। डायग्राम एग्जाम में दिया नहीं होता, आपको बना लेना है। ऊपर की तरफ नॉर्थ दिशा रखनी है यानी कि उत्तर, इस तरफ साउथ, पूर्व और पश्चिम, ये आप मान सकते हैं कौन सी दिशाएं होती है। ये आपको डायग्राम बना लेना है। एक पेज ले लीजिए, उसमें यह डायग्राम बना लीजिए। उत्तर की तरफ उसने मुंह कर रखा है, ये मान लीजिए उसका मुंह कर रखा है इसने, वह घड़ी की सुइयों की तरफ यानी कि वह क्लॉकवाइज घूमता है 45 डिग्री, तो ये आपको पता है 90 डिग्री होता है, यहाँ 45 डिग्री घूम जाता है। इसके बाद वह घड़ी की सुइयों के विपरीत यानी कि एंटी क्लॉकवाइज 90 डिग्री घूमता है, तो ये 45 है, फिर ये 90 यहाँ आएगा। तो बताइए अब उसका मुंह किस तरफ है, तो आप देख सकते हैं उत्तर पश्चिम दिशा की तरफ उसका मुंह है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। इस प्रकार से यदि आप ये डायग्राम बना के करते हैं तो ईजिली आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। इसी पर आप DRDO ceptam 10 के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी है उसे जाकर चेक कीजिए।
तो पहली जो आप देख रहे होंगे इस स्लाइड में आपको देखने को मिलेगा पांच क्वेश्चंस और उनके लेखक। कौन-कौन सी बुक है, ये वो बुक्स हैं जो अभी चर्चा में रही है और आगे भी रह सकती है और एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जितने भी एग्जाम हुए हैं उनमें इन्हीं बुक्स से क्वेश्चन आ रहा है। तो पहली जो है गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, ये नीरज चोपड़ा पर पुस्तक लिखी है नवदीप सिंह गिल ने। तो ये आपको ध्यान रखना है कि गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा पुस्तक के लेखक कौन है, तो वो है नवदीप सिंह गिल। सेकंड है फियरलेस गवर्नेंस, तो ये लिखी है किरण बेदी ने और किरण बेदी पहली आईपीएस महिला ऑफिसर है। तो ये तो आपको पता ही होगा, एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हो चुका है कि पहली महिला आईपीएस कौन है, तो वह किरण बेदी है और उन्होंने पुस्तक लिखी है फियरलेस गवर्नेंस। संविधान संस्कृति और राष्ट्र, इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो संविधान संस्कृति और राष्ट्र पुस्तक के लेखक है कलराज मिश्र, जो अभी राजस्थान की गवर्नर या राज्यपाल कहे जाते हैं। तो कलराज मिश्र राजस्थान के राज्यपाल हैं, उन्होंने पुस्तक लिखी है संविधान संस्कृति और राष्ट्र, तो ये आपको ध्यान रखना है। आगे यदि हम बात करें तो वो है चेंजिंग इंडिया। चेंजिंग इंडिया पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह द्वारा लिखित पुस्तक है, इसके लेखक है मनमोहन सिंह। अगली जो पुस्तक आपको पांचवी नंबर दिखाई दे रही है वो है exam warriors. Exam warriors PM Narendra Modi ने लिखी है। ये एग्जाम में आपके पूछी जा सकती है, इंपॉर्टेंट पुस्तक है। अभी जो यहाँ पर आपको स्लाइड दिखाई दे रही है इसमें मैं इंपॉर्टेंट की यदि बात करूँ तो यहाँ जब इंपॉर्टेंट की बात करते हैं तो गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा, नवदीप सिंह और संविधान संस्कृति राष्ट्र, चेंजिंग इंडिया और एग्जाम वॉरियर्स ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो एग्जाम वॉरियर्स नरेंद्र मोदी द्वारा लिखित पुस्तक है। अगली जो बुक है छठे नंबर की वो है संविधान संस्कृति और राष्ट्र, आपको दिखाई दे रही होगी। इस पुस्तक के लेखक अभी हमने बात कर ली है कलराज मिश्र, एग्जाम वॉरियर नरेंद्र मोदी और the test of my life ये आपको देखना है तो ये है Yuvraj Singh. The test of my life Yuvraj Singh इसके लेखक हैं, यानी कि युवराज सिंह द्वारा लिखी गई है the test of my life. Overdraft, तो ओवरड्राफ्ट ये उर्जित पटेल की है जो पहले आरबीआई के गवर्नर थे। अभी आरबीआई के गवर्नर की बात करें तो वो है शक्तिकांत दास। ये आपको एग्जाम में पूछ, पूछा जा सकता है, शक्तिकांत दास ये आपकी है अभी आरबीआई के गवर्नर। और पहले थे उर्जित आर पटेल, तो उर्जित आर पटेल द्वारा लिखित है ओवरड्राफ्ट।
गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक की पुस्तक है गीता रहस्य। ग्यारह नंबर की जो क्वेश्चन है, यानी कि बुक लिखी गई है, वो है द ग्रेट इंडियन नोवेल। तो ग्रेट इंडियन नोवेल लिखी है शशि थरूर ने। शशि थरूर की पुस्तक है the great Indian novel. Wings of fire ये एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है और सबसे इंपॉर्टेंट बुक है wings of fire. APJ Abdul Kalam की बुक है, एपीजे अब्दुल कलाम ने इसे लिखा है wings of fire. White tiger अभी ये चर्चा में रही थी, वाइट टाइगर, इसे लिखा है अरविंद अडिगा ने। अरविंद अडिगा की पुस्तक है white tiger. A century is not enough, तो ये तो आपको पता ही होगा, a century is not enough Sourav Ganguly की पुस्तक है। वुहान डायरी ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट तो नहीं है, लेकिन इतनी इम्पोर्टेंट बुक तो नहीं है वुहान डायरी, लेकिन अभी आप सभी को पता है कोविड का केस चल रहा था और कोविड के टाइम में ये वुहान डायरी उसी पे लिखी गई है। इसको लिखा है फांग फांग ने, तो आपको ध्यान रखना है फांग फांग ने लिखा है वुहान डायरी को। ये एग्जाम में पूछी नहीं जाएगी, इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है।
आज का जो हमारा इम्पोर्टेंट पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो आप ऑप्शन देख सकते हैं, हमने चार ऑप्शन रखे हैं और चारों का हम एक्सप्लेन करेंगे। इस एक क्वेश्चन से आपके चार नए क्वेश्चन तैयार होने वाले हैं। आप उनको कहीं नोट कर लीजिए या फिर ये पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ ये पीडीएफ मिल जाएगी, ताकि आप इनको एक बार पढ़ लीजिए। आपके चार क्वेश्चन होने वाले हैं, पीडीएफ में चारों का एक्सप्लेनेशन नहीं है, लेकिन हम यूट्यूब पर करवाने वाले हैं। तो यदि हम पहले ऑप्शन 10 जनवरी की बात करें तो पहला जो आपका ऑप्शन है 10 जनवरी, इसको हम मनाते हैं विश्व हिंदी दिवस। आप लिख लीजिए विश्व हिंदी दिवस। और जब राष्ट्रीय हिंदी दिवस की बात आती है तो वह 14 सितंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं, जो कल 14 सितंबर थी। अब है अगला क्वेश्चन यानी कि 9 जनवरी। तो 9 जनवरी को मैं आपको बता दूं, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे और उन्हीं के लिए हम 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ सही आंसर रहेगा। अगला जो ऑप्शन नंबर सी है 23 जनवरी। 23 जनवरी को हम मनाते हैं पराक्रम दिवस, और पराक्रम दिवस ये सुभाष चंद्र बोस की जयंती पर हम सेलिब्रेट करते हैं, पराक्रम दिवस 23 जनवरी। और अगला आप सभी को पता होगा 28 फरवरी जो सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार मिला था, उसी के लिए हम मनाते हैं विज्ञान दिवस के रूप में 28 फरवरी को। तो हमने चारों ऑप्शन को एक्सप्लेन किया है, यानी कि आपके चार नए क्वेश्चन तैयार हो गए हैं। इसी प्रकार वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपके 40 क्वेश्चन जरूर तैयार हो जाएंगे।
दूसरा जो आपका क्वेश्चन है वो है राष्ट्रीय बालिका दिवस। राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए राष्ट्रीय बालिका दिवस, क्योंकि इस बार ये विशेष था और आप सभी ने शायद पढ़ा होगा जनवरी मास में ये मनाया जाता है, अभी आपको पता चल जाएगा। 10 जनवरी की बात करें तो अभी मैंने आपको बताया विश्व हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं 10 जनवरी को। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, आपको पता होना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और राष्ट्रीय महिला दिवस कब होता है। राष्ट्रीय महिला दिवस की बात करें तो वो होता है 13 फरवरी को और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है वो होता है 8 मार्च को। 24 जनवरी की यदि बात करें तो 24 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में। ऑप्शन नंबर यहाँ सी सही आंसर है। और 22 अप्रैल की यदि हम बात करें तो ये पृथ्वी दिवस के रूप में 22 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं और 22 मार्च को हम जल दिवस के रूप में मनाते हैं। तो अभी का ऑप्शन रहेगा 24 जनवरी राष्ट्रीय बालिका दिवस के रूप में। तीसरा जो आपका क्वेश्चन है वो है विश्व नर्स डे डे की कब मनाया जाता है या विश्व नर्स डे कब मनाया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है। तीसरा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि डॉक्टर्स डे और नर्स डे अलग-अलग रूप में मनाए जाते हैं। जब हम डॉक्टर्स डे की बात करते हैं तो वो होता है 1 जुलाई को डॉक्टर डे के रूप में। आप सभी को पता होना चाहिए डॉक्टर डे 1 जुलाई को मनाया जाता है। यदि हम 31 मई की बात करें तो ये होता है तंबाकू निषेध दिवस के रूप में मनाते हैं 31 मई को तंबाकू निषेध दिवस। ऑप्शन नंबर सी 4 जुलाई, 4 जुलाई को अमेरिका को स्वतंत्रता मिली थी और 4 जुलाई को अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। 22 मई को हम विश्व नर्स दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, 15 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 15 सितंबर आपको पता होना चाहिए कौन सा दिवस है आज ही के दिन, क्योंकि आज 15 सितंबर को वीडियो तैयार किया जा रहा है। 15 सितंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपको बता दें 15 सितंबर को 3 दिवस के रूप में मनाया जाता है। 15 सितंबर को एक तो होता है लोकतंत्र दिवस, दूसरा होता है जुगाड़ू दिवस, आप देख सकते हैं जुगाड़ू दिवस के रूप में मनाया जाता है 15 सितंबर को, और तीसरा होता है इंजीनियर्स डे, यानी कि इंजीनियर डे के रूप में भी 15 सितंबर को मनाया जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है आपका, जब भी डीआरडीओ का एग्जाम होगा अक्टूबर या नवंबर में, तब ये तीनों क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि अभी रिसेंटली एक्टिविटीज़ है 15 सितंबर, 14 सितंबर, ये जो अभी चल रही है, इनमें से क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है। हिंदी दिवस आपको पता है कल ही था, 14 सितंबर के रूप में हमने मनाया था। संविधान दिवस 26 नवंबर को हम मनाते हैं संविधान दिवस के रूप में, और अहिंसा दिवस गांधी जी की जयंती पर 2 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ये आपको पता होनी चाहिए। यहाँ हमने 4 और क्वेश्चन नए सीखे हैं। अगला जो आपका क्वेश्चन है पांचवा, विश्व एड्स दिवस के रूप में कब मनाया जाता है? तो आपको पता होना चाहिए विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। वहीं यदि हम ऑप्शन नंबर बी की बात करें 25 दिसंबर को, तो 25 दिसंबर को हम मनाते हैं अटल जी के जन्म दिवस पर हम सुशासन दिवस के रूप में मनाते हैं, सुशासन दिवस आप लिख सकते हैं। वहीं यदि बात करें 15 अक्टूबर की, तो 15 अक्टूबर को एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म दिवस के रूप में हम छात्र दिवस या नवाचार डे हम सेलिब्रेट करते हैं, छात्र दिवस एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म दिवस पर आप ये लिख सकते हैं एपीजे, एपीजे अब्दुल कलाम के रूप में। और 14 सितंबर को अभी आपने सेलिब्रेट किया है हिंदी दिवस, आपको पता होगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है नौसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो नौसेना दिवस आपको पता होना चाहिए। 8 अक्टूबर की यदि बात करें तो ये एयरफोर्स डे के रूप में मनाते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। सारे डेज एक साथ आपको कहीं नहीं मिलेंगे। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए एयरफोर्स डे के रूप में। वहीं यदि हम बात करते हैं 4 दिसंबर की, तो ये होता है नौसेना दिवस। आपका ऑप्शन नंबर बी है सही आंसर। नौसेना दिवस के रूप में हम 4 दिसंबर को सेलिब्रेट करते हैं। 26 जुलाई की यदि बात करें तो ये कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कारगिल विजय दिवस। पाकिस्तान और आपको पता ही होगा, ये पूरी घटना बताने की आवश्यकता नहीं है। 26 जुलाई कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। ऑपरेशन विजय का कब चलाया गया था? तो कारगिल विजय के लिए हमने ऑपरेशन विजय को चलाया था। कुछ ऑपरेशंस हैं आपको पता होने चाहिए, वो भी मैं एक साथ करवाने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। 21 जून ये आपको पता है योग दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है 21 जून को। इंपॉर्टेंट दिवस यहाँ लिखा है सातवां क्वेश्चन, राष्ट्रीय महिला दिवस। तो आपको पता होना चाहिए राष्ट्रीय महिला दिवस कब। अंतर्राष्ट्रीय की बात करें तो 8 मार्च, आप ऑप्शन सभी सही करेंगी, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। वहीं यदि हम राष्ट्रीय महिला की बात करते हैं तो यह 13 फरवरी ऑप्शन की तरफ हमें जाना होता है। 13 फरवरी राष्ट्रीय महिला दिवस और अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च। तो 8 मार्च ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये ज़्यादातर एग्जाम में पूछा जाता है, लेकिन इंपॉर्टेंट नया क्वेश्चन है राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी, तो पूछा भी जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर इसके ऑप्शन है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब सेलिब्रेट होता है, 8 मार्च आपको पता होना चाहिए। अगला जो आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब सेलिब्रेट होता है। उपभोक्ता दिवस, तो उपभोक्ता दिवस के लिए आपको 4 ऑप्शन दिए गए हैं और आपको चारों का अलग-अलग एक्सप्लेनेशन कर देते हैं। तो आठवां क्वेश्चन है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर। तो 24 दिसंबर की यदि बात करें तो इसी दिन हमारा सेलिब्रेट होता है राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। वहीं 27 सितंबर की बात करें तो इसके दिन हम करते हैं विश्व पर्यटन दिवस। विश्व पर्यटन दिवस के रूप में हम मनाते हैं 27 सितंबर को। 16 दिसंबर की बात करें तो विजय दिवस, कारगिल विजय के लिए विजय दिवस आपको पता होना चाहिए 16 दिसंबर। और 16 सितंबर की यदि बात करें तो ओजोन संरक्षण दिवस के रूप में मनाया जाता है। और ओजोन में कितने ऑक्सीजन के परमाणु होते हैं तो आपको पता होना चाहिए 3 परमाणु होते हैं। ये भी जनरल साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन में देखने को मिल सकता है।
नौवां क्वेश्चन है, कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो अभी आपको मैंने बताया है कारगिल विजय दिवस के बारे में। ऑप्शन नंबर सी 26 जुलाई को हम कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। वहीं यदि हम ऑप्शन ए की बात करें 24 दिसंबर, तो अभी अभी मैंने आपको बताया था राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में हम मनाते हैं। वहीं 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में बताते हैं, तो ये हमने अभी डिस्कस किए थे। 26 यानी कि 16 सितंबर को हम ओजोन संरक्षण दिवस के रूप में मनाते हैं। तो नया क्वेश्चन है, तीनों चारों ऑप्शन सेम है, बस 26 जुलाई आपको पता होना चाहिए कारगिल विजय दिवस के रूप में। 14 दिसंबर आपकी राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस, 27 सितंबर विश्व पर्यटन दिवस के रूप में और लास्ट आपका है 16 सितंबर तो ओजोन संरक्षण दिवस के रूप में आपके मनाया जाता है। लास्ट क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है अंतर्राष्ट्रीय शांति। यहाँ अभी सोशल मीडिया पर कुछ कहना आवश्यक नहीं है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय शांति अभी बहुत ज़्यादा आवश्यक है, तो आपको पूछा जा सकता है। लास्ट क्वेश्चन है, लास्ट तक जरूर देखिए और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि हमें अच्छा रिस्पॉन्स बने और हम नई वीडियोज़ आपके लिए लेकर उपस्थित होते रहें। तो आपको 8 मार्च दे रखा है, ये आप सभी को पता है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में। 13 फरवरी राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में, 10 सितंबर दे रखा है आपको ऑप्शन में और 21 सितंबर दे रखा है, तो आप सभी को पता होगा। ऑप्शन कुछ बचता ही नहीं है। 21 सितंबर आपको इन तीनों के बारे में पता है, तो लास्ट ऑप्शन आपके सामने यही बचता है 21 सितंबर, और 21 सितंबर को हम अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाते थे, मनाते हैं। हम अपनी ई बुक के बारे में बात करेंगे। पहली ई बुक है जिसमें 250 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस है, जनरल अवेयरनेस, मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश की। वहीं दूसरी क्वेश्चन में 500 प्लस एमसीक्यूज है और हमने अभी अभी ऑफर लगाया है जिसमें 500 प्लस के साथ 250 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस की ई बुक आपको फ्री एकदम निःशुल्क मिलेगी। यानी कि अब आपको 250 प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस 500 के साथ फ्री मिल रहे हैं। तो टोटल क्वेश्चन कितने हो रहे हैं आप सभी जानते हैं, 750 प्लस, यानी कि साढ़े सात सौ क्वेश्चंस बहुत होते हैं कॉम्पिटिशन एग्जाम में। वो DRDO में तो कितने क्वेश्चन आने हैं, नॉन टेक के 40 क्वेश्चन आने हैं, वो भी जनरल अवेयरनेस के 10 क्वेश्चन। तो क्या कह सकते हैं कि साढ़े सात सौ क्वेश्चन मिल रहे हैं, आपको इस ऑफर का फ़ायदा उठाना चाहिए और ये बुक लेनी चाहिए। प्राइस बहुत कम रखी है, एकदम मिनिमम प्राइस रखी है, साढ़े सात सौ क्वेश्चन है और 250 तो हम फ्री दे रहे हैं 500 के साथ। तो ज़रूर लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से डायरेक्ट ले लीजिए या फिर हमें टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन दे रखा है आपको, प्लेइंग इन माई वे किसकी पुस्तक है?
बुक एंड ऑथर का हमने एक टॉपिक लगाया था जिसमें हमने आपको इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर करवाए थे, पंद्रह बुक्स बताई थी। और अभी जो एस टी ए बी के एग्जाम में दो बुक्स पूछी गई वो हमारी वीडियो से देखी गई। तो मैं आपको निष्कर्ष के तौर पर कहना चाहता हूँ, कोई फोर्स नहीं है। यदि आप चाहें तो हमारी प्लेलिस्ट है D R D O and U P P C L T G two नाम की, उसमें विजिट कीजिए और प्लेलिस्ट के सारी वीडियोज़ को देख लीजिए नॉन टेक के, आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाएगी। और मैंने अब एस टी ए बी के एग्ज़ाम में ये भी प्रूव कर दिया कि क्वेश्चन यहाँ से आ रहे हैं। यदि क्वेश्चन एक भी नहीं आता तो हमारी सीरीज़ का कोई फ़ायदा नहीं होता और आपको देखने के लिए मैं क्यों कहता। लेकिन आप यदि चाहते हैं, अभी भी आपका एग्ज़ाम नहीं हुआ है, जाकर ज़रूर देख लीजिए। और यदि आपको विश्वास नहीं है तो एस टी ए बी का question paper उठाइए और हमारी प्लेलिस्ट से मिलान कर लीजिए। पंद्रह क्वेश्चन उठाए गए हैं। और भी अब आपको बता देते हैं बुक्स एंड ऑथर, एक और मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ, ये भी आपके टेक्नीशियन में आ सकता है। प्लेइंग इन माई वे किसकी पुस्तक है? तो क्वेश्चन आपके सामने है, विनोद रॉय, अरविंद अडिगा, अरुंधति रॉय और सचिन तेंदुलकर। अरुंधति रॉय मैंने ऑप्शन में इसलिए लिया क्योंकि इसकी पुस्तक एस टी ए बी के एग्जाम में पूछी गई। अरुंधति रॉय की दो पुस्तक है और मैंने आपको दोनों करवा रखी है। पहली पुस्तक है the God of small things. कौन सी है? The God of small things, इस प्रकार से the God of small things, ये पुस्तक है अरुंधति रॉय की। और दूसरी पुस्तक का नाम है आज़ादी, और ये मैंने आपको करवा रखी है बुक्स एंड ऑथर वाले चैप्टर में। और सेम पूछी गई कि गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स किसकी पुस्तक है, ऑप्शन नंबर आपको करना था Arundhati Roy. S T A B के पंद्रह नवंबर के एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया। ऑप्शन नंबर ए कह रहा है आपका विनोद रॉय, तो देख लेते हैं क्या है विनोद रॉय की पुस्तक का नाम। तो विनोद रॉय की आपकी पुस्तक है not just a night watchman, not just a night watchman, ये विनोद रॉय की पुस्तक है। ऑप्शन नंबर सी हमने बता दिया। अरविंद अडिगा की पुस्तक भी पूछी जाती है तो वो है व्हाइट टाइगर, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस बार आपके टेक्नीशियन में ये क्वेश्चन छप सकता है, व्हाइट टाइगर किसकी पुस्तक है, तो अरविंद अडिगा ऑप्शन की तरफ जाना है। और सचिन तेंदुलकर, जब प्ले की बात आती है तो सचिन तेंदुलकर ही आपको चुनना है। प्लेइंग इन माई वे, खेलना मेरे तरीके से खेलना, हिंदी में यही बनेगा। तो प्लेइंग इन माई वे पुस्तक है सचिन तेंदुलकर की, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। तो बताइए आपके कितने नए क्वेश्चन तैयार हुए। विनोद रॉय की एक पुस्तक अरविंद अडिगा की एक पुस्तक, अरुंधति रॉय की दो पुस्तक और सचिन तेंदुलकर की, यानी कि पांच क्वेश्चन एक क्वेश्चन से तैयार हो रही हैं। तो वीडियोज को देखिए, मैं आपका टाइम लेता हूं लगभग 10 से 12 मिनट और क्वेश्चन आपको बहुत ज़्यादा करवा देता हूं। बिहू किस राज्य का त्यौहार है? त्यौहार से एक क्वेश्चन जरूर छपेगा, इसलिए हमने सीरीज का नाम रख दिया छपने वाले प्रश्न। तो बिहू किस राज्य का त्यौहार है, कमेंट कीजिए और हमारे शाम छः बजे वाली लाइव को हमेशा ज्वाइन कीजिए। आपका एक लाइव टेस्ट ही होता है। बिहू किस राज्य का त्यौहार है आप कमेंट करके बताइए, फिर मैं आगे बढ़ाता हूँ। हाँ हाँ कमेंट कीजिए, आपको जो आंसर लग रहा है वही करते जाइए। तमिलनाडु कह रहा है, तमिलनाडु पहला नंबर क्या कह रहा है, तमिलनाडु। तो तमिलनाडु के जो त्यौहार है वो नोट कर लीजिए। एक तो है पोंगल, सबको याद होगा ना पोंगल, और दूसरा है कल्लीकट्टू। ये सबको लगभग याद नहीं है तो नोट कर लीजिए, कल्लीकट्टू ये भी तमिलनाडु का त्यौहार है। तो दो त्यौहार तमिलनाडु के पूछे तो आपको ऑप्शन की तरफ जाना है। केरल नंबर दे रखा है, ऑप्शन नंबर बी केरल राज्य। तो केरल का त्यौहार कमेंट कीजिए क्या है, ओणम, है ना, याद है ना सबको। इनके ज़्यादा पूछे जाते हैं, तमिलनाडु और केरल के कम बच्चों को याद होते हैं, यानी इनके ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। असम दे रखा है, असम का कौन सा है, तो आप सब कहेंगे बिहू, बिहू असम का है। तो ऑप्शन में क्वेश्चन में यही पूछा है बिहू किस राज्य का है, ऑप्शन नंबर सी की तरफ। और राजस्थान का पूछा गया अभी एस टी ए बी के एग्जाम में, तो नोट कर लीजिए गणगौर राजस्थान का है। और राजस्थान और गुजरात राज्य के त्यौहार नृत्य सबको याद होते हैं क्योंकि सबसे ईजी होते हैं। राजस्थान का गणगौर है और नृत्य पूछे तो घूमर करेंगे। गुजरात का कौन सा है, तो आप अभी गरबा पूछा गया था एस टी ए बी के एग्जाम में, तो नोट कर लीजिए। यहाँ आपका ऑप्शन नंबर सी सही आंसर रहेगा, बिहू असम राज्य का त्यौहार है। अभी आपके मैंने पाँच छः और क्वेश्चन नए तैयार करवा दिए, एक दो तीन चार पाँच छः क्वेश्चन तैयार करवा दिए, यानी कि आपने सात मिनट में बारह क्वेश्चन सीखे हैं, बहुत अच्छी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है और ये क्वेश्चन पूछा गया था पंद्रह नवंबर 2022 की एस टी ए बी के एग्जाम में। क्वेश्चन कह रहा है शिक्षा संबंधित अनुच्छेद कौन सा है। तो शिक्षा से संबंधित अनुच्छेद मैंने आपको पहले भी करवाया है, एग्जाम से पहले करवा दिया दो बार, अब एग्जाम के बाद और दो बार करवा रहा हूँ, यानी कि मैं एस टी ए बी के एग्जाम से पहले मैंने इसे दो बार करवाया, अब टेक्नीशियन ए से पहले मैं दो बार करवा चुका हूँ और दो बार और करवा रहा हूँ, यानी कि चार बार ये क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है इस चैनल के माध्यम से, यानी कि ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और छप सकता है। तो क्वेश्चन कह रहा है शिक्षा संबंधित, जब भी शिक्षा आए तो आपको दो बातें ध्यान रखनी है। एक तो छियासीवां संविधान संशोधन।
छियासीवां संविधान संशोधन है, कब हुआ? 2002 में हुआ। ये ऑप्शन मिले कि शिक्षा संबंधित संविधान संशोधन कौन सा है? छियासीवां संविधान संशोधन है, 2002 में हुआ। निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा को लागू किया गया। और अनुच्छेद पूछे तो आपको करना है इक्कीस ए। और ये क्वेश्चन यूपीपीसीएल टीजी टू ने 2021 में पूछा था और डीआरडीओ 2022 में दे सकता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, नोट कर लीजिए। आगे बढ़ते हैं। चलिए एक और संविधान संशोधन आपको बता दूं क्योंकि वो भी ज़्यादा पूछा जाता है। यूपीपीसीएल ने लास्ट बार पूछा था। सत्रहवां क्या कहता है, यानी कि अनुच्छेद सत्रह क्या कहता है? तो ये छुआछूत का अंत है, यानी कि अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद सत्रह में है। आगे जो आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है वो है पहला व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन था? क्वेश्चन पूछा गया एस टी ए बी के एग्जाम में और डी आर डी ओ के सेम छप सकता है। तो पहले तो आप बताइए व्यक्तिगत सत्याग्रह कब हुआ, यानी कि 11 अक्टूबर 1940 को व्यक्तिगत सत्याग्रह हुआ और ये 1942 तक चला, ये भी नोट करना है। महात्मा गांधी इसमें शामिल हुए और महात्मा गांधी के साथ दो व्यक्ति और थे। ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि महात्मा गांधी के साथ पहले व्यक्ति कौन थे? तो पहले व्यक्ति थे विनोबा भावे और इन्हें कहा जाता है भूदान आंदोलन। भूदान आंदोलन के ये मेन है या फिर मुख्य है विनोबा भावे। और दूसरे व्यक्ति पूछे जाते हैं वो है जवाहरलाल नेहरू। तो दो याद रख लीजिए। पहला व्यक्तिगत सत्याग्रह का दूसरा नाम है दिल्ली चलो आंदोलन। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आ सकता है कि दिल्ली चलो आंदोलन में महात्मा गांधी के साथ दूसरे व्यक्ति कौन थे? वो करना है जवाहरलाल नेहरू और पहले व्यक्ति विनोबा भावे आपको करना है। चलिए आगे क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर नया है, इंग्लिश का क्वेश्चन लिया है क्योंकि इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। एनिवर्सरी की, नेसेसरी की स्पेलिंग पूछी गई तो ये भी आपके आ सकता है। Select the correct spelled word. तो बाउंड्री की स्पेलिंग दे रखी है, आपको सही वाली चेक करनी है। ये देखिए यहाँ गलत, गलत और गलत, ये वाली करेक्ट है, चेक कर लीजिए। मैं आपको बोल के ही बता देता हूँ, B O U N D A R Y boundary होते हैं। इजीली याद कर सकते हैं, गलती यहाँ दे रखी है सब में और सब जगह सेम या सही लिखा हुआ है, तो आपको गलती पहचान करनी है। यदि ई बुक लेना चाहते हैं तो टेलीग्राम पर मैसेज जरूर करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है मैसेज करने का भी और डायरेक्ट ई बुक लेने का भी। तो अभी फ़ायदा उठाइए ऑफर का, लिमिट समय तक ऑफर है। सेम अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किसने दिल्ली में कुतुब मीनार के पास अल्लाई दरवाज़ा बनाया? तो आप क्वेश्चन नोट कर लीजिए, अलाउद्दीन खिलजी, अलाई दरवाज़ा। आप ऐसे याद कर सकते हैं, कुतुब मीनार के पास बनवाया और दिल्ली में बनवाया। अब कुतुब मीनार की बात आती है, इसका निर्माण शुरू किसने करवाया? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण शुरू करवाया। कुतुबुद्दीन ऐबक को का दूसरा नाम क्या है? लाख बख्श के नाम से इसे जाना जाता है। लाख बख्श इस प्रकार से इसका दूसरा नाम है। ये भी आपके एग्जाम में छप सकता है। पोगान, चौगान या फिर पोलो खेलते हुए किसकी मृत्यु हुई? तो कुतुबुद्दीन ऐबक है जिसकी मृत्यु चौगान खेलते हुए। गुलाम वंश का संस्थापक कौन है? तो कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम वंश का संस्थापक है। इल्बरी, यामिनी, गुलाम वंश एक ही वंश के तीन नाम हैं। कुतुब मीनार का निर्माण पूरा किसने करवाया? तो उसका राइट आंसर है इल्तुतमिश। इल्तुतमिश, इल्तुतमिश ये इसका, इसने कुतुब मीनार का निर्माण पूरा करवाया। अब एक और क्वेश्चन आता है कि इक्ता प्रणाली, आगे लिख देता हूं मैं आपका, इक्ता प्रणाली किसने शुरू की? इक्ता प्रणाली, इक्ता प्रणाली किसने शुरू की? तो इक्ता में भी इल्तुतमिश है, आपको नोट कर लेना है इल्तुतमिश। और गुलाम वंश का संस्थापक कौन है ऐसा पूछे तो आपको करना है ऐबक। और गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक कौन है तो आपको करना है कुतुबुद्दीन ऐबक, गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक है। तो एक क्वेश्चन के साथ कितने क्वेश्चन नए तैयार हुए कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप सभी से रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और हमें लास्ट में बताया करो कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, दस में से आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, वो कमेंट जरूर कर दिया करो। मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व निम्न में से किस राज्य में है? तो आपके सामने ऑप्शन पड़े हैं, देखिए राजस्थान राज्य में है मुकुंदरा हिल्स, मुकुंदरा राजस्थान में है। अब क्या पूछा जाता है आप बताइए, मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ। मुकुंदरा हिल्स के बाद जो पूछा जाता है वो असम का पूछा जाता है, तो असम का नोट कर लीजिए काजीरंगा, और काजीरंगा के साथ कौन सा है? मानस। मानस और काजीरंगा दोनों है आपकी यहाँ असम में। और क्या पूछा जाता है इंपॉर्टेंट, दो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अभी स्क्रीन पर, और मैंने पहले भी करवा रखे हैं, प्रीवियस वीडियोज देख लीजिए, इंपॉर्टेंट सारे मैंने एक साथ आपको करवा दिए हैं। अभी जो मैंने 500 प्लस ऑब्जेक्टिव की सीरीज शुरू की थी, यानी कि एक नंबर से लेकर वो वाली पूरी देखिए, उसमें से 3-4 क्वेश्चन उठे, एक वीडियो से 10 मिनट का वीडियो है उसमें से 4 क्वेश्चन उठे हैं, तो हो सकता है आपके एग्जाम में भी एक दो उठी जाए। मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व राजस्थान में है और असम में है काजीरंगा और मानस, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन कह रहा है, अल बिरूनी ने किस भाषा में अपनी किताब किताब उल हिंद लिखी। तो किताब उल हिंद अल बिरूनी की किताब है, ये भी ध्यान कर लीजिए, और अरबी में लिखी गई, ये आपको ध्यान में रखना है। जनवरी 2022 से लेकर सितंबर 2022 तक जितनी भी इम्पोर्टेंट नियुक्तियां अपॉइंटमेंट हुई है वो सारी मैं आपको एक साथ करवाने वाला हूं। अपनी कॉपी पेन को उठाइए और नोट कर लीजिए my dear, क्योंकि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है और एग्जाम में इस टॉपिक से क्वेश्चन जरूर आते हैं। यदि आप आईटीआई आधारित किसी भी कंपटीशन तैयार एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके माध्यम से आपको नॉन टेक की प्रिपरेशन करवाई जाती है। चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो रीजनिंग की हमने एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी है, साथ ही हमने जनरल अवेयरनेस की अलग से प्लेलिस्ट बना दी है। यदि आप आईटीआई आधारित किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो और ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रीजनिंग की प्लेलिस्ट में आपकी आईटीआई आधारित सभी कंपटीशन एग्जाम के हमने क्वेश्चन प्रोवाइड किए हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। स्क्रीन पर पहला आपके सामने क्वेश्चन है और I hope आप सभी ने देख लिया होगा। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, महान्यायवादी कौन है, यानी कि 2022 में अभी-अभी महान्यायवादी के तौर पर किसे अभी बनाया गया है, है ना, किसकी नियुक्ति हुई है। तो महान्यायवादी आपके हैं मुकुल रोहतगी। ये आपको पूछा जाता है कि महान्यायवादी कौन है, तो इनका नाम याद कर लीजिए। अभी जो रिसेंटली बने हैं वो है मुकुल रोहतगी। पूछा जा सकता है मुकुल रोहतगी किसकी जगह आए हैं, तो उनसे पहले जो थे उनका नाम है के के वेणुगोपाल। I hope आपने पहले भी ये नाम सुना है, के के वेणुगोपाल। ये पहले आपके यानी कि मुकुल रोहतगी से पहले न्यायवादी थे और अब मुकुल रोहतगी के के वेणुगोपाल की जगह आए हैं। यदि आपसे इसमें से तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन है, तो आपको करना है मुकुल रोहतगी, है ना। वही पूछे कि मुकुल रोहतगी किसकी जगह आए हैं, तो आपको पता होना चाहिए के के वेणुगोपाल की जगह। और मुकुल रोहतगी से पहले कौन थे, ऐसा क्वेश्चन आने पर भी के के वेणुगोपाल आपका सही आंसर रहने वाला है। I hope आपके यहाँ तीन नए क्वेश्चन तैयार हुए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। सेकंड आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या, मैं आपको टॉपिक ये करवा रहा हूँ, लेकिन क्वेश्चन की तरह से पढ़ने से ज़्यादा मजा आता है। देखिए क्वेश्चन आपको कह रहा है डीआरडीओ के अध्यक्ष कौन है। किसी भी कंपटीशन तैयारी कर लीजिए आप my dear, DRDO आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। डीआरडीओ क्या है, कि इसके अध्यक्ष कौन है और इसी इसके अध्यक्ष रिसेंटली बने हैं, इसलिए ये क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी इसके अध्यक्ष है वो समीर कामात है। पूछा जा सकता है समीर कामात किसकी जगह आए हैं, तो इससे पहले थे सतीश रेड्डी, है ना। I hope ये भी आपने याद कर रखा होगा, सतीश रेड्डी डीआरडीओ के समीर कामत से पहले अध्यक्ष थे, है ना। तो ये भी आप याद कर लीजिए। स्थापना पूछी जा सकती है तो उन्नीस सौ अट्ठावन को डीआरडीओ की स्थापना हुई, ये भी आप नोट कर लीजिए। इसरो की पूछे तो उन्नीस सौ आपकी सिक्स नाइन यानी कि उनसत्तर में हुई थी, उन्नीस सौ आपकी अभी नोट कर लीजिए सिक्स नाइन, है ना। ये आपकी इसरो की है और उन्नीस सौ अट्ठावन डीआरडीओ की। दो आपकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गई। उसके बाद देखिए क्या क्वेश्चन पूछा जाता है, तीसरा इसी टॉपिक में है, सी एस I R की महिला निदेशक। सी एस I R की महिला निदेशक कौन है? तो ये आप याद कर लीजिए नल्ला थम्बी, नल्ला थम्बी। और अध्यक्ष पूछे ये है महानिदेशक, महिला महानिदेशक। और अध्यक्ष पूछे तो आपको करना है जो आपके वर्तमान में अध्यक्ष होते हैं वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं इसके, तो आपके हैं कौन है, आप कहेंगे नरेंद्र मोदी। तो यहाँ तक आपने नोट कर लिया होगा। सी एस I R की महिला निदेशक पूछे तो आपको करना है नल्ला थम्बी, और अध्यक्ष पूछे तो आपको करना है प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं। चलिए नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, डीआरडीओ के एग्जाम में इसमें से क्वेश्चन आए हुए हैं तो वो भी मैं आपको शामिल करने वाला हूँ। केंद्रीय सतर्कता आयोग इसके अध्यक्ष कौन है, ऐसा क्वेश्चन पूछे केंद्रीय सतर्कता आयोग, तो अभी है इसके केंद्रीय सतर्कता आयोग इसके हैं अभी सुरेश पटेल, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। सतर्कता आयोग इसे कहते हैं सीवीसी, क्या कहते हैं सीवीसी। और इसके आयोग के जो अध्यक्ष है वो है सुरेश पटेल। लेकिन सुरेश पटेल से पहले भी तो पूछा जा सकता है, तो पहले थे संजय कोठारी, तो वो भी नोट कर लीजिए संजय कोठारी। ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि सुरेश पटेल ने किसकी जगह ली, तो आपको करना है संजय कोठारी की जगह। उपराष्ट्रपति पूछा जा सकता है, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि ज़्यादातर को ये याद नहीं है और अभी अभी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति नए बने हैं, तो आप याद कर लीजिए। उपराष्ट्रपति हैं जगदीश धनखड़, लेकिन इससे पहले कौन थे, तो आप सबको याद है वेंकैया नायडू थे। वेंकैया नायडू जो जगदीश धनखड़ से पहले आपकी उपराष्ट्रपति थे। राष्ट्रपति पूछे तो पहले थे आपके रामनाथ कोविंद और अब बन गई है द्रौपदी मुर्मू। तो ये भी आप नोट कर लीजिए क्योंकि अभी अभी रिसेंटली इनकी अपॉइंटमेंट हुई हैं, यानी कि अभी अभी इनकी नियुक्तियां हुई है। तो ये क्वेश्चन पूरे 2022 में आप जब तक लगभग मैं कह सकता हूँ मार्च 2023 तक ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद नई अपॉइंटमेंट हो जाती है, नई नियुक्ति हो जाती है, तो नए क्वेश्चन बनना शुरू हो जाते हैं। तो जो रिसेंटली वर्क है वो आपको याद होना चाहिए। अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये आठवां है ना, ये अभी डीआरडीओ एग्जाम में पूछा गया था, तो इसको भी हम लाइन वाइज करेंगे। इससे पहले छठा देख लीजिए क्या कह रहा है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है। तो नीति आयोग का उपाध्यक्ष नहीं, सीईओ भी डीआरडीओ एसटीएबी में यह क्वेश्चन पूछा गया था। तो उपाध्यक्ष आप याद कर लीजिए सुमन बेरी है।
इसकी स्थापना कब हुई नीति आयोग की? तो आपको याद है 1 जनवरी 2015 को, एक जनवरी, 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग की स्थापना हुई। और इसके अध्यक्ष कौन होते हैं? तो आपको पता है अध्यक्ष इसके प्रधानमंत्री होते हैं। तो अभी कौन है आपको बताने की आवश्यकता नहीं है। उपाध्यक्ष सुमन बेरी है, तो उपाध्यक्ष आपको याद कर लेना है। हो सकता है आपके टेक्नीशियन ए के एग्जाम में डीआरडीओ ये क्वेश्चन दे कि नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है, तो सुमन बेरी। और सीईओ पूछे तो परमेश्वर अय्यर, जैसा कि एसटीएबी के एग्जाम में यही क्वेश्चन आया था कि नीति आयोग की सीईओ कौन है, परमेश्वर अय्यर, आपको सही आंसर करना था। नेक्स्ट आपका है मुख्य न्यायाधीश। तो ये अभी अभी क्वेश्चन पूछा गया था कि मुख्य न्यायाधीश कौन है और 50वें नंबर के 49 नंबर के चीफ जस्टिस क्वेश्चन पूछा गया था एसटीएबी के एग्जाम में, और मैंने आपको पेपर सॉल्यूशन करवाया है तो आप वहां से भी देख सकते हैं। मुख्य न्यायाधीश, अब मैं आपको सारी डिटेल इसमें देने वाला हूं। देखिए मुख्य न्यायाधीश के बारे में आपको पता होना चाहिए, जो है 47 नंबर से मैं आपको सारी याद करवा देता हूँ। 47 नंबर के थे आपके शरद अरविंद बोबड़े, शरद, शरद या शरद आप जो भी लिखना चाहिए वो लिख लीजिए, शरद अरविंद बोबड़े, जिनको मैं देखता आया हूँ, यानी कि जहाँ से मुझे याद है मैं आपको सारा बता रहा हूँ। 48 नंबर की आपके थे एन वी रमन्ना, है ना, और एन वी रमन्ना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। डीआरडीओ इस बार ये क्वेश्चन भी दे सकता है क्योंकि अभी अभी रिसेंटली 49 नंबर के बने हैं, 48 का भी पूछा जा सकता है, तो 49 भी आप याद कर लीजिए, ये तो पूछा ही गया था, खैर रिपीट हो सकता है। और इसके थे U U Lalit, U U Lalit. अब यू यू ललित में बताइए, हो सकता है ऑप्शन में आपको पूरा नाम मिल जाए उदय उमेश ललित, तो इनका पूरा नाम भी आपको ऑप्शन में देखने को मिल सकता है। क्या नाम है आप इजीली कहेंगे, इनका पूरा नाम है उदय उमेश ललित, यानी कि यू यू ललित, 49 नंबर के हैं। तो ये भी आप नोट कर लीजिए, एन वी रमन्ना 48 नंबर के और यू यू ललित आपके। एक और क्वेश्चन अभी इसी के साथ पूछा जाता है, वो भी आपको नोट करवा देता हूँ। 50वें नंबर के भी अभी पूछा जाने लगा है, तो 50वें नंबर के भी आप नोट कर लीजिए कौन है। तो आप कहेंगे वाई डी वाई है, वैसे तो मैं आपको वाई करवा रहा हूँ, वाई चंद्रचूड़ है ना, चंद्रचूड़, ये 50वें नंबर के हैं। तो मैंने आपको 47 से लेके 50 नंबर तक की जो आपकी मुख्य न्यायाधीश है वो कंप्लीट करवा दिए हैं, आप इनको जरूर याद कर लीजिए। चलिए स्क्रीन पर आपके नेक्स्ट क्वेश्चन है या फिर नेक्स्ट आपकी नियुक्ति है। क्वेश्चन कह रहा है एयर इंडिया की सीईओ कौन है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एयर इंडिया के बारे में मैं जो आपको मुझे इंपॉर्टेंट बातें याद है वो आपको बता देता हूँ एयर इंडिया के बारे में कि इसके सीईओ है वो है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कैंपबेल, तो आप याद कर लीजिए एयर इंडिया के सीईओ एक बेल है, है ना, याद ऐसे ही किया जा सकता है और क्या। एयर इंडिया, अभी बताइए एयर इंडिया की स्थापना कब हुई? तो 1932 में एयर इंडिया की स्थापना हुई। और एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, एयर इंडिया अभी किसके पास है? तो टाटा के पास है, और टाटा को सब जानते हैं ना, एयर इंडिया अभी टाटा के पास है। एयर इंडिया के सीईओ कैंपबेल है। 1932 में इसकी स्थापना हुई और साथ ही इसकी सीईओ याद कर लीजिए, ये क्वेश्चन में नई अपॉइंटमेंट है इसलिए याद पूछा जाता है। दिल्ली के नए उपराज्यपाल, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है बताऊं, क्योंकि अभी अभी रिसेंटली इनकी नियुक्ति हुई है। इनसे पहले जो थे दिल्ली के, वो आप सभी को I think पता होगा, विनय कुमार सक्सेना, नाम तो आपने सुना ही होगा, विनय कुमार सक्सेना इनसे पहले थे और अभी है अनिल बैजल। तो अनिल बैजल भी याद कर लीजिए, और इनसे पहले जो थे विनय कुमार सक्सेना, वो भी आप याद करें। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री, तो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं मणिक शाह। मणिक शाह, इतना आप काफ़ी है और ये आपके पूछा नहीं जाएगा, डीआरडीओ में ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल नहीं आने वाले हैं। इससे पहले आपको बताना चाहेंगे, यदि आप आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से कर चुके हैं, यदि आपकी थ्योरी कमज़ोर है तो आप ये VK knowledge electrical application download कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ आपको DRDO, UPPCL TG2, UPRVNL TG2 और सभी टेक्निकल एग्जाम्स के लिए थ्योरी की video classes, e notes, test series मिलेगी। आप इजीली इसे डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी तैयारी को शुरू कर सकते हैं। यदि आपकी जनरल इंग्लिश भी कमज़ोर है तो वहाँ आपके लिए जनरल इंग्लिश का भी कोर्स अवेलेबल है, आप ले सकते हैं। मोर इन्फॉर्मेशन के लिए आप विजिट करें, लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आगे आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन दे रखा है कि चुनाव आयुक्त कौन है। तो चुनाव आयुक्त ये भी पूछा गया था DRDO STA B के एग्जाम में और I hope आपने देखा होगा, राजीव कुमार चुनाव आयुक्त हैं। और मतदाता दिवस 25 जनवरी, किसी को कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, 25 जनवरी मतदाता दिवस है ना। चुनाव आयुक्त, और पहले चुनाव आयुक्त यदि आपसे पूछे, राजीव कुमार तो अभी वर्तमान में है, पहले यदि फर्स्ट, फर्स्ट वाले जो चुनाव आयुक्त पूछे तो आप सभी को याद है सुकुमार सेन है ना, सुकुमार सेन फर्स्ट आपकी चुनाव आयुक्त थे। इतना काफ़ी है। सीबीएसई की अध्यक्ष अभी अभी नई नियुक्ति हुई है, तो हो सकता है एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन छप जाए कि सीबीएसई के अध्यक्ष कौन है, तो गब्बर इजबेक निधि छब्बर। याद करने का तरीका बता रहा हूँ और तो क्या है। देखिए सीबीएसई की अध्यक्ष यदि आपसे पूछे तो आप ये ट्रिक याद रखें कि गब्बर इज बैक है ना, निधि छब्बर, निधि छब्बर, गब्बर इज बैक, इस प्रकार से आप इजीली याद कर सकते हैं। और तो निधि छब्बर आपको ध्यान में रखना है।
नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, भारतीय थल सेना के सेनाध्यक्ष कौन है? तो ये भी डीआरडीओ एसटीएबी के एग्जाम में क्वेश्चन छपा था। भारतीय थल सेना अध्यक्ष मनोज पांडे, है ना। तो मनोज पांडे आप याद कर लीजिए, भारतीय थल सेना के उनतीसवें प्रमुख है, यानी कि टू नाइन ट्वेंटी नाइन नंबर के आपके सेनाध्यक्ष है मनोज पांडे। और तो कुछ बताने की आवश्यकता नहीं है ना, इनको नोट जरूर करते रहिए। यदि आपका नॉन टेक एकदम कमज़ोर है और अभी रिसेंटली टेक्नीशियन ए के भी एग्जाम होने वाले हैं तो इस ई बुक को ज़रूर परचेज करें। लिंक दे रखा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप डायरेक्ट ले सकते हैं। टेलीग्राम पर मैसेज कर दीजिए, वहाँ हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे, वरना आप डायरेक्ट लिंक से ले लीजिए, आपको जल्दी आप डाउनलोड कर पाएंगे। जब आप, हो सकता है टेलीग्राम पर हम आपको रिप्लाई नहीं दे पाए, टाइम लगता है। तो दो बुक है, ढाई सौ प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, पाँच सौ प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, और दोनों को मिलाकर बना दी है सात सौ पचास प्लस ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन। आप ज़रूर परचेज करें, आपकी सफलता में बहुत ज़्यादा सहयोग प्रदान करेगी। साढ़े सात सौ क्वेश्चन है नॉन टेक की और एग्जाम पैटर्न पर आधारित है। चलिए आगे क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है इसरो चेयरमैन कौन है या इसरो के अध्यक्ष कौन है। तो अभी अभी मैंने आपको रिसेंटली डीआरडीओ के साथ ही बताया था कि इसरो उन्नीस सौ उनसत्तर यानी कि सिक्स नाइन में स्थापना हुई है। इसके चेयरमैन या अध्यक्ष पूछे तो सोमनाथ आपको याद रखना है। इससे पहले यानी कि सोमनाथ से पहले तो जो थे वो के सिवान थे। के सिवान वो मुझे अभी रिसेंटली याद है तो मैं आपको बता रहा हूँ, के सिवान है ना, ये आपके सोमनाथ से पहले थे। अभी सोमनाथ का जनवरी यानी कि 12 जनवरी 2022 को शायद इसरो के नए चेयरमैन नियुक्त किए गए हैं। जनवरी 2022 की बात है, 12 जनवरी 2022। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? तो अलका मित्तल है। ओएनजीसी आपकी oil and natural gas corp limited इस प्रकार से फुल फॉर्म है, यानी कि ऑयल और गैस वाली है ना। तो आप इजीली याद कर सकते हैं। ओएनजीसी की पहली महिला अध्यक्ष है अलका मित्तल। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, तटरक्षक बल के महानिदेशक कौन है? तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। जैसे आपके मनोज पांडे जो थल सेना वाले अध्यक्ष 29 नंबर के इंपॉर्टेंट है, उसी प्रकार से ये भी इंपॉर्टेंट है। हो सकता है डीआरडीओ के टेक्नीशियन ए के एग्जाम में ये वाला आए, तो इस पर आप स्टार लगा लीजिए। तटरक्षक बल यानी कि कोस्ट गार्ड के जो महानिदेशक है वो वीरेंद्र पठानिया है, ये आपको नोट कर लेना है। वीरेंद्र पठानिया जो आपके तटरक्षक बल के अध्यक्ष हैं, है ना, महानिदेशक है। सीएजी का पूछा जाता है, सीएजी कंप ऑडिटर जनरल है ना, यही होती है ना फुल फॉर्म। तो इसके होते हैं, हिंदी में इसे बताए तो होता है नियंत्रक एंड महालेखा परीक्षक। लिखना चाहे तो वो लिख लीजिए नियंत्रक और, और आप अपनी तरफ से लगा लीजिए, मैं नहीं लगाने वाला, ऐसे एंड करके छोड़ दूंगा। नियंत्रक और महानिदेशक, महानिदेशक।
नियंत्रक एंड महालेखा परीक्षक है ना, महालेखा परीक्षक, आप अपनी तरफ से लगा लिया करो यार, बार बार ये लो है ना, चलो अपनी तरफ से लगा लिया करो, ये हमें भी लिखने का इतना मुख्य लेखा परीक्षक है ना। नियंत्रक एंड महालेखा परीक्षक कौन है? सीएजी क्वेश्चन पूछा जाता है, इंग्लिश में आपको सीएजी लिखा हुआ मिल जाएगा, कंप्ट्रोलर एडिटर जनरल है ना, तो ये आपको मिल जाएगा। गिरीश चंद्र मुर्मू है अभी, और गिरीश चंद्र मुर्मू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे क्वेश्चन बहुत बार आते हैं, तो आप इन सभी एक बार क्वेश्चन पर जरूर विजिट करें, इनको एक बार जरूर पढ़ें। सीडीएस है ना, सीडीएस का क्वेश्चन ज़्यादा आता है क्योंकि अभी अभी रिसेंटली आप सभी ने देखा होगा टीवी न्यूज में बहुत चली है। तो सीडीएस कौन थे, तो इसके बारे में आपको यदि पूछे कि वर्तमान में सीडीएस कौन है तो आपको करना है अनिल चौहान, है ना, सबको याद है ना, अनिल चौहान ये वर्तमान में है। और पहले सीडीएस पूछे यानी कि फर्स्ट सीडीएस तो जनरल विपिन रावत, सबको याद है, जनरल विपिन रावत पहले सीडीएस थे, चीफ डिफेंस स्टाफ, और अभी जो है वर्तमान में वो है अनिल चौहान। यदि ऐसा पूछे कि दूसरे सीडीएस कौन है तब भी अनिल चौहान, और पहले थे आपकी विपिन रावत। बीसवां है मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार। मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार में आपको याद रखना है पहले थे आपके विजय राघवन, और अब विजय राघवन की जगह आपको अजय कुमार सूद बना दिया गया है। तो विजय राघवन और अजय कुमार सूद दोनों याद कर लीजिए, राघवन पहले थे अब सूद है ना, अजय कुमार सूद है, तो आप इनको भी एक बार जरूर विजिट करें। मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? तो मुख्य आर्थिक सलाहकार में पहले आपके कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम थे, जिन्हें हम कहते हैं के सुब्रमण्यम, है ना, सबने सुना है क्या, के सुब्रमण्यम, सुब्रमण्यम जो पहले थे और अब उनकी जगह है अनंत नागेश्वर। तो ये इंपॉर्टेंट नियुक्तियां हैं 2022 की जो मैंने आपको एक साथ करवाने की कोशिश की है। आप यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, एक बार ज़रूर विजिट करें और इन क्वेश्चन को एक बार नोट कर लीजिए। किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की यदि आप तैयारी कर रहे हैं आईटीआई आधारित, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं।